अच्छा नमस्ते तो एक आया है इसमें बिपिन भिहारी जी का बस शुरू ठीक है तो यह साड़े तीन बजी गया और तो हम समय से शुरू करते हैं मेरा नाम श्री राम है श्री राम नर्सिमन मैं वैसे रहने वाला उमूलत पुने का वर्तमान में मानवतीर तेक जगा है वह सत्र को शुरू करने के पहले मैं अपना एक मिनिट में चोटा सा परिचय दे देता हूं मैं पिछले दस वर्षों से मध्या दर्शन का पूर्ण काली अधियन में सनलगनू हूं रत हो इसमें और इन दस वर्षों में कुछ समय हम लोग मैं और मेरी पतनी गवरी हम दोनों कुछ समय हम लोग इधर अमरकंटक में रहे पूजी नागराजी के साथ कुछ समय कानपूर में रहे अभी हम लोग मानातीवत में हैं इतो एक बात हो गई दूसरा, मैं जो भी यहाँ वेक्ट करना हूँ, इस समय मारे गुरुजी नागराजी को स्मरन करना योग लगता है मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि जहां तक ही अध्यन का सवाल है मैं अपने स्थिति को पाता हूँ कि मैं शासरों को तो अध्यन किया हूँ उसमें अपने मनन को जांचने के करम में हूँ और साक्षातकार को सोचता हूँ ये मेरी स्थिती है दूसरा इस संदर में एक बात ये भी याद आती है भी नागिराजी के साथ अक्टोबर 2014 में एक बाचीत चलती रही जिसमें उन्होंने मुझे ये कहा कि आउधारना से लेकर अनुभों के बीच जो भी करना है उसमें आप लोगों का कविता नहीं चलता है हम जो लिखे हैं उसी को मानो हमारा जो निर्देश उसी के अनुसार चलो तो ये जो अध्याई सत्रा है जिस पर आज बात करने को कहा है ये लगबग उसी संदर से जुड़ता है इसमें जो में बातचीत है तो हम इसी को आज पढ़के करेंगे राकेश भाही ने ये भी बताया था कि हम एक एक वाक्या को पढ़ेंगे और उसके साथ उस पर थोड़ा सा अपना बातचीत को हम रखेंगे ठीक है लगता काफी सारे लोग जुड़ गए तो मैं इसको आगे बढ़ाता हूं रहसे मुक्ती में मुखे रूप से दी देखेंगे तो रहसे आर्स तक क्या रहा दो चीजे रहसे रही है एक तो मनुष्य की जो यथास्थिती है उसमें जो भी हमको दिक्कत परिशानी दुख आतन की त्यादी जो भी दिखता है इसका मूल में कारण क्या है एक तो य जिसमें से कुछ लोग लगता है कि ठीक हो जाते हैं मतलब मोक्ष के प्राप्टि कर लेते हैं या सुखी हो जाते हैं तो यह दूनों के होने के मुल में जो कारण है ना वो क्या है यह रहस्य जैसे परतीत होता है यह जो लेका के उन्होंने इस चैप्रमे लिखा है इसके बार वो किस रूप से होता है और उसके ब्रह्म के सिती में उसका क्या कार्य स्वरूप है उसके जगरती के सिती में उसका क्या क्या है और इसके पीछे कारण क्या है इसको उन्होंने रहस्य उध्याटन किया है तो इसी को हम थोड़ा सा रखने का हम लोग आज परसपर देखेंगे इसको करते समय मेरे सामने इधर एक कंप्यूटर है तो उसमें मैंने टेक्स्ट को रखा है तो मैं उसको भी देखूंगा बीजबीज में कैमेर को भी आपके और भी देखता जाओंगा तो यह लगता है वो ठीक रहेगा इसको कहते हुए मैं यह भी बात स्पष्ट करना चाहता हूं कि यह जो मेरा एक घंटे का भी जो गत्तव्य है यह एक विध्यारती का नाते आपके साथ परसपर विचार विमर्श के अर्थ में हैं इसमें जहां आपको लगे कि कोई बिंदू ऐसा है कि जिस पर और शोध की अ इंटिम बात नहीं है यह मेरी आज के दिन मेरी जो शोध की जो विस्थिती है उसके अनुसार मेरी माननेता है धन्यवाद तो हम शुरू करते हैं तो यह अध्याय सत्रा मानवभवार धर्शन रहस्यमुक्ति पहला अनुभूति है समझ को प्रकट ना करना या ना कर सकना य एक तो समझ को प्रकट नहीं करना मतलब कोई ज्यान के किसी स्थिती या जागरिती या दिश्टापत के किसी स्थिती में पहुंच पाता है और उसके बाद उस समझ अपने समझ को प्रकट नहीं कर रहे हैं एक यह बिंदू दूसरा इसको नहीं कर पा रहे हैं जिस भी तीसरा ये है कि समद्संपन नहीं हो पाना ही, जो ग्यान नहीं हुआ तो उस में बताने के लिए तो कुछ है एग तीसरा बिंदु है, तीन ओही स्थिति में जो अक्षमता है इसको रहसे कह दें हुँ, कुल जो अनुभूती है इकाई क्रिया है मानव ही सहस्तित में अनुभो मोलक विधी से संपून समत संपन होता है जागरित मानव ब्रहमित मानव के जागरिती का मार्ग प्रशस्त कर स्वयम के जागरिती को प्रमानित करता है इकाई क्रिया है यह हम सभी लोग इससे परिशित है ही यहां पर रखने का तात पर एक वेड़ी देखेंगे पुल मिलाकर व्यापक और क्रिया इन दो बिंदूओं पर भी रहसी मुक्ति की एक बात आती है जो दर्शन में संप्रक्त ता या क्रिया का व्यापक वस्तू में संप्रक्त रहने के अर्थ में हम लोग सुने हैं समझे हैं और सोचते भी हैं समझते हैं तो इसको यहाँ पर स्पष्ट कर रहे हैं, लेकर, बाकी इसमें कोई विशेश दिखता नहीं, तीसरा अनुगूति, प्रत्य किकाई का सर्वांगीन दर्शन, उसके रूप, गुन, सभाव और धर्म से होता है, इन में से रूप, गुन और सभाव समझ में आता है, और धर्म क मात्र अनुगूति ही संभाव है, यहाँ प्रत्य किकाई के चार आयाम है, रूप, गुन, सभाव, धर्म, इसका सर्वांगीन दर्शन का मतलब है कि इसका रूप, गुन, सभाव और धर्म, चारो ही समझ में आना, इसमें से भी लेकर कि यहाँ यह सपष्ट कर रहे हैं कि इ इवन के ही किसी क्रिया से स्वभाव पूर्णतिया समझ में आता है, और लिखते हैं कि धर्म की मात्र अनुगूति ही होती है, इसका क्या तत्पर यह हुआ, इसका यह मतलब नहीं कि धर्म अनुभव के पहले बिलकुल समझ में नहीं आएगा, धर्म का भी भास आभास और अनुभव में ही समझ में आता है, इसका कारण यह है, जो आत्मा क्रिया है, यह अस्तित्त को अनुभूत करने के एक प्रकार से एक शमता से सम्पन है, अस्तित्त में अनुभूत होने के, तो आंततह कोई भी वस्तविगता स्तित्व में है या नहीं है ये अनुभाव क्रिया में ही जाकर स्पष्ट हो रहा है उसके पहले उसमें कोई न कोई आनशिक रूप में अस्पष्टता ने रहने के गुणजाइश है इसलिए धर्म की मात्र अनुभूती ही संभव है तो अनुभव वो समझ है या वो स्थिती है जिसमें धर्म और सत्य दोनों में अंतर संबंद और दोनों का स्वरूप सादत को पूर्ण रूप से समझ में आता है या ग्रहन करने में आता है ये धर्म की मात्र अनुभूती ही स जो एक अनुभव प्राप्तिकाई द्वारा एक प्रक्रियाबद अनुभव के संभावना पून आदेश, संदेश एवं निर्देश वह अध्यन से ही संभव है। जीवन में अनुभव सहस्तित्व में होना स्पष्ठ है। इसको आगे शायद हम देखेंगे इसी अध्याय में। अनुभव मूलक विधी से पांचो ज्यानेंद्रियों द्वारा संग्यान शीलता पूरवक व्यवस्था में प्रमानित होना स्वभाविक है। हम दो संचेतना एक शब्द है संचेतना में दो चीजे आती हैं एक समेधन शीलता दूसरा संग्यान शीलता तो संग्यान शीलता उस चीज को हम कहरे हैं जहां पर इंद्रियों कि सन्निकर्ष में जीवन क्रियाय क्रियाशिल है जैसे मन वृत्ति चित जो है ये इंद्रिय सन्निकर्ष विदी से जब क्रियाशिल है इसको संवेदन शीलता कह रहे हैं एक अर्थ में संवेदन शीलता की और एक अर्थ है जो आगे आएगा इसी अध्याय में संग्यान शीलत तब संग्यान शीलता अर्थात सहस्तित्व समाधान प्रधान रूप में प्रमानित होता है यही मुल्यों के आस्वादन के रूप में परिलक्षित होता है यही निरंतर सुप का प्रमान है और संग्यान शीलता पूरवक समेदना नियंतरित होने का प्रमान है उकुल मिलाकर स तो अनुबह मुलक विदी से ही मुल्य मुलक तथा लक्षे मुलक आस्वादन की निरंतरता पाई जाती है उसके पहले यह भास आभास तता प्रतिती के अनुपाथ में क्रियाशिल होना पाया जाता है इस वाक्य का यही मतलब अगला जो यह अनुबूती है जीवन सदा सुख की पिपासा से त्रिशित रहता है उसी का नीचे विशलेशन दिये हैं सुख की उपलबदी के लिए पंचेंद्रियां द्वारा अजस्त्र प्रयत्न के पश्चात भी उसकी अर्था सुख की अक्षुनता या निरंतरता ना हो पाने के परिणाम स्वरूप ही ऐसे सुख की निरंतरता की संभावना की और मानव पुना परयत्नशील होता है इस हमान्य रूप से हम यह निद्या परिशे शिवर में भी सुने ही रहते हैं ऐसी संभावना इस सिध्धांत पर है कि जिसका चैतन्य पक्ष जितना जागरित अर्था लिक्सित है उसके पूर्न होने वो प्रमानित होने की उतनी ही संभावना है जिससे सुख की निरंतरता होती है यही कारण है कि मानव अपने से अधिक जागरित से संपरक एवम संबंद के लिए प्रयतनnh शील बैता है इससे हमको एक यह संक्यत मिलता है कि मनुष्य के जागरिती के स्तर में भेद है और आगे के प्रिष्टों में हम इसी को अध्यन करेंगे कि इसके पीछे जो मूल कारण है वो क्या है रहस्यता का उन्मूलन चैतन्य पक्ष अर्थात बौधिक के जागरिती के स्तर पर अधारित है चैतन्य पक्ष अच्छा यह कुछ एक मिनित हां चैतन्य पक्ष बौधिक सहट जागरिती स्तर भर से उसकी अवस्थाएं तो चैतन्य पक्ष के जो बौधिक स्तर है इसके आधार पर अवस्थाएं का मतलब दोनों आर्थाम ले सकते हैं एक तो जो बौधि शब्ध है जीवन में जो प्रथम परिवेश है उसको भी बौधि संगया है जब उसको कॉमन नाउन के रूप में यूज़ करते हैं तो मन, वृति, चित, तता बौधि के सयुक्त रूप में भी उसका उप्योग किया है तो जब हम कहते हैं कि मनुष्य के बौधिक स्थर में अंतर है उसके मन, वृति, चित, तता बौधि चारों के स्थरवेत के बारे में बाक्चीत हो रही है इसे को आगे स्पष्ट किया है बौधि क्विकास का तत्पर पूर्ण जागरित, जागरित, अर्ध जागरित, अल्प जागरित तता अजागरित बेट से है इसे हे पूर्ण चेतन, चेतन, अर्द चेतन, अल्प चेतन तता अचेतन के नाम से भी संबोधित किया गया है इस दो चीजों को जोड़ा गया है एक तो जागरती और दूसरा चेतन को व्यापक वस्तु को चेतना कहा है और हम मानव चेतना देव चेतना के बारे में भी पढ़ते हैं ये जो चेतना है ये चेतनी इकाई के द्वारा ही व्यक्त है तो चेतनी इकाई के जगरती का तात पर ये हुआ कि उस चेतना में उसकी पांदर्शकता कित्ती बनी दूसरे तो ज्ञान होने का मतलब ही है कि हम व्यापक वस्तु से पूर्ण तेया निर्भ्रम हो जाएं यह जो है यह अनुभोक्रिया के माद्यम से ही हो पाता है तो इसकी जो सर्वोच स्थिती है इसका नाम है पूर्ण जागरती इसका जो करमशा इसका जो परस्पॉंडिंग जो अर्द जागरती अर्द चेतन से जुड़ता है तत्त परियहौस में अर्द चेतन का अर्द चेतन का यह मत्तब नहीं है कि अगला जो अनुबूती है, चैते नीकाई में मन, वृति, चित, बुधी वा आत्मा ये पांच बल अविभाज्य है, मानव के प्रत्य क्रिया कलाप में बौधिक प्रयुक्ति है यह क्रमशे आशा विचार इच्छा संकल्प एवं अस्तित्ता अनुप्ति है यह भी सामानिसी सूच रहा है इसमाधिक विचलेशन के अवशक्ता नहीं है अगले इसमें चलते हैं बिंदू पे ब्रहमश मन द्वारा संमेदना सापेक्षाशा वृत्ति के द्वारा आशा के नुरूप विचार चित्त के द्वारा विचार के नुरूप इच्छा यह इंद्रिय मूलक संमेदनशील प्रणाली है बुद्धी के आत्म विमुक होने से ब्रहमिच चित्रन और इच्छाओं का होना पाया जाता है तो ब्रहमिट शिती में क्या हो रहा है मन का आशा के अनुरूप वृत्ति में विचार होने की अवश्रक्ता वृत्ति में उसकी अनुरूप चित्र में चित्रन करने की जो दबाव है यह ब्रहमिप सिती में पाया जाता है ठीक है तो इसी को फिर इंद्रिय मूलक प्राणाली कह रहे हैं क्या मतलब हुआ इसका यह शरीर का जो दबाव है यह मन पर पढ़ा या पढ़ा रहता है भामिस्तिती में क्यूंकि जीवन अपने आपको शरीर माने रहता है तो इस आस्वादन अपक्षा के पूर्ति के लिए वृत्ति में प्रिय के तुलन के फलस्वरूप एना विचार्क में निर्ने को एदि देखेंगे तो उस इंद्रिय सुख की अपक्षा यह इंद्रिय अनुकूलता की अपक्षा के अर्थ में विशलेशन होना और इसी को प्राप्त करने के लिए फिर चित्त में चित्रन यह शरीर मुलक विधी से वेक्त होना भी कहा है दूसरे भाषा में अलग अलग जगों में जागृती में मन की आशा वृत्ती के अनुरूपता में जित्त की इंच्छा बुधी के बोधन के अनुरूप तथा बुधी आमा के अस्तित्वान बूती पूर्वक सार्तक होती है प्रत्या वर्तन प्रावर्तन क्रिया सिद्ध होती है जागरती में क्या हुआ इसके विप्रीत या इसके विलोव में मन वृत्ती के अनुसार वृत्ती चित्ती के अनुसार चित बुद्धी के अनुसार तता बुद्धी आत्मा की अनुसार होना ही जागरती है तो पहले बिं क्रम्शा मन जो है, क्रम्शा वृत्ति के नुरूप होने का प्रयत्न, वृत्ति क्रम्शा चित के होने के प्रयत्न, प्रयास, प्रयोग, तता अध्यन, पूरवक्त, और वैसे ही चित बुद्धी के नुसार होने का, और बुद्धी आत्मा के नुसार होने का, ये जागृति क यही साधना है इसको हम अनुभधर्शन में भी पढ़ते हैं कि मन वृत्ति चित तता बुद्धी का आत्मानुगामी होने की प्रस्थापन प्रक्रिया का नाम ही साधना है तो यही साधना का मतलब है तो इन दोनों बिंदूँ को जोड़ने का जो वाक्य है वो जागृति के क क्रम में हम उसको ऐसे समझ सकते हैं उसी को आगे देखेंगे सूल शरीर और मन के मध्य में आशा पाया जाता है मन और वृत्ति के मध्य में विचार वृत्ति और चित के मध्य में इच्चा चित और गुद्धी के मध्य में संकल्प तता गुद्धी और आत्मा के मध्य में प्रमान की अपेक्षा रहती है, तता यहाँ आवर्तन क्रिया है, प्रत्यावर्तन, परावर्तन के सहिल तुरूप का नाम आवर्तन क्रिया है, यही जागरिज जीवन चक्र है, तो यहाँ पर एक वाक्या आ रहा है कि मन और शरीर के मध्य में आशा, तो इसका तत पर एक क्या योगफल में हमको विचार दिखता है तो विचार कभी भी इससे ये भी पता चलता है हमको लेखक के इस वाक्य से कि जीवन की कोई भी क्रिया अफिर अकेले क्रियाशिल नहीं है बहुती कुछ की विशेश परिस्थितिया हैं जिसमें जीवन की कोई एक ही क्रिया क्रियाशिल वो अभी हमारे अध्यन के संदर में नहीं है, अभी तक हम लोग जितना पढ़ें। या से कम दो या दो से अधिक तीं क्रियाओं को एक साथ पढ़ने aleman के पेशने से ही प्रिक्षन करने सी ही जीवन के क्रिया शीलता हमको समझ में आती हैंा तो जब प्रत्याव करतन भी हो जाता वर्त्यावर्तन के अनुसार प्रत्यावर्तन भी हो जाना इस को आवरतन कहा एदर और इसी को जागरित जीवन चक्रक है कह रहे हैं मतलब इसमें से ये भी इंगित करने लेकर कि जागरती के बाद जीवन की क्रिया शीलता बंद नहीं होती ये इसलिए भी हमारे महतुपून है क्योंकि इसके पहले परंपरा में या विगत में इसी हम बात करें क्योंकि वरतमान भी होता है कई वर विगत बूलने से लगता आज के पहले से ही बात है परंतू इससे भिन बहुत सारे विचार धारों में ये भी कल्पना दी जाती है कि मोक्ष के बाद या जागरती के बाद या मनुश्य समझदार होने के बाद क्रिया शुन्य हो जा संसार में प्रकट होना, उसके मूल में पुना प्रत्यावर्तन होना, ये एक आवर्तन चक्र बना रहता है, थोड़ा से इसमें गौर करेंगे इस मुद्दे पर कि जो आवर्तन जो शब्द है, वो आगे और एक संदर में ही आया है, और वो संदर भी सर्थ में है, कि जब मन मे आवेश रहता है विरती में हट होता है तथा छित में जब अविमान होता है तो इसका भी एक आवरतन चक्र होता है यह कि सर्थ में होता है कि एक मनुष्य जो आसकती ग्रस्थ है या आवेश ग्रस्थ है उस आवेश से नहीं निकल पाता है और इसके पूर्व में जो वाक्य लिखा है उसी से वो जुड़ता है कि मैं जब आवेश से ग्रस्थ हूँ तो विचार भी उसी आवेश के पूरती के लिए तता इच्छा भी उसी आवेश के पूरती के लिए सनलगन हो जाता है यह प्रकार से एक आवरतन चक्र बन जाता है जिसमें फसावट की करण बनती है वैसे ही हम हट के बारे में भी देख सकते हैं, हट वाधी विचार भी आगे आएगा इसी अध्याय में, हम इसको भी और आगे पढ़ेंगे. इस प्रकार अगले बिंदु में जाते हैं, इस प्रकार जीवन में सामरसता रहती है, शरीर के लिए मन, मन के लिए वृत्ती, वृत्ती के लिए चित, चित के लिए बुध्धी, तता बुध्धी के लिए आत्मा, आत्मा के लिए सहस्तित में अनुभव सहस्प्रे रखता है, ये भी काफी सरल है इसको अभी अभी हम बात किये, इसी के स्पष्टि करण में, सूल-चरीर में समेळ नाओं की त्रिपती के लिए मन में आशा, मन की इस आशा के समर्थन में वृत्ती में विचार, ये वाकर जो है ब्रमिच सिती के लिए, तो इसके आपके को समयना चाहिए कि ये ब्रहमिच सिती की बात हो रही है वृत्ति के ऐसे विचार के समर्थन के लिए चित में इच्छा तता चित में इच्छा के समर्थन के लिए बुद्धी में अपेक्षा अत्वा कामना बनी ही रहती है ये ब्रहमिच सिती में पाया जाता है शरीर से मन, मन से वृत्ति, व विक्सितिकाई होने के कारेंड इस परसपरता में विशमता रहती ही है, बुद्धी में यथार तपेक्षा बनी रहती है, तो ये विशमता हम कहां पा रहे हैं, क्यूंकि वृत्ति मन से ज़्यादा विक्सित करिया है, चित वृत्ति से बुद्धी चित से तथा आत्मा जो है बुद्धी से अधिक विक्सित करिया है। से एक प्रकार से विभार करूंगा मतलब जैसे सामने से को ये वैक्तिवा चीद करने आ गया या कोई संबंध आ गया हमारे सामने तो ईसमें हम निरने प्रकार picky र करेंगे अधिये हम निरने करते हैं उसके बाद हम उष 신ствен gonna ही पाते से हम निरने करते हैं कि मैं कल Répंद से शुरू हुआ ये चित्त से शुरू हुआ. मान दीजे मुझे मिठा खाना पसंद है और मुझे बताया जाता कि मुझे मिठा नहीं खाना है. यह ना मेरे स्वास के लिए खानी का रहते हैं. यह अच्छा नहीं है. ठीक? पर एक आश्राद नप्यक्षा किसी एक समय में जग जाती है, मन में आश्राद नप्यक्षा बन जाती है, इसको पूरा करने के लिए मन का दबाव वृत्ति पर पड़ेगा, उस समय वृत्ति चित्त के नुसार नहीं है, चित्त में निनने हुआ हैं, हम इच्छा किये हैं कि म मतलब ही है इच्छा भी करना विचार भी करना सोच विचार इसको कहते हैं बोलचाल के भाशा में बट विचार कभी अकेले नहीं होता है पीछे उसके साथ में इच्छा होती ही है तो उस समय उस बात को भुलावा दे देते हैं कि मुझे ये करना है तो भुलावे का क्या कि अग्या को आगे जाके मीठा खा लेते हैं या पुराने जैसे किसी व्यवहार को कर देते हैं ये प्रकार से शरीर मुलक विवर्स्ता हम उनको समझ आती है ये सब होते हुए बुद्धी की स्थिती को भी बताया है लेकक ने इसमें कि बुद्धी में यथात्त की अपेक्ष प्राइशा का करणल मुलक विवर्स्त शरीर का संगान हो समय का सब्रकाया को रहते हैं ये पतला भी है श्रम, श्रम का ही दूसरा नाम है दुख, जब मन और वृत्ति के मद्ध में पाया जाता है, उसी श्रम का नाम दुख है, वृत्ति और चित्त के मद्ध में जो श्रम है उसका नाम अशांति है, और चित्त तथा बुद्धी के बीश में जो श्रम पाया जाता है, उसका नाम है असंतोष और बुधी तता आत्मा के मद्य में जो श्रम या विश्राम की जो अपक्षा बनी रेती है उसी का नाम है अनान। एच चार प्रकार के अत्रिपती जीवन में बनी रेती है उसका कारण लें का कभी बता रहें तो इस विश्राम के तृषा के लिए ही हम अध्यन करते हैं तसा जागरित होना चाहते हैं वो प्रक्रिया कैसे होगी इसको आगे अभी बताएंगे अनुभव मूलक विदी से सहस्तित में अनुभव प्रमाण आत्मा में अनुभव के अनुसार बोध बुद्धी में बोधान रूप चिंतन चित्त में चिंतन अनुरूप तुलन न्यायधरम सत्य वृत्ती में तुलन अनुसार आस्वाधन मन में होता है तो ये प्रत्यावर् तो बुद्धि आत्मा से प्लवित हो जाती है अनुभु पूरवक तथा चित्त का बुद्धि के नुरूप हो जाना वृत्धी का चित्त के नुरूप होना ना तथा मन में वो जो मूल्यों के आस्वादन के बारे में हम थोड़ी देर पहले ही, मैंने चर्चा किये, चर्चा नहीं मैं ही बात कर रहा हूँ, तो जो मूल्यों की जो अपिक्षा हुई, या जो मूल्यों का आस्वादन मन में बना रहता है, ये थोड़ी देर पहले ही आप बात किये, य जगृत जीवन में हमको दिखिता है इसके अगले बिंदू में जाते हैं ये अनुभव ये क्या हुआ अदिखिये एक शिफ्ट हुआ पहला शिफ्ट क्या हुआ कि अभी व्रिट्टि में जो भी विचार है उसके अनुभव मन का उपयोग करना, इसके पहले क्या है भ्रहमित में, वृत्ती हारेशील तो है, परंतु मन के उद्देश के लिए, मन जो चाता है, उसको वृत्ती पूरा करने के बाद्य है, इस प्रक्रिया का नाम दबाओ दिया है, यह दर्शन में, जब लगुक्रिया, गुरुक्रिया पर अपने, मतलब लगुक्रिया, गुरुक्रिया को अपने अनुसार चलाने के लिए जो भी करती है, उसका नाम है दबाओ, उस समय गुरुक्रिया में, मतलब उससे बड़ी, गुरुक्रिया का मतलब बड़ी, बड़ी क्रिया में, उसके योग ये वस्तु नहीं रहने से, वो दबाओ में आ जाता है, जैसे हम कही बार बोलते हैं न, व्यवहार करते समय, मैं चाहता तो नहीं था बट उसने ऐसा बोला, उससे मैं उसके दबाओ में आ गया, जैसे हम कही बार जाना नहीं चाहते हैं, किसी ने आके हम को बुलाया, और हम ये कहते हैं कि नहीं, मैं जान तू नहीं चाहरा था, मैं उसके दबाओ में आ गया तो वो क्या दबाओ है? यह वातावरन का दबाओ यह वातावरन का दबाओ के द्वारा मेधस मेधस से मन विर्थीशित्च तक पौंचे के हम उस दबाओ में आ जाता है या दूसरे भाषा में, दूसरे यह दि उधारन को यह हम लेंगे, कई बार यह हम देखते हैं कि जैसे भूक में मनुष्य का क्रोधित होना थोड़ा सा आसानी से हो जाता है, तो भूक होने से शरीर में, पेट में पित या एसिड का होना, उससे मेधस पर जो भी रसरसाइन है उसका प्रभाव होना, इससे मन प्रभावित हो जाता है, यह जो दबाव है, यह वृत्ती पर आता है, तो सामान्य रूप से यहां छिड या क्रोधित हम हो जाते हैं, यह भी हो सकता है कि वो क्रोध एक हद से बढ़ने से हम कुछ ऐसी भी चीज़ें बोल दें, जो सामान्य क्या होता है, यह जो वृत्ती में जो प्रभाव होगा, किसका पेट में जो भूक है, उसका वृत्ती तक दबाव पड़ा, उस दबाव से चित भी दबाव में आ गया, तो चित में जो पूर स्मरण है, उसमें से हम कुछ ऐसा व्योहार या कुछ ऐसा चीज बोल सकते हैं, जो शामान्य रूप से हम नहीं बोलेंगे, तो हमारे वभार सेरी हम जोड के देखना चाते हैं इन वाकियों को इस रूप से देख सकते हैं, फुना इसी में आते हैं, उसके नेक्स्ट वाले वाकिय में, चित में उत्पन इच्छा को कारे रूप देने हैं तु विचार करने क तो चित के अनुसार विचार होना, चित में जो भी इच्छा हुई, उसके अनुरूप में विचार करूँ, बुद्धी में आत्मानुभव के लिए किये गए संकल्प के अनुसार, इच्छा की अपेक्षा का नियंतरन बना रहना ही प्रत्यावर्तन क्रिया है, तो प्रत्य प्रत्यावर्तन क्रिया के क्रम को बता रहे हैं, कि सरो प्रत्म मन का प्रत्यावर्तन होना, उसके बाद विर्ति का प्रत्यावर्तन होना, उसके बाद शित का प्रत्यावर्तन होना, यहां तक की बात शीत कई है, चित का इड़ी प्रत्यावर्तन होता है, इसका मतलब है कि जो है ये बुद्धि के ःनुसार चलेगा शित्य के प्रत्यारतन का मतलब क्या ह gracious जो है बुद्धि के रनुसार चले गा तब तक शित्यकी मन्मानी रहेगी आना व्रत्य प्सक्ता को स्ष्क्रिय को pharmacy इस इसको आके हम देखेंगे, उसका कभी संदर बाएगा इसमें तो, पटकुल मिलाकर अभी अनुभग आमी विधी में हम क्रमशा ये देख रहे हैं कि वृत्ति के अनुसार पहले मन का क्रिया शीलता, तत्पश्चात बुद्धी के अनुसार चित्त का क्रिया शीलता, यही गुद्धी, चित्त, वृत्ति, मन तथा शेरीव, आत्मा द्वारा अनुशासित तथा नियंत्रित होना अस्तित्व सहद है, इस नियंत्रिन के विरोत के क्रम में जो प्रयास है, वही विशमता को जनन देती, उसी चीज को वो दोरा रहे है, कि आत्मा मध्यस क्रिया होने क संपूर्ण जीवन क्रिया है, उसी के अनुशासन में होने के लिए या होना ही स्वभाव गति, यही सहचता है, जो हम कहते हैं कि मनुशे में सहचता होता है, यहना तो सहचता क्या हुआ? आत्मा के क्रिया के अनुसार बुद्धी, बुद्धी के अनुसार चित, चित में हुए इच्छा के अनुसार, वृत्ती में विचार, वृत्ती में विचार के अनुसार, मन में मूल्यों का अस्वादन, तदरनूप चैन, व्यवहार तता व्यवसाई के रूप में, ये के किसी स्टेज में बुद्धी आत्मा के अनुरूब होते हैं उतना विश्राम का अनुभव है उतना सुक शान्ती और क्रमशा संतोश का भी अनुभव है और समस्या मुक्ति का ही अनुभव तो यहां पर लेखक पुना रहसे मुक्ति क्यूंकि दुख मनिश्य का एक बड़ा रहसे रहा है आज तक यदि हम देखेंगे कई दर्शन कार हुए कई दर्शन हुए हैं कई लोगों ने ज्यान होने का दावा भी किया उसके लिए नए सोच विचार भी कई दिये गए जैसे यह हम सुनते ही हैं कि मनिश्य दुखी है यह तो सबको पता ही है और वो होता ही प सुखी होना एक तरीका हो गया तो यहां पर सुख का जो तत्पर है वो कैसा होगा सुखी होने के लिए जीवन क्रिया में क्या होता है क्योंकि इस दर्शन के जो मूल अनुसंदान के बिंदु हैं जो इसके पूरो के अध्याओं में आप पड़ चुके होंगे गठन पूनता क्रिया पूनता तता अच्छन पूनता गठन पून पर्मानु के रूप में करने योग्य हुए यह यदि एक अभिभाद क्रिया के रूप में चैतनीकाई के रूप में स्पष्ट नहीं हो तो यह अध्यन संभव नहीं तो यह भी रहस्यमुक्ति का एक बड़ा हमको एक जग दिखता है यह जो वाक्य है और खासतर यह जो अभी हम लोग पढ़े इसके परस पर नियंट्रन का जो पूर के जो दो वाक्य है इसमें एक प्रकार से क्रिया-पूम्ता तक कि गती को दर्शाया है जीवन में 45 क्रियाओं का होना, उनका क्रियाशील्टा कैसा होता है, वो और 45-40 से 10 में जो भी गुनात्मक परिवर्तन है, उसके मूल में जो प्रकार से जो तक्निकी कारण है जीवन में, जो टेक्निकल रीजनिंग है, उसको बताया जा रहा है, अगले बिन्दु में चलते है मन वृत्ती से वृत्ती चित्व से चित्व गुद्धी से तथा गुद्धी आत्मा से आपलावित रहती ही है तो आपलावित रहती का मतलब उसके पूर्ण प्रभाव में रहती है और यह जागरिती में ही होता है यही जगरिती है, फलत है इस क्रम में कृया शिल होने पर तृप्त होने के कारण इनके क्रिया कलाप में पूर्ण सक्षंता आ जाती है जिससे श्रम का शोब नहीं होता तथा जीवन के सभी सोपाणों में विष्राम प्रमानित होता है यही सर्वतो मुकी समाधान और अभ्युदय है ऐसी स्थिती में शरीर पूर्ण तयाम मन द्वारा नियंतरित होता है नियंतरित अथात संग्यानशीलता के आधार पर सम्यदनाएं नियंतरित हो जाती है यह जो बुलेट है यह कुल मिलाकर जिसको हम मोक्ष कहेंगे मोक्ष का मतलब क्या है दुख से मुक्त हो जाना या भ्रम से मुक्त होना यही मोक्ष है मोक्ष अब को सुनकर कई कलपनाएं आती हैं हम विगत के बातों को यह दि देखेंगे तो मोक्ष बात करके जैसे जीवन और बृत्यू या शरीर या तरह लेनी की अवश्यक्ता से मुक्त होना या संसार में जो धुख है उससे मुक्त होना क्योंकि जैसे संबंध है या शरीर है संवेदनाएं है परिवार है मानवियर जो भी क्रिया कलाब गतिवीदियां हमको दिखती है आसपास में यह सब को बंधन माना गया क्योंकि इसी के मोह के चकर में मनुश्य फ़स्ता है और उससे निकल नहीं पाता कि तो उससे मुक्ती की मार्ग बताई गई है सामान्य रूप से हम विगत के दर्शनों को यह दि देखेंगे सोच विचार हो दर्शन हो चिंतन हो उसमें यहीं दिखता है जबकि यहां मध्यास दर्शन में यह सफ़स्ट रूप से हम इस वाके में देख पा रहे हैं कि मौक्ष होने से क्या हुआ जीवन की सभी क्रियाए पूर्ण रूप से सक्रिय हो पा रही है तो क्रिया शीलता बंद नहीं हो रहा है एक दूसरा शरीर पूर्ण तया मन के नियंतरन में आ जा रहा है इसका क्या मतलब हुआ इसका क्या मतलब हुआ अनुभव के पहले मन की शरीर के अनुरूप होने की पूर्ण संभावना बनी ही रहती है केवल इसमें कुणात्मक परिवर्तन जो होता है यही जागरिती क्रम है उसको आगे हम देखेंगे भी जैसे क्रमशा जैसे मन का जब प्रत्यावर्तन होता है तो कुछ गुणात्मक परिवर्तन हुआ तो मन में जो कुछ आवेश है ये वृत्ती में आके शांत हुए वैसी ही वृत्ती जब चित्य के प्रभाव में आता है ये वृत्ति का प्रत्यावर्तन होता है पुना मन शरीर के दबाओ से और थोड़ा मुठ्थुआ वैसे ही चित जो बुद्धी के प्रहाओं में आता है तो मन पुना और मुठ्थुआ किसे शरीर के प्रहाओं से कि मन उस वृत्ति के प्रभाव में है जो वृत्ति चित्र के प्रभाव में है और ये चित्र अभी बुद्धी के प्रभाव में है यही जागरिती क्रम है तो भाशा के रूप में यही बनता है कि या तो ब्रहम है या जागरिती है पर ये मन वृत्ति चित्र तता बुद्धी इनका क्रम्षा नियंत्रण लगूक्रिया का गूरूक्रिया में जो परस्पर नियंत्रण है यही जगरिति क्रम है और इसको करने के लिए ही अध्यन तता अभ्यास है ये एक बड़े रूप में रहसी की मुक्ती हमको दर्शाय जा रहा है इस वाक्य से या भी तक हम जिन वाक्यों को पढ़े क्यूंकि इस से मनुष्य की जो हम कहेंगे गुनात्मत परिवर्तन या स्पष्टा के ओर का जो भी एक यात्रा है इसको बहुती टेक्निकल रूप में कि अगले बिंदू में जाते हैं जड़ परमानु ही विकास पूरो चैतन्य अवस्था अत्वापद को पाता है यह हम सभी लोगों को स्पष्ट है ही और यह नहीं है तो इससे स्पष्ट हो जाता है एक चैतन्य पहले से नहीं है क्योंकि यह भी संभावना थी लोग यह भी सोचते हैं सोच सकते ही है कि जड़ और चैतन्य जैसे जड़ क्रिया यह जड़ परमानु पहले से है वैसे ही चैतन्य परमानु भी पहले से होगा और अनुबह प्राप्तिकाई द्वारा यहीं बताय जा रहा है कि चैतन्य जो है जड़ सही बना है और चैतन्य भी एक्रिया तो यही देखेंगे इस दर्शन ये माना वयवहार दर्शन का आयू और मेरा आयू दोनो एकी है तो इसके मूल में देखेंगे तो हम यह पाते हैं कि विगत में काफी सारी चर्चा इसको लेकर हुई है कि चैतन ने फिर क्रिया हुआ कि व्यापक हुआ नमबर एक दूसरा ब्रहम का स्कृष्फ रूप क्या है आत्मा तता ब्रहम के बीच में जो अंतर संबंध है ये क्या है और आत्मा से आंकार आंकार से चित-चित-चित-बुधी ये परमपरागत भाशा में और बुधी से मन या मन बुद्धी चित अंकार तता आत्मा इन में परस पर संबंद क्या है इसको लेकर कम से कम 10-12 या 7-8 तो कॉम्मिनेशन है ही भारत में है और बहुत सारे होंगे जैसे एक कथन के अनुसार मन शरीर का भाग हो चुट जाते हैं। इसरे कथन के अनुसार मन-वृत्य तता चित ये शरीर ट्याः डीयर चूट जाते हैं कि अवPod गुद्धी और आतमा रह जाता है तीसरे कथन के अनुसार गुद्धी मतला आंकार यहां पर दर्शन में नामकरण दूसरे भिन्विधी से किया गया है तीसरे कथन के अनुसार मन वृती चित्य तता बुद्धी नहीं रहते हैं आत्मा मात्र रहता है इसको अंग्रेजी भाषा में सोल भी कहें अब सोल इसी को कहें नहीं कहें हम नहीं जानते हैं चोथे कथन के अनुसार यह ज्यान होने के पश्चात यह आत्मा भ परमपरा में एक बार में पूछा तो हमको बताए गया कि मुक्ति होने से जो मैंने ईश्वर्थ रुप्ति भक्ति विदी से बताते हैं उसमें होने से ये बताए कि हम नित्य सूर्य के जैसे बने रहते हैं तो उसमें विले होना नहीं बताया पर नित्य सूर्य या नित्य किस तार्व की रूप में बने रहने का ताथ पर यह स्प्रश्ट नहीं होता इन वाक्तियों से हमको इसकी एक एक बहुत स्प्ष्ट जो नहीं यह समझ में आती है उप्रोक्त क्रम अनुसार उसके आगे वाले बिन्दू में जाएंगे उप्रोक्त क्रम अनुसार जड़ परमाणु विकास को पाकर चेतने पद में जीववस्था में समेजनाओं को वन्चानुसार पैचानने के रूप में प्रमाणुत्य ताथ पर यह है कि जीवन-पुंज जो है एक चैतन्य क्रिया के रूप में है जीवन, जीवन पुंच का मतलब जो पुंजाकार बनाता है, उसके आश्रा के कारेगती पत्किया दुसार, और ये जड़ ही विकास पाकर चैतन्य हुआ है, ठीक है, और यही जीववस्था में पाया जाता है, ये रहस्य मुक्ति है स के लिए जीवस्था के बहुत विशुद अध्यन में हम नहीं जाएंगे, यहां पर इतना हमको सोच लेना परयाप्त है, कि जीवन जीव शरीर को संचालित करते समय है, उसके मेधस में उसके वंच को चलाने की जो भी जानकारी उसके मेधस से जो प्राप्त है, उसके अनु वहीं पर सारी नाडियां एक पतार से इकटा होती है, और उसी में तदाकार होके जीवन उस शरीर को चला पाता है, तो जीव ववस्था में ऐसा होता है, मनुश्य शरीर के साथ भी ऐसा ही है, इस मनुश्य शरीर को कैसे चलाना है, जैसे हम दो पैर पर ही चलेंगे और हाथ थो हम नहीं सोचना पड़ रहा है यह जो जीवन है यह मने श्रीर के साथ और किया शीलता है इसका चालन पराकालन सारा तो कि है अगले बिंदु जी ववस्ता में जीने की आ ठीट करें होता है तता वृत्ति और चित उपेक्षित रहते हैं तो जीवन जब जीववस्था में होता है उसका एक पक्साम बात करी चुके हैं कि यह जाकरत होता है वन्शान विशंगेता के बारे में भी बात किया कुल मिलाकर जो ध्याम देने का बिंदू इसमें यह है कि बुद्धी अविक्सित है जीववस्था में इसको आप इसके पहले शायद दूसरे अध्याय में जब बात हुई तो कोश गठन के बारे में भी शायद बात किये होंगे तो विज्ञान में कोश जो है यह जीववस्था में अविक्सित है इसलिए गुद्धी का कोई रोल नहीं है अउन्हें काई षिए म्यूद्धी में अशिक कुछ पर जाती या इक प्रettsी क्यों प्रcotti सेसे दूसर प्रजाती में हम को अब झाया तो यह इसे लिए भी यहाँ पर हमारे मेरत्वपून है जैसे मैंने बताए कि पहले कि रहस्यमुक्ती किस का रहस्यमुक्ती अभी तक मानो जो भी सोचा उसके संदर्ब में रहस्यमुक्ती है यह हम को याद रखना चाहिए जो रेखा है वो 1972 की खिची हुई है इसमें इसका जो प्रथम संस्क्राण है 1972 का है नागराज जी के संयम का भी वर्ष पूरा होने का वही साल है तो बहतर में इसका प्रथम वह हुआ इसका अच्छा यह कोई रैंडम गाई हैपी बड़ कोई वह हैक किया इसको हैपी बड़्डे ही बोल रहा है भी तो और कहीं से कोई मैं पानी पी लेता हूं एक लिए यह इसलिए भी क्या क्यूंकि जैसे मैं कह रहा था 1922 तक के विगत किए 244 को देखेंगे तो जीव जैसे भारतिये परंपराओं में जीव की होने की बातिये मतलब जुवेधान परंपरा है एक भारत में बहुत परंपरा भी हुआ है और जैन परंपरा भी हुआ हूँ 17 दर्शन बताते हैं भारत में अभी के लिए हम उस पर नहीं जाएंगे परन्तु इसमें लिए देखेंगे तो जीव के होने की संकेदी है हमको यह टेक्स्ट में मिलता है कि जीव होता है और जीव के उत्पत्ति, जीव का मतलब पशुशरीर का संचालन वहाँ से मनुश शरीर में आना, उसमें कई परंपरा है मनुश शरीर में भी अलग-अलग जातियों में उसका जो भी एक यातरा है उसकी भी राक्या करते हैं और उसके बाद वो दुख से कैसे मुक्त होगा या उसके उसमें जो भी समस्या है, इसका करण क्या है और उसमें जो मोक्ष जो होता है, उसका स्वरूप क्या है इस पूरे के बारे में लिखा है, तो हम जो भी रहसे मुक्ति करेंगे, उस समय की जो भी यथार्त से भिन धारणाये हैं, जो अनुभोप्राप्त इकाई, अनुभोप्राप्त इकाई को, उन सारें के बारे में वो उलेक करेंगे, इस अध्याये में, इसलिए यहां पर जीव इसको ये दी हम थोड़ा गोर से सोचेंगे, तो परमपरा में चलते आ रहे एक बहुत बड़े एक भ्रहम को ये दूर कर रहा है, कि वही जीवण, जीव शरीर से मनुश शरीर में आना, और जीववस्था में क्या होता है, कि इसका नाम जीवण है, दोनों एक ही काई है के ने मैं नहीं जानता हूँ परंतो हमारे लिए जिसको जीवन हम कह रहे हैं इसमें मन वृत्ति और चित ये जीव वस्थाम में रह नहीं जा रहा है वही जीवन निकाई मन शरीर को चालने के लिए आगे बढ़ रही है यह काफी गौर करने की बात है नहीं ये बदल रहा है ऐसा न वो सारे एक तरफ जड़ जाते तो दर्शनकार ने इसको इस विदी से यहां पर रखाया है इसलिए मानुववार दर्शन के सत्रवय अध्या में जो लोग मत्यस दर्शन के अध्यान से कर रहे हैं ऐसा लगेगा कि ये बहुत कोई वैसा महतुपून बिन्दू नहीं है पर प्रथम अल्प विक्सित अर्थात अल्प जागरित जीवन में इच्छा पूरवक विचार एवं आशावाजी प्रवरित्ती हो तो उसे अल्प जागरित की संग्या दी जाती है इस दिशा में मन और वृत्ती चित तंत्रित होते हैं दियान दीजिए बुलेट ये कह रहा ह बुद्धी में वस्तु है या अवस्तु है इसके बारे में लेकक में इस वाक्य में तो लिखाने ये नहीं कह रहे हैं कि इस समय में परस्ट जो नंबर वन की जो सिती है अल्प विकास की इसमें बुद्धी की क्या सिती है इस वाक्य में तो लेकक ने नहीं दिया है आगे देंगे तो उस पर बात करेंगे हम परंतु इसमें देखिए जीवन में इच्छा पूर्वक विचार एवं आशाबादी प्रगृति हो इसको अलप जागृति कहरें इसके पहले जीववस्था में अजागृत है तो बुद्धी के विकास के अनुसार तिर अलप जागृति मे आ गया किस में मानव में आने से इसका तक्यातात पर हुआ जैसे ही मनिश शरीर में इसकी यात्रा शुरू हुई जीवन की कम से कम ये चितरन तक तो इसकी क्रियाशीलता बन गई ऐसा कोई भी मानव नहीं है जिसमें चितरन नहों होता हो विचार नहों होता हो आशा तो जी तो उसमें पराप्त रहती ही है यह जो अल्पविक्सित है इसके बारे में हम इसके पूर्व के कृष्ट में थोड़ा सा देखे थे कि यह भी दोविदी से क्रियाशिल हो रहा है एक जब यह मन के दबाव या शरीर के दबाव में आ रहा है यह ना शुद्र में शारचार क्लि तो ये इच्छा का जो ये है उदेश है उसकी जो कंतव्य है उसकी इच्छा का जो डेस्टिनेशन है ये मन के किसी आपसादान अपेक्षे के पूर्ती के लिए भी हो सकता है तो अल्प विक्सित हम भ्रमित के लिए भी कह रहे हैं और अध्यन में भी ये मैं अपनी ही बात करूँ तो ये हम अध्यन में भी ये दि देखें तो जैसे हम कुस्तोकों का पठन करते हैं ये पढ़ते हैं उसमें क्या लिखा रहता है ये सब हमको चित्रित होता है तो ये स्मृति पठल में आता है चित्रन में चित्रन चेत्र में ये शब्दों का अर मेरे स्मरण में है उसको जो भी मैंने सोचा है उसको विशलेशन पूरवक आस्वादन चेहन पूरवक आए इस कैमरा के सामने रख रहा हूं तो यह जो इच्छा यह जो क्रिया शीलता इसमें क्या होगा अल्प विकास सेदी हम इसको माने तो चित में किसी इच्छा के अनुरूप वृत्ती में विचार वृत्ती में उस विचार के अनुरूप मन में अस्वादन हो रहा है इसके विपरीत में क्या होगा बिलोहम में उल्टा मन में जो दबाव पड़ा शरीर का इसको आगे देखेंगे तो यह अल्प विकास का एक छोटा सा विश्लेशन, अगले बिंदू पे जाते हैं, दूसरा अर्ध विक्सित, अर्थात, अर्ध जागरित, यह जो विक्सित शब्द है, इसको दो विदी से उपयोग किया है दर्शन में, इसको आप लोग गौर करेंगे, एक है जब पांच स कहते हैं, या प्रगती कहते हैं, उस अर्ध में भी प्रयोग किया गया है, जैसे कम विक्सित मनुष्व अधिक विक्सित के साथ बात करेगा, या अधिक विक्सित क्रिया के नियंतरन में कम विक्सित क्रिया रहती है, जैसे शित को अधिक विक्सित का है, तो विक्सित शब पूर्वक इच्छा विचार वा आश्चा की प्रवृत्ती को अर्द जागरती की संग्या है इस दशा में मन वृत्ती वच्चित बुद्धी तंत्रित होते हैं इसमें से दो चीजें स्पष्ट हो रही है नमबर एक आत्म बोध रहित संकल्प एक स्थिती रहती है ठीक है ना आत्मा के बोध से रहित है उससे वन्चित है और इस्थिती में संकल्प भी है इसी का नाम अधारना बता रहेगा तो इसमें क्या हुआ सक्षातकार पूरवक जो स्विक्रतिया हुई बुद्धी में और आगे हम देखेंगे सक्षातकार के बारे में अलाकि सक्षातकार के रूप में तो सक्षातकार पूरो बुद्धी में जो स्विकृति होती है उसके किसी एक सिर्था के बिंदू में उसको हम आउधार ना कहे रहे हैं इस सिती में क्या होता है चित जो है बुद्धी के नियंतरन में आजाता है कुन से बुद्धी के नियंतरन में जिसमें ये नियम का न्याय का धर्म का सत्य का या यतार्तता वास्तविक का सत्यता का जो आधारना होता जिस बुद्धी में उस बुद्धी के नियंतरन में वृत्ति उस वृत्ति के नियंतरन में मना गया तो हम एक घाट आगे बड़े है इसके पहला वाला घाट, जो फर्स्ट वाले में है, उसमें क्या है? चाहे ब्रहमित हो, ज्यागरित हो, ब्रहमित हो या अध्यन रत हो, दोनों ही चिते तंत्रित हैं. केवल जैसे यह जी मान दीजे ए, कि मैं आलपविक्सित हूं, और मैं किसी ऐसे व्क्ति के संपर्ख में आ स्मरण तथा सूचना तर्क के रूप में विशलेशन शम्ता और वास्तविक्ता का चित्रन अधिक हो सकता है तो जो वन जो पैरा है उसमें वन वन बी ऐसा हम सोच सकते हैं वन ए में शुदुरूप में ब्रहमित विदी मतलब केवल इंदरियसनिकर्शी चलता है दूसरा अध मैं क्या है? उसमें फिर श्रवण और मनन सारी प्रक्रिया है जो अभी अपने चर्शा का मुद्दा नहीं तो श्रवण नंपूरवक्ष सक्षातकार पूरवक्ष हम दूसरे वाले ब Record topic में पहुंचते हैं ठीक है? पहले वाले कि बिदिक स्थिती को केवाल अलप विक्षि तो इसमें जीवन जो है बुद्धी तंत्रित हो गया इसके पहले क्या है चित्य तंत्रित है तो चित्य तंत्रित जीवन में इतना ही है कि मैं दर्शन किसी भी दर्शन को और केवल मद्ध्य दर्शन की बात नहीं करना चाहिए हमको चित्य किसी निर्ने किसी दर्शन से प्रा पूर्ण जागरित तता पूर्ण जागरित जो भाशा आया दर्शन में विक्सित पूर्ण विक्सित जागरित पूर्ण जागरित इसको आगे देखेंगे इन दोनों में यह दि हम भेट कर पाते हैं इसमें लिखा है आत्म बोध सहित देखे इसके पूर्व में लिखाता है रहित इसमें बता रहे हैं सहित संकल्प पहल तो इन दोनों संकल्प में एधी भेद हम सोचेंगे तो क्या है, तीसरा जो नंबर में दिखा है, बुद्धी के जो सिती है, इसमें सत्य संकल्प सहित है, इसको पूर्ण बोध संग्या भी दिया है, और इसके पहले जो है, इसको कुछ जगा अर्ध बोध भी कहा है, कुछ ज qualitative हमको differences में दिखता है, पूरवक इच्छा विचार आशा प्रवृत्ती को जागरिती की संग्यादी जाती है, ये जागरत हुआ, क्या जागरत हुआ, बुद्धी जागरत हुआ, कैसे, बुद्धी को आत्म बोध हुआ, आत्म बोध से तात्परे क्या है, बुद्धी ने आत आत्मा का बोध हुआ, ठीक है, तो इसी को आगे हम देखेंगे स्वस्वरुप बोध कहा है, दो बोध हैं, एक को नाम दिया है परस्वरुप बोध, दूसरे को नाम दिया है स्वस्वरुप बोध, आगे भी हमको इस पर बात करना ही है, इसलिए इस पर बहुत ज़्यादा इधर समय नहीं देंगे, एक कम्प्यूटर्स हो गया, ठीक, यह समय हो गया, समय हो गया, एक मिनिट बचाए, हम तीन ही पेज कर पाए, तो क्वेश्चन सब एक साथ लेंगे, बाद में, अच्छा, अभी एक मिनिट है, तो भाया कहा रहें कि 141 पेज को थोड़ा सा देंस है, हाँ, एक, अब कोई, पूछने से कोई बोल भी ने सकता है, एक मिनिट और है, तो एक मिनिट और कर लेंगे, यह टूवे नहीं है, यह तो रोक लेते हैं, एक मिनिट में क्या होगा, सारे क्वेशन को एक साथ कर लेंगे, जब भी एक ही साथ, बने सब होने के बाद एक साथ, यह कल, कल, क्वेशन के साथ शुरू करके फिर आगे बढ़ेंगे, अनकित भाई आम मदद कर रहे हैं, हट का समाधान जागरती के पहले कैसा हो, किसी ने पूछा है, हट का समाधान जागरती के पहले कैसा हो, तो वैसे पता होता तो बटा ही देता आपको पर ठीप compliant का द्रिष्टा बना पड़ेगा हट को कम करने के लिए हट की वी कई सेनिया हैं प्रसुत करते हैं हट अपने में बड़ा टॉपिक है क्योंकि बच्चों में जिसको हम हटवादीता बोलते हैं वो मन में आवेश है उससे बच्चा किसी हट में आ जाता है पर हट का शुद्रूप यह है कि हम अपने विचार को शेष्ट मान लेते हैं जैसे आप जो वेक्त कर हैं उसको मैं नहीं मानता हूं मैं अपने तर्क अपने कारण अपने बताने के विदी को ही सही मानता हूं और दूसरे के विदी को सही नहीं मानता हूं तो हट का यह मतलब बनता है कि विचार अपने ही विचलेशन में फस गया यह हट का मतलब है और इच्छा भी उसी के मैं भी देखेंगे तो प्रचिट को प्रचान लेता है तो चीट बृत्ति का दिष्टा बन जाएगा तो चित को दिखेगा कि यह हट कर रहा है तो उस अध़ितासे फिर हम ऐसे क्रमशा बत सकते हैं शुद्ध रूप से तो फिर कम से कम यह आत्मबोध यह जो तीसरा सिती लिखा है इसमें जाकर हट पूर्ण तया खतम हो जाएगा पूनीत कैपिटल लिखे हैं जीवन पुंच तातकालीन शरीर का त्याग होने के बाद कौन से पुंच के आकार में होता है क्यूंकि यह जीवन ने यह शरीर से पहले अनिक शरीर धारन किये होगा ऐसा प्रसावित हुआ है इसका सारा लुपा है कि उसी को तै करने दीजे आप और में नहीं तै कर सकते हैं बट कुल मिलाकर सुरूप और कुरूप यदि हम जीव अवस्था की बात कर रहे हैं क्योंकि आपने इस प्रश्ट नहीं किया कि जीव या ज्ञान अवस्था के लिए है जीव अवस्था में तो शुद्रूप में ये शुरूप और कुरूप के विजी से होता है एक मैंने ये भी बात सुनी है ये हाला कि नागराज जी से नहीं सुनी है क्योंकि मुझे ये भी स्पष्ट करना चाहिए कि मैं जो कह रहा हूँ उसका स्रोत क्या है नागराज जी से सुनी हुए बात नहीं है ये भी सुना कि जैसे ये कोई जीव किसी दूसरे जीव से भक्षित हो जाता है ना किसी जीव ने दूसरे जीव को खा लिया तो इसमें ये बन जाता ही कि अगले बार से वो बनेंगे तो वो भी काफी वो लगता है क्यूंकि बार-बार यह आके मुझे खा लेता अगले बार में यही बन जाओं तो मनुष्य में इसका उत्तर दूसरा है दो थोड़ा समय लगेगा तो उसको हम अभी रहने देते हैं तो यह जो शरीर वाले में है मनुष्य शरीर लेने के लिए भी शुरूप पुरूप एक यह बनता ही है परन्तु उसमें शुरूप पुरूप में यही बनेगा कि उसको किसी परिवार को चुड़ना पड़ेगा नमबर एक और दूसरे उसमें और दो कारण बताते हैं यह वाली बात मैंने नागराजी से सुनी है यह जो दूसरी वाली बात कि इसका आधार तीन होता है एक होता है आसकती किसी भी प्रकार का हो सकता है भोजन का पैसे का पद का धन का किसी भी प्रकार की जो आसकती है वो आसकती की पूर्ती उसकी जहां होगी वो उस परिवार में जाएगा एक ये आधार बनता है हमारे मनुष्य के सुरूप में नए शरीर आतरा लेने का दूसरा ये अपने बंदू-बंदूओं के शरीर में जाता है यहां पर एक प्रकार से व्यवहार के रूप में उसको चाहिए हम मोह करें मोह कहें या अटैश्मेंट कहें यह इसम मिलते हैं जो जहां पर उनका प्रयोजन पुरा होगा वहां पर वो शरीरात्रा को लेते हैं प्रयोजन का मतलब यहां पर जागरिती के लक्स के अर्थ में उसके आकलन करना और इसको हम पहले ही पेश नमर 138 में ही देखें कि अलग-अलग बौधी कवस्थाओं के अनुसार इसके मनुष्य के जागरती के सर है तो यह शरीरात्रा परारम करने से लेकर आगे तक जाता है परन्तु किसी शरीरात्रा में पैदा होने से हम बौधिक सर को कर पाए रिवर्स वो रिसकी है कौन-कौन से परिवार में पैदा होता है उससे उसका हम बौधिक सर का आकलन नही कर सकते उसमें वो तो क्योंकि 만श्य संस्कार वनिशेंगीए नहीं स्ञेंगीए नहीं एन तो उसमें जो भी संस्कार है व कि उसी का कमाया हुआ है और बाकि शरी लोने लिने एक बिन पर क्रिया इन दोनों को जोड़ना हमको दिक्कत देगा फिर वो वन्शावनिश्य जीवन का अध्यन हो जाएगा जो सही नहीं और कोई क्वेशन है आत्मबोद रहित संकल्प में श्पष्टता चाहिए बिहारी जी है नवलानी जी पाली से तो आत्मबोद रहित संकल्प में यह होता है कि चित जब गुद्धी का संकेत ग्रहन करने योग विकास को पाता है तो यह श्रवन मनन पूर्वक होता है मनन पूर्वक तुलन का विकास होता है उस तुलन के अनुसार चितरन होता है ठीक है और ऐसे करते करते किसी एक समय में उसको वास्तविक्ता का सक्षातकार होना शुरू हो जाता है उसको म वास्तविक्ता के को स्पष्ठ होते हैं तो उसको सभाव धर्म किये है, यहीं एक का यिवाइक के शंधर के बात करें और बचता है फिर के व vérपकवस्तु. तो ये जो स्वभाव धर्म का जो सक्षातकार होता है इसकी स्विक्रती होती है बुद्धी में ये क्रमशा बुद्धी में एक प्रकार से इखटा होता जाता है मैं ये भी स्पस्ट करूँ कि ये जो वाक्य है ये मैं भी स्परंड से बता रहूं मैं उसको देखके बता रहा हूँ, ऐसा नहीं, तो इसको दूसरे भाषा में काया है, बूंद बूंद मिलकर घड़ा बरना, काफी अच्छी एक सिमिली बोलते हैं, जो बूंद बूंद मिलकर घड़ा बरना, तो बूंद बूंद जो है, यह सक्षातकार है, जो भरा हुआ संकल्प है इसमें, क्या हुआ आतनमबोद रहित संकल्प में जो भी सक्सातकार पूरवक हम को स्पष्ट हुआ यो जो बुढ्धी में जो स्विकृति हुई उसके अनुसार जीने का निर्ने होता है और परावर्तन क्रिया में बुढ्धी का जिसका नाम संकल्प है इस ठिती का नाम निश्ठा दिया है इसको दूसरे जगा यह हम देखेंगे क्योंकि अनुभाव मुलक विदी से उसको हम संकल्प कहेंगे यहां पर जब संकल्प कह रहे हैं तो उस संकल्प क्रिया को इंगित कर रहे लेकर पठ है यह निश्ठा जैसे एक बार मतलब एक ही चितनी भी इंच्छाएं हैं यह एक तरफ हो जाएंगी क्योंकि यह जो पर्ष्ट हुआ यह चितके प्रत्यावरत्थन चितिक्रिया में स्प्रश्ट हुए और इसकी सी किटिक्रिया में होई तो बुद्धी को यह घ्यान हुआ कि ऐना कि मैं हमबनाशियों कि इसको पहले जीने की निने बनेगी, किसमें संकल्ट में, जो उसका परावर्तन क्रिया है, यह आत्मबोध रहित संकल्ट, तो इस बुद्धी को अभी क्या पता चला, कि मैं मरू हूं, मैं मर नहीं सकता, तो मैं यह यदि मर नहीं सकता, तो मेरा उद्देश, मेरा वेवहार, मेरी आवश् पर उसके किसी स्थिति में वो स्थिर्टा को पाता है अपनी जानकारी मतलब समझ की स्थिर्टा को पाएगा और उसके अनुरूप चित्रन और विचार तथा मंद के द्वारा व्यवहार को पाएगा इस शिति का नाम है आत्मवर्ःत संकल ये निश्ठा की सिति है निश्ठा का मतलब उससे भिन्द वो नहीं करेगा अभी यसे स्वधन प्रूपोर्श है Знаहेँ करना एक है ब अुद पर पीड़ा का विचार की नहीं आना उसका इच्छा ही नहीं होना वह और सुक्षम है उससे भिन इच्छा बनने की संभावना या तो नहीं होगी या होगी तो वो कर्रेक्शन मोड में चली जाएगी यह आत्म बोद रहित संकल आप उसको आगे भी हम देखेंगे 15 minutes और पांच मिनिट पुपता जी 15 minutes बोले पुनित capital in what shape it remains till such time of selection of a human body was my theory अच्छा so I'll answer in Hindi you asked in English it can वो उसी शेप में हो सकता है बिन शेप में भी हो सकता है तो वो जिस शेप में बना हुआ है उसमें हो ही सकता है परन्तु वो शरीर छोड़ते समय इडिपेंड करता है कि वो सुरूपर करूप माना की नहीं माना तो वो जिस भी शरीर को स्विकार लि अच्छा नहीं में भी होता है तो साइस तो बदलेगा ही और शेप भी बदलेगा तो उसका पुझाकर वैसे ही रहता है और मनुष्य में भी ऐसे ही मनुष्य में जीवन क्यूंकि शरीर के साथ तदाकार है यह भी बात मैं नाग्राजी सो पूछा था इसलिए आपको बोल स पूछा गया है कि बाल क्या कृती आ जाता है दुपट्टा तक आ से इक्वल या कम अधिक विक्सित को सधी तो, मुझे नहीं लगता है कि कुछ मिल के बात कर तब होगा पर देखते समय वो पूर्न मुनिश्य के उसके रूप में देखता है उसमें ये भी बात हुई कि बात करते समय मनें वो होता है आमने सामने खड़े होके रहने जैसे भी बात रहती है उसमें तो मैं यहां तक पूछा जैसे मैं सवाचे फुट क हों तो फुझा का शरी छोड़ने के बाद भी सावा शे फुट का षिराए गा उतर आया हां कभ तक रहे गा नहीं शरी रत्रा लेने तक साव शे फुट का बच्चा TO complicated तो होता नहीं सवे सरेट सोटा पड़ेगा तो लगाव आसकती तो लगाव ही आसकती है क्या हाँ मने लगाव अभी लगाव एक दर्शनिक शब्द नहीं है यह ना दर्शन में कभी भी कहीं भी लगाव शब्द का प्रयोग नहीं किया है मन में जो आसकती है इसको छे प्रकार से बताया है मोह लोब काम ये तीन जो है राग मुलक है और जो आसकती है दूसरे विजी से भी जो आसकती है द्वेश भी एक आसकती ही है यह ना एक प्रकार से मद मात सर्य और क्रोध ठीक है तो मोह को यह दिदेखेंगे दूसरे के मन के साथ जो लगाव हो जाता है ये एक आसकती है ये ये लगाव केवल मन तक सी मित नहीं रहता है ये वहां से चित्य तक जाता है क्योंकि इसकी स्मरण चित्य में बनी रहती है महीं से वापस फायर होगा यदि वो बार-बार यदि रिपीट होता है तो वो चित्य तक जाएगा यही लगाव परंतु स्वरूप के साथ भी लगाव होई जाता है इसलिए हम आईने के सामने खड़े रहते हैं पांदस मिनिट पंदरा मिनिट वो क्योंकि अपने आपको शरीर मानने से अपने ही शरीर के प्रती हम आसकत हो जाते हैं वैसे ही धन के प्रती आसकती अपने गाड़ी के प्रती आ सकती हो जाना. तो रोड में जाते समय गाड़ी को यदी किसी ने ठोकर मार दिया, ऐसा लगता है कि किसी ने यही मार दिया. या या वड़ी आसा कम्पीटर मेरे सामने ही गृकर चूट गया ऐसा तो लगता है कि मेरा ही कोई भाग तूट गया, ये भी एक आ सकती है, तो येदी आना सक्त, येदी कोई स्थिती है, वो कब हम पाएंगे उसके लिए जो जागरती के जो बात हुई, मन वृति, चित बुद्धी तथा आत्मा के परस्पर नियंतरंड से, जिसको जागरती कह रहे हैं, इसी से ह होगा, आवेश को ट्रांस्वर्मेंशन कैसे करें, को एक्जिस्टेंस पूछ रहे हैं, उसके लिए अध्यान विधी है, श्रवन मनन प्रक्रिया है, उसके लिए शास्रध्यन है, तो भाशा के रूप मेरी देखेंगे, तो शास्रध्यन तथा व्यभार अभ्यास, और मतलब वो परिभाशा समिता में दिया है, भाशा के रूप में चुर्त इतना ही है, तो चीनों अभ्यास करना पड़ेगा, बाकी वो अपने में लंबी एक कहानी है, तो उसको हम रहने देते हैं, कोई बोलड़ा है धन्यवार, राकेश भाया जी, मेरा नाम स्रीराम है, तो लाव ही गया, आसक, तो थैंक्स अलोड हो गया, ठीक है, अनुभाव से पहले, अनुभाव से पहले फालगुनी दीदी है, यह तो question आते ही रहे हैं, हम और equation लेके बंद कर दे, they are still coming, अनुभाव से पहले चित-वृत्ती का और वृत्ती-मन का द्रिष्टा हो सकता है, क्या हम बोलते हैं, उसको पता ही नहीं हो क्या कर रहा है, ठीक है ना, जैसे एक बच्चा दूसरे बच्च को चिढाता है, ठीक है, और हम उसको बोलते हैं, मत चिढा उ, उसको पता ही नहीं छिलता ह। बड़ों में भी होता है, एक आदमी जुट बोलता है, उसको पता ही नहीं रहता कि मैं जुट बोलना हूँ, कई बार सामने वाले को पता चलता ही कि ऐसा जुट बोलता है, उसके बाद भी वो बोलते रहता है, तो ये उसको नहीं पता चलता है, उसको नहीं पता चलता है, उस तो दिश्टा बनना अपने में चीज है एक बड़ी भाशा है अभी भी वृत्ती मन को देखता ही है जैसे मैं आपके साथ बात करता हूं बात कर रहा हूं या आप विवहार करते हैं आप कुछ खाते हैं कुछ भी आप लेकर फालगुनी दिरी को कह रहा हूं तो आप कुछ भी जैसे बोजन का सेवन किये को या स्वादन अपिक्षा बनी उसके अनुरूप आपने कुछ चहन किया उसका जो मुल्यंकन है ये वृत्ती करेगा तो वृत्ती अभी भी मन को मुल्यंकित करी रहा है और चित वृत्ती को करी रहा है किसमें फरक्या हुआ उस इसे में अपने विचार में ही तदाकर हो गया तो चित वृत्ति का मुल्यांकन करी नहीं रहा है ठीक है ना तो यह बिलकुल संभव है यह होता ही है इस तॉर 47 । यह बिल्य्ट विश्याओ श्रावन मनन निदियासन वर श्रावन मननन निदियासन वर शुर्ण का वबसाइट है उसमें लगबग सौगंटे के कुछ audio है उसमें कई लोगों ने नागराजी से इस इंट्रस्टों को अलग-अलग विदियों से पूछा है अध्यन की विदी से ही होगा एक दिन में किसी को हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है यूज्यली काफी टाइम लगता है कई लोग को जल्दी भी कर लेते हैं काफ से कम हमको पता चले कि यह आ सकती है जीवन बाबु सिंग नायक जी है जीवन को यहाँ पता चले कि दूसरा शरी लेने का कोई जरूरत नहीं है तो जीवन अस्तित्व कहां क्यों कैसे रहेगा लेने का कोई जरूरत नहीं है तो जीवन उसी उसी जगह में रहेगा इसकी दो जागरिती के पहले हमको इस अवस्ता में समाधी की सिती को भी वो करना पड़ेगा कि इसको स्वान्त सुखता है जिसके बाद जीने की कोई इच्छा या शरीर को बना के रखने की कोई खास प्रयोजन उस जीवन को नहीं दिखता तो वो बने ही रहते हैं यही हम जागरिती के बात करेंगे पूर्ण जागरिती की पूर्ण जागरिती का मतलब आत्मा का प्रत्यावर्तन होके आत्मा में अनुभो हो जाना तो इनकी यह आपको कर्म दर्शन में मिलेगा फर्स्ट चैप्टर में उसमें लिखा है कि इस प्रार के जो पूर्ण जागरित जो इकाईया है वो अनन्त ब्रह्मांडों में विचरन शम्ता को रखते हैं वो या तो इस धर्ती के सतपर हो सकते हैं इस धर्ती के वतावरण में इस ब्रह्मांड में या अनन्त ब्रह्मांडों में विचरन शम्ता को रखते हैं यह लिखा है और उससे कम में दी देखेंगे तो एक ही ब्रह् तो आपसे आप बोल रहें कि आप लोग टेलीग्राम में डाल देंगे तो कल लिखी तुरुप में इसमें नहीं रहेगा तो जहां तक वसक्षिण हुई यह लास था लास था बाबु सिंग नायग जी का उसके बाद रेखा अधव जी पुरा बाबु कुछ लोग हैं जिनके questions अड्रेस नहीं हुए हम लोग नहीं देख पाए आप कृपया उसको telegram group में WhatsApp group में राकेश गुप्ता जी को भेज दिएगा वह हमको मिल जाएगा और सब्सक्राइब करें तो जीवन जब यह वस्था में होता है उसका एक बात करी चुके हैं कि यह जाकृत होता है वन्शान विशंगेता के बारे में भी बात किया कुल मिलाकर जो ध्याम देने का बिंदू इसमें यह है कि बुद्धी विक्सित है जीववस्था में इसको आप इसके पहले शायद दूसरे अध्याय में जब बात हुई तो कोश गठन के बारे में भी शायद बात किये कि तो विज्ञान में कोश, जो है यह जीववस्था में अविक्सित है इसलिए बुद्धी का कोई रोल नहीं है जीववस्था में मन मातर से क्रियाशिल है एवल वह जीव जो मनुष्य के संपर्क में आते हैं, उन में चित में आन्शिक कुछ क्रियाशिल्दा दिखती है, ये वृत्ती में आन्शिक क्रियाशिल्दा दिखती है, और ये भी एक स्पीशी या एक प्रजाती से एक जाती या एक प्रजाती से दूसर प्रजाती में भी हमको ये दिखत है तो यह इसे लिए भी यहां पर हमारे मेरे तुप यह वी सिम तो इसे विए फिर्स वंजियर वेट फॉर अमस्ते को यह थी ओन्लाइन है तो उसमें टाइप कीजिया हमको भी परादा चलेगा कोई नहीं अभी तो कि नहीं थी था नहीं है कि वो जो मानवार देशन पीछे लिए उसमें उसका मिररी में जाता है एंबिलेंग जाता हुए वोल्टा लिखना पड़ेगा नमस्ते अभी एक ही वेखती है शैदो एक मिनिट हम रूप जाते हैं उसके बाद हम लोग 932 तक प्रतिक्षा करेंगे नमस्ते सभी को नमस्ते और एक मिनिट प्रतिक्षा करेंगे ऐसे तैह हुआ है नमस्ते तो यह 932 हो गया तो हम लोग प्रारम करते हैं सभी को नमस्ते आज मानवववार दर्शन अध्याए 17 का हम लोग दूसरी बैठक कर रहे हैं तो कल एक दो लोगों के कुछ प्रशना आये थे तो मुझे ऐसे लगा कि प्रशनों से शुरू करने के जगह हम आप दूसरी बैठ इस जो प्रशन की जो सिल्सिला है इसको हम लोग आखरी में ही ले लेते हैं ताकि सारे प्रशनों को हम इखका कर लेंगे मुझे मानना पड़ेगा यह आप लोगों को भी सिका रहे हैं कि आपकी उत्तर इसमें आती नहीं ठीक है नमस्त्य सभी को तो हम लोग पेज नमबर 14 पॉटीवन तद पहुंचे थे अ जो बहुत सारे लोग हरी हर कह रहें तो आप लोगों को भी हरी हर का ताथ पर यह ही है स्थिती और गती और इस अध्याय में देखें तो जीवन क्रिया के स्थिती तता गती कही विशुद्ध विशलेश्चन है इसमें भ्रमिच सिती अध पूर्ण जागरत में जीवन की क्रियाओं में स्थिती और गती में आपस में जो भी कारे होता है यह किस विधी से होता है इसको पूजय नागराजी ने इसमें बताया है इसमें एक ही प्रश्ण नहीं था एक कमेंट था मुझे लगता है उसको हम कमेंट आया है तो उस कमें तो मेरी हिंदी की भी अंडरस्टैंडिंग लिमिटेड है तो मैं व्यक्ति निष्ट का मीनिंग ऑनलाइन देखा भी तो उसे पता चला की सब्जेक्टिव मतलब एक्ति केंद्रित बाचीत हो जाती है इनको उधर बैठना पड़ेगा साइड में तो व्यक्ति निष्ट का मतलब सब्जेक्टिव है और जो लिखी हुई पुस्तक है वो अपने में रहसे मुक्ति का स्वरूप है ही जो लिखा गया है वो अपने में एक आप्त वाक्य है है ना हम इसको मान कर ही या इसको स्विकार करके ही इस पुस्तक के अध्यन में लगे हैं कि जो भी लिखा है इस पुस्तक में यह आप्त वाक्य है मतलब यह सही है यह आप तो पुरुष द्वारा रचित वाक्य है मेरे जैसे कोई व्यक्ति जो अभी आप तो पुरुष नहीं है यह ना मैं तो अभी आप तता क्या है इसको सोचता हूँ, यह तो पहले ही आपको स्कुष्ट कर दिया, आप तता की पूरो भूमी है आउधारना, आउधारना की पूरो भूमी है सक्षातकार, तो आप तता भी नहीं, मैं तो अभी सक्षातकार को सोच रहा हूँ, उसके बाद आउधारना को सोचने का बात, उसके हमारी बात्चीत यह केवल अध्यन के क्रम में एक विचार विमर्ष के रूप में ही हमको स्विकारना पड़ेगा यह एक बहुत में तुपून बात है क्यूंकि जो भी रेकॉर्ड बनता है चाहे लिखित या ओडियो या वीडियो यह काफी लंबे समय तक मानव के लाइब्र बीस के अनुसार मेरी जो स्थिति है मेरी जो भी माननता है इसकी एक संप्रेश्णा है मैंने यह स्विकारा है कि यह जो भी क्रम शुरू है अभी राकेश भाई ने इसका इनिशेटिव लिया अनेक लोग जो अध्यन में रत हैं और हम लोग पुस्तकों को पढ़ाते भी है समझाते हैं नहीं समझाते मुझे नहीं पता पढ़ाते तो हैं तो पढ़ाने के क्रम में हमको जो लगता है उसको हम विचार विमर्च के लिए रख रहे हैं तो यह discussion के लिए है इसको हमको ऐसा सुखारना पड़ेगा और यह खुली बात है क्यूंकि यह जो मुद्दे है इ इसको मुझे सोश्चे सोश्चे दस्वर्ष हो गए है तो ऐसा नहीं कि आधी के दिन उसकी अंतिम बात पूरी आ गई तो वो कमेंट को हमने इस विदिस अड्रेस कर दिया वो कमेंट वैलिड है उसको मैं स्विक्रिति के साथ ही यह प्रस्चुति है यह ना कि यह नवस्था में बुद्धी की ती नवस्थाओं के बारे में नागरा जी ने इसमें लिखा है प्रथम को लिखा है अल्प विक्सित अर्थावत अल्प जागरित दूसरे को लिखा है आर्ज जागरित तीसरे को लिखा है जागरित तथा पूर्ण जागरित यह हमारे लिए क काफी हम लोग भी जब इसको पहले एक दो चार बार पढ़े मैं लगबग साथ आठ बार इस कुस्वा को पढ़ा हूं आज तक वह सकता दस बार भी हो चुका हो तो पहले करम में इस वाक्य पर ध्यान नहीं जाता है कि यह ज्यान अवस्था में बुद्धी की ती है यह बुद्धी तीन अवस्थाओं में पाई जा रही है अल्पविक्षित अर्ध विक्षित तथा पूर्ण विक्षित यह विक्षित एवं पूर्ण विक्षित तो बुद्धी के इस अवस्था के अनुरूप चित्त की कोई अवस्था मिलेगी रित्ती की कोई मिलेगी इसलिए जीवन शंपूर्ण के ती नवस्थाओं की बात इसमें है ठीक है तो यह जो सब्जेक्टिव या वेक्टिनिष्ट बात है इसको हम आगे बढ़ाते हैं तो हम तीनों बिंदू उम पर एक मुटी बात कल मैंने रख दिया था अब हम अगले बिंदू पर आते हैं केवल वृत्ति ये तीसे नंबर बिंदू के नीचे है केवल वृत्ति और मन के संयोग की स्थिति में मानव जीवर में निद्रा अत्वा स्वपन का कारी संपादित हो तो स्वपतमस्ता में यदि वैसे देखेंगे तो केवल मन और वृत्ति का योगडान है इसका मतलब चित में कोई जो इच्छा होती है यह ना बहार कुछ करने का परावर्थित करने का युसको संसार के साथ हम व्यापार भी कह सकते हैं व्योपार इंद्रे व्यापार इत् करने की इच्छा नहीं है तो यह जो बात है यह मूँ से प्रवेक्त नहीं होगा यह हमारे अंदर ही विचार बनके रह जाएगा इसको हम कई बार लोगों के साथ बात्शीत करते समय भी देख सकते हैं सामने वाला कुछ बोलता रहता है हमारे में कोई विचार आता है और च यह जो वाक्य है यह जो लिखा है इसमें फिर लिखते हैं आत्मबोध परियंत मानंक के द्वारा जागरित स्वपन एवं सुशुप्ति सुशुप्ति का मतलब निद्रा अवस्था में काई कवार्चिक तथा मानसिक साधनों से संपन होने वाले समस्तक्रिया कलाप के मूल में अहंकार ही है यहां रोकते हैं एक मिनिट एक मोमेंट के लिए आत्मबोध परियंत आत्मबोध इसके पूरों में कल हमने देखा था आत्मबोध का मतलब बुध्धी आत्मा का बोध करता है इसका नाम है स्वस्वरूप बोध इसके पूरों में बुझ्जी में जो ने की क्रिया इसको बोध का है तो उसमें से जो सत्य बोध है उसको आत्म बोध कह रहे हैं तो बुद्धी में दो प्रकार की बोध है दो प्रकार के बोध का मतलब बुद्धी के बोध के दो आवस्था हैं हम देख सकते हैं एक में पर स्वरूफ बोध दूसरे में स्वरूफ जो स्वरुप बोध है उसका नाम है आत्मोबोध मतलब buddhी को आत्मा की जानकारी मिली क्या जानकारी मिली वुद्धी को पता चला कि हमारे बी एक पिता जी हम इसका नाम है आत्मबोध परियंद मानव के द्वारा जागरित यहां पर जागरित यह बहुत धीक जागरती के बात नहीं हो रही है शरीर के साथ जो उते बैटते एक भूमता हुआ जो मनुश्य हमको दिखता है यह जागरती का ताथ पर है स्वपन जो जो ड्रीम स्टेट भी कहते हैं जिसमें हम सो रहे होते हैं परन्तु गहरी नीन में नहीं है निद्रा में नहीं है और गहरी नीन का मतलब सुशिप्ती सुशिप्ती में समान्य रूप में अल्पविक्सित मानों में स्वयम के होने का बोध नहीं रहता इन सारों में काईक वाचिक तथा मानसिक तो काईक और वाचिक यदि हम देखेंगे तो यह स्वपन और सुशिप्ती अवस्था में नहीं मिलेगा ज्यागिरुट में मिलेगा मानसिक प्रक्रिया यह मैं मैने वस्था में मिलेगा यह जो शुशुप्त अवस्था है इस में मानसिक साधन भी होता है और नहीं होता इस पर प्रस्टचिन कarda कुए कलपना कोई विचार रहने का हमको स्मरण कोई बोद नहीं रहता है, उटने के बाद, इन सब के मूल में कौन देजिकरी आ पाई जा रही है? अहंकार, यह आहंकार वस्तु किया है? इसको आगे बताया है, अशिप्षुप इस अहंकार के होते, अग्ला वाक्य अहंकार के होते, यह जो उसको ऐसा पढ़ना चाहिए हमको अगला बिंदू आत्म बोध रहित बुद्धी की आहंकार संग्या अब बता रहे हैं आ आत्म बोध रहित बुद्धी, तो इसके पहले जो तीन सितियां थी बुद्धी के, उसमें से नमबर एक और नमबर दो सिति, दोनों ही आहंकार, उसम भी शुद्रूप में देखेंगे, तो दूसरे नमबर की जो चितिए है, इसको आहंकार कहा दे है, क्योंकि आगे आएगा, तो उसको हम आगे देखेंगे, आगे मतलब इसी चाप्टर में आएगा, आत्मअ बोध होने तक आहंकार का अभव नहीं है, इसका मतलब आहंकार रह संग्या से मन्द में आसक्ती और आवेश संग्या से जाना जाता है एक तो अभी हम बोल साल के बहशा मिं जो अंकार शप्त का प्रयोक करते हैंजा संवारी घ्न पिरूर में अलग अलग येकैं तो इसके मूल में यती कारण देखेंगे तो गुद्धी के नहीं जागरत होना हेँ तो यह जो चित में अभिमान हो रहा है यह दी देखेंगे आसाक्यकलपना है या तो gifts Tio तो ये चित में क्यों है क्योंकि अभी चित गुद्धी के अनुरूप नहीं हुआ है इसका मतब यथार्थ के स्वरूप में चित हुआ नहीं है सम्मध्यस नहीं हुआ चित तो चित दब तक सम्मध्यस नहीं होता है तब तक उसमें अभिमान बने रहने की बुंजाईश है क् चित्त को मुल्यांकन करने की कोई वस्तू ही नहीं इस सिती में इसलिए इस समय में चित्त में अभिमान देता है वैसे कल थोड़ी बात रखे थे हट के बारे में कि हट जब है हट होने के सिती में ये वृत्ती में हट है तो वृत्ती में जो हट है इसको मुल्यांकन करने की को और दूसरे भाशा में एक बार एक स्मरान आता है इस जह पर नागराजी के साथ चर्चा कि यह हम हम मतलब सामान्य रूप से वो कहें मैं किसी वेक्ति को नहीं कह रहा हूँ अभी हम मानव जो है शित्रन को समझ आवधार ना मान लेता है यह अपने में बहुत बड़ी वाक्य है तो वह वाक्य इस जगे से जुड़ता है इस चैप्टर में शायद आगे आता भी है यह और अभी मान और हट चाहे तो उस समय हम उस पर और थोड़ी सी बाद कर लेंगे पर यह अनुबूति के बाद इसी आंकार यह तो हो गया नेक्स्ट बुलेट है आवेश इवं आसकती मानव के जीवन को सफल बनाने में सरवता असमर्थ है इसलिए आवेश इवं आसकती के उन्मूलन के लिए अध्यन प्रयो सफलता है तो जागरिति के विपरीत दिशा का मतलब है आसकती एवं भोग और यह मन के दबाव के वज़े से होता है कल जब साड़े-चार क्रिया के बारे में हम बात किया ही बोलूंगा के वल मैं ही बात कर रहा हूं भाशा है वो तो कल हम जब बात किये थे तो उसमें हम य विपर विप्ति के दवाच जेट पर होता है यह आवरू चिक आश्रय में चित का न है ही मन और वृत्ति वृत्ति और चित्त और गुद्धी के बीच सवी पर रित्ता है यही बहुत धीक रहस्य है लिए बहुत बढ़ी आ लाइन है यह बहुत धीक रहस्य यह दूसरे भाषा में intellectual secrecy क्या मतलब है हम अपने आपको ही नहीं जान पाते हैं कौन किस से रहस्य है कौन किस को नहीं जानता है यही हम देखेंगे तो मन वृत्ति को नहीं जान पा रहा है वृत्ति चित्त को नहीं जान पा रहा है चित्त बुद्धी को नहीं जान पा रहा है तता हम बुद्धी आत्मा को नहीं जान पा रहा ये क्रमशा मन स्थूल उससे ज्यादा सुक्ष्म वृत्ति की जानकारी तो वृत्ति की जानकारी ज्यादा सुक्ष्म होते हुए ज्यादा दिखता है वृत्ति को क्योंकि मन से जो व्यवार हुआ जो आस्वाधन हुआ उसका मुल्यांकन वृत्ति कर पाता है एक जगा हम इस कुल्छ मिलाकर रह से है बेसिक कारण हमको समझ में आता है जो हम यह भी है जैसे व्यापक वस्तु है होते हुए दिखता नहीं है जीवन और शरीर के सहस्तेतों के रूप में होते हुए दिखता नहीं नहीं दिखने का ताथ पर यही बनेगा कि जहां से देखना चाहिए वहां से देख नहीं पा रहा हूं इसलिए दिख नहीं रहा है तो जह व्यवहार बार-बार क्यों कर रहे हैं, यह हमीं को पता नहीं चलता, यह एक रहस्य है, या हमारे व्यवहार से दुसरा आदमी पीडित हो रहा है, उसको लगता है कि हमारे व्यवहार ठीक नहीं है, यह भी एक रहस्य सा लगता है कि हम ठीक ही व्यवहार कर रहे हैं, वो सामने वृत्ति को स्विकार नहीं पा रहा है, वृत्ति उस मन का मुल्यांकर नहीं कर पा रहा है, मतलब दूसरे भाशा में मैं अपने ही व्यवार का मुल्यांकर नहीं कर पा रहा हूँ, यहां पर मैं संग्या का मतलब जीवन ही नहीं कर पा रहा है, इन सारे क्रियाओं की जो व्रित्ति का या वृत्ति मन का या बुद्धी चित्त का मुल्यांकर नहीं कर पार है यह रहसे हैं तो इस अनुबूति का अतात पर यहीं बनता है अगला जो थोड़ा सा कैमरा थीक हो गया थोड़ा करने से आगे चले जाता है यह ठीक इसके नीचे एक विश्लेशन उप्रोप सविप्रीत्ता यह ना मन वित्ति के अनुसार वित्ति चित्ति के अनुसार जो नहीं हो पारा है को समाप्त करने तता बौर्धिक रहस्यता अथ्वा अहंकार का उन्मूलन करने के लिए निश्चित प्रक्रिया कैसे करना है अभी लेकर बताएंगे इस निश्चित प्रक्रिया के अनुसार अभ्यास एवं व्यवार से ही बौर्धिक रहस्यता का उन्मूलन होता है ऐसी प्रक्रिया दो प्रकार से गण्या है तो उपर जो भी सर्वित्ता है यह दुख का कारण तथा रहस्य, तथा दुख और श्रम, दुख, अशान्ती, अस्वंतोश, आतंक, जितने भी समस्या हैं धर्ती पर, मानव में, मानव के द्वारा, मानव कृत, ये सारों का कारण ये उपर में जो एक बिंदु दिया है, इतना ही, इसकी सर्वी प्रितिता है, ठीक है, इसको य पर बातचीत की, कल हमने उस पर थोड़ी सी बात किये थी, कि संसार दुख स्वरूप है, इसलिए मुझे संसार से मुक्त होना है, या संसार में जितनी भी क्रिया कलाप है, ये भी दुख स्वरूप है, इसलिए इससे मुक्त होना है, यहां पर ये नहीं कहा जा रहा है, एक टो कारण बताएं, इनकी सर्विपृत्ता, तो इनकी सर्ष्व मुक्ता कैसे बन जाएं, तो इनका सर्ष्व मुक्ता ही सुख, शान्ती, संतोष और आनन्द कहलाएगा, ये कैसे होगा, इसको आगे बताएं, इसके लिए निश्चित प्रक्रिया है, तो ये भी एक बहुत, मै पहुंच पाए ना गरा जी के आडियो या समादो में कई बार वो कह चुके हैं कि समाधी के लिए जो साधना होता है या निश्चित प्रक्रिया है आप लोग भी उसको सुने होंगे या देखे होंगे कि समाध्धी कैसा होगा दूसरे विक्ति को निश्चित विदी से हम नहीं बता सकते हैं, उनके अनुसार, उनका सत्यापन यह है, कि के न हम उसको मैंने इस्वरें ही कर सकते हैं, तो यह दो प्रकार से गढ़ने हैं, यह पहले को लिखा है अनुसंधान, दूसरे को लिखा है अनुसरन, अनुकरन, तता अध्यन, तो प्रथम में हम अनुसंधान को लेंगे, एक अनुसंधान, एक अनुसंधान का मतलब है, अनुसंधान विदी, अनुसंधान का तात्पर है, अभी तक परंपरा में जो उपलब नहीं था, जिसकी जानकारी उपलब नहीं है, उसको र इसमें जो लिखा है अनुसंदान के नीचे इसको देखके ऐसा लगा मुझे और उसी को आपको बताऊंगा भी कि जो वेक्ति लिख रहे हैं यह पानी में तैरते हुए हमने बैक स्टोक कैसे मारा इसको बता रहे हैं और जो बोलने वाला आदमी है मैं हूँ अभी तेक पानी देखा ही नहीं तो उस बैक स्टोक के उपर वर्णन करना ये टिपनी करना काफी कठीन कारिया है यह ना कुछ प्रांच संकट्या सभी लागा परन्तु क्योंकि इस चैप्टर को मैंने खुदी स्विकार लिया इसको हम विश्लेशन करने का प्रैत न करेंगे तो यह जो मैंने अभी तक जो सोचा उसका आपके सामने रखता हूं आपने क्या सोचा आप उसमें रख सकते हैं या आप सहम रहते हैं इसको हम तो हम जॉइंटली इस चर्चा को करें कर रहे हैं ऐसा स्विकार के इसको हम आगे बढ़ाएंगे एक अनुसंधान जो अविश्कार आत्म कनभूती है उसका साधक पूरा अध्यन करता है पूरे अध्यन से ताक पर है क्रिया का आरंदिक सिती अर्थात रास की अंतिम सिती और विकास्व जागरिती तक अध्यन करना है यह अविश्कार कर रहे हैं यह ना यह नागराज जी आप सभी ने विकल्प नामक पुस्तिक पढ़ाई होगा कि नाग्राज जी धारणा ध्यानपूरवक्त समाधी के सिती में पहुंचे आगमतंत्र शाक्त आगमतंत्र उपासनविदी से समाधी में उनको अपने जिग्यासा प्रश्न बोलते हैं वो है तो जिग्यासा जिग्यासा के सेनी का था जिग्यासा का उतर नही समाधी के सिती में गए उसके बाद ध्यान में आये तो समाधी से ध्यान में आने का मतलब समाधी के बाद ध्यान में उन्होंने अपने जी ग्यासव को रखा उसके बाद धारणापूरक उसको खोला जीवन में चित्र में वित्ती में उसमें क्या हुआ उसको अभी नीचे बत परिणाम कितना भी सुक्ष्म क्यों नहों अंतो तो गतवा क्रिया ही है कि क्या मतलब हुआ इसका यह जो समाधी के बाद ध्यान पूर्वक जो धारना हुआ आप लोग किसी एक समाध शायद समाध एक में कहीं आया है पड़े भी होंगे कि जब सयम किया तो उन्होंने कहा कि संपून धर्ती हमारे सामने प्रकट होना शुरू हुआ तो उसमें परमानुत कैसे कारिक कर रहा है इसको हमने देखा ऐसे बताया उन्होंने इसलिए उसमें लिखा है ऐसे तो यह देखने वाली जो इकाई है यह जीवनी जीवन के ही किसी क्रिया में यह दिख रहा है या चित्त होगा या बुद्धी होगा कि यह समाधी मूलक दिख रहा है तो इसमें क्या दिख रहा है अंतिम से अंतिम हरास जो भी हो सकता है परमानुत से भी सुक जड़ क्रिया जो है, प्रकृती में जड़ है, जो क्रिया है, ऐसा नहीं है कि ये खतम हो जाएगा, प्रतम ग्यान ये हुआ, ठीक, अब इससे यह भी स्पष्ट होता है कि समस्त क्रिया है, महावकाश में ओत प्रोथ है, यह महावकाश शून अर्थात व्यापक पस्तू ही है ये महावकाश के होने की जानकारी समाधी के सिती में प्राप्त है, ऐसे हम लोग सुने हैं, नागराजी से, उन्होंने एक बार समाधी का वर्नन ऐसे किया, जैसे गहरे पानी में डूपकी लगाते हैं, डूपकी लगाके, आखे खुल कर उपर सुरच को जैसे देखने से ज मरन करें, तो हम ये जोड सकते हैं, और मैं फिर दोराता हूँ, ये हमारा विचार विमर्ष, अभी हमारा शोध चल दा है, ये लिखे हुए वाकिया का शोध, महावकाश में ओध प्रोथ है, तो गो जो वस्तु, ये जो भरा हुआ वस्तु समाधी के सिती में दिखा, और अ है, क्रिया का ध्यन हुआ, और क्रिया नाशने होता, ये पता चला, ये उसमें ओध प्रोथ है, ये पता चल दा है, ये ना, डुबा है, ओध प्रोथ शब्द में उन्होंने ओध प्रोथ लिखा है, यहां पर, जो संप्रिक्तिता का परिभाशा हम पढ़ते हैं, भीगा, घ ग Towar इस शूनsalबriages लगारी की सरवत्र समान अवस्थृत लगारन है कि क्रीया की लिए समान रूप से प्रेरना संपन रहने के लिए सब्ता उपलब देखिए इस शून्य ये जो क्रिया शून्य मतलब व्यापकुस्तू जो क्रिया शून्य है क्यूंकि पहले क्रिया को देखे है तो ये क्रिया शून्य हुआ इस शून्य की सर्वत्र समान अवस्थिती तो शून्य हर जगए एकी समान है ये भी ग्यान हुआ नमबर एक कि एक मात्र कारण है कि समस्ति काईयों की क्रिया के लिए समान रूप में प्रेरना संपन है ना ये जो सरवत्तर एक समान शून्य है ये ही कारण है कि इसमें जो क्रियाएं है ये उनके क्रियाशीलता के लिए सत्ता के रूप में है ये भी ज्ञान हो रहा है था ऐसे समाधी तप्त सादक देखे समाधी से तपा हुआ सादक ये समाधी के बात करने हैं इसलिए समाधी तप्त संग्या दिया है ऐसा मेरा सोचना है आप क्या सोचते हैं, आप उसमें लिखेंगे, ये तो बात हो गई पहले ही, ऐसे समाधी तब्त सादक में ग्यान, विज्ञान, विवेक सफल होता है, तो ये समाधी तब्त होके इतना देखने के बाद ग्यान, विज्ञान और विवेक सफल होगा, ये होता है, ये लिखें, जिसने संपूर नहरास विकास को देखा, नहरास जो पहले वाक्य में लिखा था, जितना भी सुक्ष्म हो सकता है, क्रियाई भी हो सकता है, और विकास, विकास को देखा, विकास क्या है, आगे देखेंगे, इसमें विकास में, विकास क्रम भी जुड़ा है, ये हमको स्विका करना चाहिए विकास क्राम का मतलब परमाणूं की जो पूरी कतार है भूके और अजीरन परमाणू यह कुछ शायद जीवन निद्या परिचे में भी कुछ आया है बहुत अच्छे से यह 1997 में 97 में यह एक आउरी में शायद एक बाबाजी का उद्बोधन था उसी को लिफिब स्वाध किया है जीवन निद्याइक परिचे है चंकुन ह्रास को देखा है स्वयायम को देखा है और अपने को सतत विकास शीष्ट है से किसी विकास आन्चमें पाया देखिए पूरे विकास करम और विकास के franchement के के दिश्टा है यह सादक साथ मिश्ध्ध Sverige हुए Pakistan शने ह यही उसके क्रियाशीलता का कारण यह भी देखा है और मैं इसके किस्ती विकाशंच या जागरिती करम में किसी जगह पर मैं खड़ा हूँ इसको भी देख पा रहे हैं पूरी जो एविल्यूशन है प्रकृति की अस्तित्यों की इसको यहां पर देख पा रहे हैं अब साधक कि यहां से विकास की और अध्यान करता है इतना देखने के बाद कि अस्तित्यों की अत्हस्तिति कैसी है उसमें क्या क्रियाएं हो रही है उसमें मैं कहां खड़ा हूँ कहां तक पहुंच गया ये दिग गया इसका दर्शन कर रहा है कौन समाधी के बाद सायम करता हुआ जिस व्यापक्ता में अनुभूति योग्य शम्ता योग्यता और पातरता का उपारजन ही एक मात्र पुरम पूरुशार्थ तो व्यापक वस्तु है यह भी पता चला अब साधक को यह पता चलता है कैसे अध्यन पूर्वक निरने माता है कि विकास मतलब जागरिती परमानू में जो विकास है उसमें जो चर्मोत कर्ष है जिस व्यापक्ता में सभी क्रियाएं सभी समूचित क्रियाएं अनवरत का मतलब बिना रुके continuously क्रियाशील हैं उसी व्यापक सत्ता में अनुभूती योग्यशंता योग्यता पातरता का उपारजन ही एक मात्र परम पुरिशात ठीक है ना इसी से आगे जाके वो व्यापक लिखते हैं भोतिक वाद में पूर्णता में गर्विट प्रकृति यह ना पूर्णता के ओर उन्मुख है तो यह जो प्रकृति जो व्यापक वस्तु में है उसी में अनुभव करने के लिए ही है वो ग्यान का बिंदु यह है यहां से वो वाक्य निकला है संयम पूर्वक उनको यह समझ में आ रहा है क्या कि इसमें अभी अनुभव करना ही हमारा उद्देश बन गया ठीक है यहां तक किस बिंदु में यही पॉस करेंगे यहां तक ही पूरी प्रक्रिया है यह साधक में आवधारना सापित होने की सिती है समाधी के बाद संयम पूर्वक ध्यान से धारना पूर्वक यह सारा साक्षातकार होके पुर्वधी में आवधारना की रूप में स्तापित हो रहा है तो यह हम मान सकते हैं इस जगे पर कि यह सारा बोध हो रहा है साधक को सादक यह भी अनुभव करता है कि यह मात्र उसका अथ्वा एक सादक का लक्ष नहीं अपी तु समुच्चे मानव का अंतिम लक्ष है कि समाझ माता ही कि केवल मेरा नहीं है सबी के लिए ऐसा ही यह जैसे अभी भी हम को भास होता है किसुखी होना केवल मेरी अविश्रक्तनिय सभी मानौंक का है कि भास के साथ हो जाता है वैसे ही आभास होता ही कि करिया कभी खतम नहीं हो सकती और कोई भी मानव इसको देखेगा वो इसे ही पाएगा तो यह बोध या कम से कम बोध की बात हो यह दर आगे का वाक्य है अतहर ऐसी शम्ता योग्यता एवं पातर्ता को उपारजित करने के लिए अमान्विता से मान्विता की और न्याय पूर्ण व्यवहार पूर्वक्स्वायम को अपनी स्थिती में पाता है क्यूंकि पूरे विकास करम को देख रहे हैं इसका मतलब जागरिती करम को भी देख रहे हैं तो यह जो पूरा जो दिखा की जीवन है पूंजाकार में है घोड़े के शरीर में भी है यही जीवनी करम होते हुए जी अवस्था से लेकर ग्यान अवस्था में पशुमानव राक्षिसमानव होत्ते-खुते मान्वितापून मानव या मान्वियदिष्टी-विशाह स्वभव संपन्न मानव के रूप में अपने आपको पाते हैं इस स्थिती में हम यहां गौर करेंगे कि यह अनुसंधान विधी में क्या हो रहा है इसको वर्णन कर रहे हैं यहां अध्यन वीडिय से जो होगा उसका करम भिन्न है जो आगले पृष्ट से शुरू होगा कई बार हम मतला मैं खुदी कि तभी हम बोल रहा हूं हम इसको मिक्स करते हैं यहना वो मिक्स करने से फिर कठी नहीं आती क्यूंकि इसकी यह वाली प्रक्रियत में थोड़ी भिन्नता है हमारी प्रक्रिया में थोड़ी भिन्नता है तो कई बार वो हमारा मिक्सिंग होने से तक सादक जब अभ्यास पूर्वक पूर्णतया न्यायपूर्ण व्यवहार वधर्मपूर्ण विचार में प्रतिष्टित हो जाता है देखे समाधी हो गया उसके बाद ये सारा देख लिया अभी कह रहे हैं कि अभ्यास पूर्वक पूर्णतया न्यायपूर्ण व्यवहार और धर्मपूर्ण विचार में प्रतिश्टिश हो जा रहा हूँ इसका क्या तत्परी हुआ कि जिसको हम अभी न्यायपून व्यवहार और धर्मपून विचार क्यूंकि समाधी में आशा विचार इच्छा चुप हो जाता है इनकी क्रिया शीलता नहीं रहती इसमें कोई वस्तू नहीं रहता है इसका दिष्टा कम से कम बुद्धी तो बनाई रहता है यह समाधी है ऐसा उन्होंने बता है हमारा आशा विचार इच्छा चुप हो गया यह भाशा देते हैं नागरण जी उसी कोई दिया मना के रखेंग यह स्थापित होने के बाद क्या होता है जैसे ही अभ्यास पूरख होता है इसमें समय को नहीं लिखा है कितना समय लगा तो उसको हम नहीं जाएंगे तो तत्काल ही ऐसे होने के बाद तत्काल ही तुरंट ही ऐसी तात्विक्ता सहित प्रतिबा संपन साधक है ना यह प्रति मज़ों मुझे पूर्व में विकास करम और जागरिति करम का पुरा घ्यापक है यह बहुत हो गया है यहां से देव मानव एबं दिवी मानवेता के लिए जो शेष जागरिती है उसकी पूर्टी हेतु चैतन्य पक्सकी शम्ता को विक्सित करना आरंब कर देता है ऐसे नहीं कि हो जाता है देव मानवेता और दिवी मानवेता का पात्र बनता है और फिर प्रमानित होता है इसके नेक्स्ट वाक्य को पढ़ेंगे फिर हम वापस आएंगे व्यापक्ता में संपूर्ण प्रकृति का अस्थित्व विकास और जागरिती को अनुभव करने लगता है देखिए यह व्यापक्ता में अभी अनुभव हो रहा है इसके पहले जो भी वर्णन है यह सारा हम अभी उसके गेसिंग में नहीं जाएंगे कि जीवन में कुन सी क गयाट क्रिया में हो रहा है उसके पूर्व हो रहा है इतना कहना प्रयापत है अभी तक इतना भी पताया हैँ यह व्यापक्ता में संपूर्ण प्रकृति का स्थित्व यहना भीगे रहने का यह पारगाम्यता कानुगों जिसको कहेंगे वो बिंदु यहां पर आ रहा है विकास विकास का मतलब इसमें पूरा परमानु में जड़ परमानु में विकास क्रम से लेकर विकास विक्सित परम पुर्वक करने लगता है यहां पर एक प्रश्न बन सकता है हम पढ़ते हैं सुनते हैं यहां पर यह प्रश्न बनना स्वभाविक है इसका उत्तर इस रूप में आता है आता है यह आप समाद में भी सुने ही होंगे कि अनुभव में प्रिवरतन नहीं एक बार जो अनुभव हुआ इस लिए ग्यान-समान है अनुभव में तो तीनों चेतनाओं का ग्यान एक जैसे रहता है अनुभव में कि हम सुने हैं, मैं तो सुना ही हूँ, आप भी सुने होंगे, तो वो ये बिंदु है, जहां पर मानव चेतना क्या है, देव चेतना क्या है, दिवी चेतना क्या है, इन तीनों चेतनाओं का ज्यान अनुभव हो रहा है, एक साथ, उसके बाद इसको प्रमानित करने का क्रम है, प्राइरेटी उन्होंने भाषा यूज किया कई बार बीश में अंग्रेजी भाषा भी उसके रहे शब्दों का अनुभव के बाद प्रामानित करने के क्रम में मानो, देव मानो, दिवि मानो, अनुभव में तीनों चेतनाओं का ग्यान समाया है, ठीक है? किनकी अनुभव अंतिम है, जीवन में अनुभव से अधिक कोई क्रिया नहीं, ठीक है न, तो जो भी ज्ञान होना है वो अनुभव में हो जाना है, तो वो जो अनुभव में हो जाना है, उसको पूरा यहां तक बताया, ठीक है, तो यहां तक आ गए, व्यापक्ता में संपू जीवन कह रहे हैं इसी को दूसरे भाषा में मध्यस्त पूर्ण जीवन भी बोला है जागरिती की चरम उपलब्दी हुई इससे अधिक उपलब्दी नहीं है मैक्सिमम उपलब्दी हो गई यह उसमें उसमें मतलब वो अपने बारे में बात कर रहे हैं प्राप्त क्रिया है प्रामानिक्ता वो वेक्त होना शुरू होगी अनुभोग के पहले इसलिए प्रामान नहीं है क्यूंकि प्रामानिक्ता क्रिया अनुभोग कही परावर्तन क्रिया है तो जब तक परावर्तन में प्रामानिक्ता की उपस्तिती नहीं है तब तक उस मनुष्य ज्व वैसे ही मुझ्ज मेरी इच्छा नहीं है तो इसको हम इस रूप से समझ सकते हैं ऐसी उपलब्दी के अनंतर रहस्यता के उन्मूलन की डक्षता व्यवहार में मानविता की परिपूर्ण उपादैता को सिद्ध करने में उनका प्रसुती करण ही प्रमान बन जाता है देखिए वह जो भी उसके बाद पस्तुत करते हैं वही दर्शन तो फिर दूसरे भाष्या में कहा है कि अनुपर संपन व्यक्ति का जीन नहीं दर्शन किसके लिए बाखी लोगों के लिए जो भी दर्शन होना तो उस व्यक्ति को हो गया उनका जो विचार व्यवहार व्यव हो है प्रुष्ट तो अभी तो पानी पिना पड़ेगा इतना भारी प्रुष्ट के बाद कि इसन प्रशन आते जा रहे हैं इसको हम बाद में देखेंगे तो हम प्रुष्ट कमांग 143 में आ गए हैं यह अनुसंधान विदी हुआ है ना साधना पूरवक समाधी जो नागराजी ने किया उसमें क्या हुआ उसको नोने इसमें बताया उसमें लिखाई है उसमें लिखने का तातपर यह क्या हो सकता है यह मैंने अपना अनुमान और सेटिक होगा ऐसी मेरी अपेक्षा और उमीद है उसी के लिए अम प्रक्तेशिल भी है दूसरा अध्यान विदी अनुस्वरन अनुकरन तता अध्यान इसका विशद विशलेशन पूरवके अध्याओं में यथा स्थान किया है जिसका सारभूत का रिक्रम है इसके पहल अध्यायों में आपने उसको सुना पड़ा होगा अनुसरान और अनुकरन को एदि देखेंगे उस भाष़शब्द को ही किस चीज का अनुसरान अनुकरन का मतलब क्या हुआ उन आचरणों को स्विकार के उसके स्वरूप में स्वायम होने के लिए हम जो प्रयास प्रयोग और स्विक्रिती करते हैं, इसका नाम है अनुकरण और अनुसरण, अध्यन की परिभाषा भी इसमें आई चुकी है पहले, तो उसके हम डिटेल में भी नहीं जाएंगे, अधिश्थान के साक्षी, मतलब स्वायम के आत्मा के साक्षी में स्मरन पूर्वक, जो स्मरन है चित् स्मरन पूर्वक बुद्धी में जो स्विक्रती होती है, उसका नाम है अध्यन, तो बहुत शारपली हम अध्यन के क्रिया को देखेंगे, स्वायम के आत्मा के साक्षी में, चित्त में चित्रन पूर्वक या शासरध्यन पूर्वक, स्मरन पूर्वक या शासरध्यन से प् आत्मा की स्थाक्षी लिखा है ठीक है यह अध्यन का मत्तब समझना इसके पहले होता है अध्यन के लिए अभ्यास उसमें हम नहीं जाएंगे वह करम दर्शन में आपको मिलेगा आगे अभ्यास दर्शन में मिलेगा तो यह जागरित परंपरा गत्विदी से सार्थक होता है सभी के लिए सार्थकता कैसी होगी जागरित परंपरा गत्विदी से होगी नमबर एक न्यायपून व्यवहार का अनुकरण अत्वा अनुसरण करना जागरित विक्ति द्वारा जो न्यायपून व्यवहार है और अत समाधान पून अर्था धर्म पून विचार में प्रवृत होना रहना समाधान पून विचार का मतलब इच्छा विचार दोनों है यह ना नियाएपून व्यवहार का मतलब नियम पून व्यवहार भी है तो समाधान पून विचार में मतलब इच्छा विचार दोनों है उसमें न्याएपून विचार भी आएगा, न्याएपून इच्छा भी आएगा, समाधान पून इच्छा का मतलब कहां आगे दिया है, अभी उसको हम नहीं खोलेंगे, अगला बिंदू उपरोक्त दोनों कारेकरमों की दृता एवं निष्ठा की अपेक्षा में सत्यता की प्राप्त होती है, फलस्वरू बुद्धी आपलावित होती है, देखिए एक लाइन में कहानी को खतम कर दिया है, ये दोनों कारेकरम, न्याएपून व्यवहार, कानुकर्ण अनुसरन किया, धर्मपून विचार, मतलब समाधान पून इच्छा, तथा विचार में हम स्थ प्रापित हुए, कैसे अध्यन पूर्वक, ये दोनों कारेकरम हुआ, में दृड़ता एवं निष्ठा, तु ये दृड़ता और निष्ठा कैसे बनेगी, सक्षातकार पूर्वक, इसमें बुद्धी में, कि अपेक्षा में सत्यता की अनुभूती का अधिकार, सत्यता की बुद्धी कौन करेगा, वो जो आत्मबोद संपन्द वेक्ती है, वो करेगा, ये जो अध्यन हो रहा है, आत्मबोद के पहले हो रहा है, अधिकार जागरती पूर्वक, कौन जागरत हुआ, बुद्धी जागरत हुआ, बुद्धी का, जैसे क्रमशा अध्यन होता है, पूरवक प्राप्त होती है, फलस्वरूप बुद्धी आपलावित होती है, तो बुद्धी किसके प्रभाव में आपलावित होगी, आत्मा के प्रभाव में बुद्धी आजाना ही, बुद्धी के आपलावन का मतलब, तो यह कब होता है, इसको आगे बताएंगे, कि बुद उसके पहले में तो पूरा हो गया अनुवर तक बुद्धी अपलावित हो गई उसके पूर्व के लाइन को अभी इंगित कर रहे हैं उप्रोक का मतलब वन एंटू अनुकरन अनुसरन तथा समाधान पूर्ण विचार के अनुसार जब साधक उसमें प्रश्टित हो जाता है तो ऐसे होने के क्रम में और होने के बाद तब मन, वृत्ति, चित, तता बुद्धि, सहच, क्रियाए, किस प्रकार से संपाधित होती हैं इसका अनुभूती परक वरणन नीचे किया गया है तो बताने वाला वेक्ती, अनुभूती परक वरणन कर रहे हैं जो वेक्ती शाध जब वृत्ती का संकेत गरहन करने योग्य होता है, तब न्याए पून व्यवार में परिवर्थित होता है, जो मित राशाय हैं टो मत-ब्रास को पाता है, इसके पहले क्या है मन शरीर के दबाव में, यहां मन की मनमानी है, यही मनमानी कहेंगे, मनमानी से छुटना मतलब क्या है, आसकती से मुक्त होना, क्या आसकती मोह, लोब, काम, है ना, मद, मातसर एक रोद, इसमें यह दि पूर्ण रूप से कोई, पूरी रूप से यह दि आसक्त है, तो मन वृत्ति का सं कि व्याहन करने का संभावना नहीं बनता है तो मन की जो मनमानी है उसका दबाव वृति पर पढ़ेगा वृति में प्रिया-प्रिय कतुलन होगा उसका ओके ली चित्त से आता है तो उसका संदर्वित व्यवहार हो जाएगा यह गोर भरम यह यह इंदर ब्रहम की एक अच्छ करते हैं, पढ़ते हैं, सोचते हैं, समझते हैं, या समझता हूं मानते हैं, फिर जवार करते हैं, अभ्यास करते हैं, उपासना करते हैं, ये सब करते हुए मन की स्थिति ऐसे बन जाती है कि मन दृत्ति का संकेत करने योक्य हो गया, तो मन मित्राश आये जनमती हैं, तो इस से sentence को absolute मतलब एक निर्पekt शुली सेड़ी पढ़ेंगी इसका मतलब वी पूरा हो गया इसके पहले क्या है थोड़ा होना उसके पहले और थोड़ा होना उसके पहले बिलकुल नहीं होना या नहीं के वराबर होना तो शायद ही कोई भी कि यह कोई भी आदमी कोई न कोई मित्राशा होती ही है केवल मन शरीर के अनुसार होना यह जीववस्था में बनेगा तो ये भी हमको ध्यान रखना है तो ये सेंटेंस में काफी मैंने देखेंगे तो दो-चार पेज में हम मनुष्य के 10,000 साल की इतिहास को पड़ लिए ये जो 14 पुष्ट है इस आध्याय में ये 14 पुष्ट मनुष्य के इस धर्ती के 10,000 वर्षों का इदिहास इसमें लिखा है कि किस विदी से हुआ है तो मैत्री तथा न्याय की प्रत्याशा ही स्ने के रूप में प्रदर्शित होती है तो उसने कब होगा जब मन वृत्ती के अनुसार हुआ मुझे आपका व्योहार अच्छा नहीं लगा अच्छा नहीं लगा का क्या मतलब आपके व्योहार का अस्वादन हुआ और मेरे वृत्ती में उसका प्रिया प्रिये विजी से तुलण हुआ तो मित्राशा नहीं बना दूसरा, आपका व्योहार मेरे अनुसार ठीक है, तो मुझे ठीक लगा, तो वो प्रिय तुलन बना, तो उसमें मेहतरी की संभावना है, बट यहां पर उसे आगे की बात की जारी है, यहां अध्यन पूर्वक, जब रित्ती में ज्याय धर्म सत्य तुलन पूर्वक, जब मन क यह मैंने संकेत जो है, व्रित्ती का संकेत मन ग्रहन करता है, उस जगे की बात करता है, यह पूरा, मैंने जर्नी को पूरा करके इस जगे पर बात हो लिए तरह, ठीक है, तो अध्यन पूर्वक, सादक में जब न्याय पून व्योहार और धर्म पून विशाओं में प्रचिष्टित होने के क्रम में कोई एक स्टेज, और वो स्टेज कब आएगा, उसमें हम अभी नहीं जाएंगे, मैं यह बात हम अपेक्षा कर सकते हैं, यह अपने में देख सकते हैं, और सत्यापिच्षायद कर भी पाएं किसी दिन, कि मन व्रित्ती के संकेत ग्रहन क करके एना हम अपने में मैतरी के आशा को देखते हैं, इसी का नाम सुख है, तो मन जब व्रित्ती के नुसार हो जाता है, इसका नाम सुख है, इस समय क्या है, द्वेश नहीं है, यह मैतरी और सने के रूप में है, द्वेश नहीं है, पर पीड़ा हम नहीं है, इसका मतलब ठीक है ना, दूसरा, बृत्ती जब चित्त का संकेर ग्रहन करने योग्य होती है, तब शांती सहज अनुभव होता है, शांती सहज मतलब में से के लिए या का, शांती का अनुभव, उस उस ग्रैमर से बाबाजी ने उसको हटा दिया का को, ये सहज अनुभव लिका है, तब विचार की पुष्टी चिंतन से ही है, चिंतन से ही प्रक्रियाव फल और त्रयोजन का निर्ने होता है, तिक इसके पहले मन ने वृत्ती का संकेर स्विकारा, उसको सामान्य रूप से हम भास की घटना कहते हैं, तो भास एक बहुत लंबा रेंज, भास का जो पूर्णता है वो है मन पूरी तरीके से वृत्ती के नियंतरण में आ गया, जब-जब मन वृत्ती के नियंतरण में आता है, तब तक सत्य भास है, या धर्म भास है, या नियम भास है, तो वृत्ती जब चित्त का संकेर गहन करने योग्य होता है, तब अभी शांती, क्योंकि अशांत कौ सबसे पहले मैं काना का लूँ यह सारी जो दबाव और पूरे जीवन में हो रहा है अभी हम केवल मन वृत्ति के बाप करेंगे यह दबाव वृत्ति पर पड़ा है तो वृत्ति इस दबाव में है साथी साथ चित में कोई इच्छा भी है दूसरे तरफ क्योंकि चित वृत्ति से विक्सित करिया है चित दोनों विली से दबाव में अनुभा करता है मन का दबाव वृद्ति पर है, और वृद्ति को चित, और हमके जबकी मन से ज्यादा विकसित करिया है, और उससे ज्यादा विकसित चित है, तो चित में एक समरन है, मैं कल सा अच्छा व्यवार करूँगा, इसका मतलब हिए, वक्रहान लेखा है करते हैं दूसरा कुछ होता है यह चित में ही ऐसी कोई चित्रन है जो उस Tucson को ही स्विकार नहीं होता है इसलिए मन उसके विश्रिशन में ऐसको करें की करें यह और यह सोलम भी हो ना हो यह जितनी आए जहें यह शान्ति का कारण है तो यह कब होता है यह वृत्ति जब चित्त का संकेत ग्रहन करने योग्य होता है इसको हम आभास के रूप में पहचानते हैं वृत्ति में न्याय धर्म सत्य का जो फुलन क्यूंकि वृत्ति में आप याद होगा ही आपको सभी को याद है ही दो है प्रिया हितलाब और नियाए-धर्म-satye, यहाँ पर नियाए-धर्म-satye देश्टी कि बात हो रही है, प्रिया हितलाब में क्या होता है, उस में भी हम नहीं जाएंगे, क्योंकि उसमें जब रित्ती चित को के संकेत को स्विकार हैगा, उसमें भी शान्ती का आभास होगा, क्योंकि क्रिया तो वही है, तो चित में जो इच्छा है, भले ही पर यह इतलाब कहो, उसके अनुसार जब वृत्ति होगा, तो उस समय आंशिकता में शांती का आभास होना चाहिए, ऐसा मनुमान कर सकते हैं, ठीक है, तो यहां पर लिखा है, देखे, विचा के स्थिति क्रिया, प्रत्या वर्तन क्रिया की रूप में पड़े हैं, उसमें सक्षात्कार होता है, तो यह वृत्ति के पूर्ण तुलन की स्थिति को यहां लिखा है, क्या मतलब हो इसका, चित पूरी रूप से, वृत्ति पूरी रूप से, जब चित के वस्तु के अनुस प्रभाव में आया वृति में तुलन पुरा हुआ यह न्याय धर्म सत्य का अभास जो पूरा हुआ उसी समय सक्षापता होता है इसलिए यहां पर चिंतन शब्द का प्रयोग किया गया है कि छिंतन से ही मतलब चिंतन पूर्वक प्रक्रिया फल और प्रयोजन का निर्ने होता है क्यूंकि छिंतन से ही का मतलब है कि यह इसमें चितरन भी जुड़ गया तो शितरन और विश्णेशन दोनों ही चीजें समाहित हैं हमको बारंबार अपने आपको यह ध्यान दिलाना पड़ेगा कि इन क्रियाओं के बारे में जब बात करने यह समयलित रूप से रथ हैं पढ़ते समय कई बार लगता अकेले में तो हम एक ही क्रिया को सोच लेते हैं और वो कई बार मैंने उल्यन में हमको ले जाता है पल और प्रयोजन तो प्रयोजन कद्रने जो है मुखी के रूप से यह चिंतन का कारे है ठीक है तो चिंतन में प्रयोजन काईरी आगे संदर बाता है तो उसको देखें कि हम क्या है उसके बाद आता है अताहाँ मन वृत्ति तथा चित्त की एक सुत्रता से देखें मन वृत्ति के नुसार वृत्ति के नुसार हो गया कि एक सुत्रता से न्याइपून व्यवहार के लिए मित्र आशायन जनमती हैं कहां मन में जो प्रक्रिया फल और प्रयोजन का निरने करती है तो यह इससे लगता ही कि मन उस निरने का कर रहा एक्शली जीवन कर रित्ति और चित्व में हो रहा है जिसे धर्म पूर्ण विचार संग्या है इसी को फिर धर्म पूर्ण विचार का यह बीढ़े अपने चर्चाग बिनु नहीं है जीवन में जो प्रक्रिया घट रही है वहीं तक हम उसी मित रहेंगे ठीक है तो मन वृत्ति और चित अभी तक क्या हुआ अध्यन और अभ्यास के फलन में मन वृत्ति के अनुसार हुआ और वृत्ति चित्र के अनुसार हो गया तो सुख भी आ गया और शामती भी आ गया सुख के साथ क्या मिला है नया जो जना बद विचार भी कह सकते हैं जो जना कैसे बनेगी वह आगे के वाक्य में आएगा और इसी के साथ साथ शांती तो यह एक प्रकार से क्रमशा सुक और शांती की जो अनुभव है अध्यन करने वाले व्यक्ति में उसको यहां पर बता रहें हमारे पास एक मिनिट बचा यह बैटरी शक्म समय बच रहा तरह के और एक बिन्दू है उसको पुरा कर लेते हैं और इसको देखेंगे तो और एक बिन्दू है तो कमसे कम हम इस पेंजनेमर को तो पुरा कर लें चित्प्रजब बुध्धी का आच्छा नहीं यह सित्तव बुध्धी में जाएंगे त तो मुझे लगता है इसको हम आज ही रोक लेंगे 143 लगता है जम दो ही पेच्च के कल से और स्लो हो गया मैं आज इस अपिक्षास आया था कि कल से डबल स्पिट करेंगे तो हम प्रश्णों को ले लें यह यह तल का एक आया था यह मुझे ही डूबना पड़ेगा इसमें एक मिनिट अच्छा राकेश भाई ने कल ये भी बताए कि आज आम 142 तो प्रोक लिए है 142 का आखरी बिंदु है मगब 143 में स्पिल ओवर होता है चित्र जब बुद्धी का संकेत ब्रहन करेगा फिर बुद्धी आत्मा का संकेत ब्रहन करेगा वह कल ही करेगा यह दुपेर को करेगा अर। है कि बहुत हैं अच्छा को इप्र्शन तो नहीं दिख रहा है एक प्रशन encrypted theme स्वय्में कैसे दिखा इन प्रशन है कि स्वय्म ने स्वय्म कैसे देखा उस समय किसने किसको धखा देखने वाले ने ही खुद को कैसे देखा यानि subject है object कैसे हुआ बड़िया question है तो देखने वाला भी मैं हूँ और द्रिश्य भी मेरे में ही है तो ऐसे कैसे बन गया ठीक है न तो इसमें हमको दो चीजों को रखना पड़ेगा जीवन में एक तो हमने यह देखा और यह पांच रिया अभी भाज्य उसमें प्रत्यावर्तन परावर्तन को समझने से यह बात में थोड़ी से हमको स्कृष्टता मिलती है जो द्रिश्टा होता है इसी भी क्रिया का उससे विक्सित क्रिया का प वैसे ही चित्त में जो चित्रन करिया है यह वृत्ति का दिश्टा होता है तो चित्रन चित्त जो है यह वृत्ति का चित्रन करेगा वैसे ही बुद्धी की जो परावर्तन करिया है संकल्प यह चित्रन का दिश्टा है यह चित्रन को देखता है यह सारा जो क्रम है यह बुद्धिय रात्म है। ठीक है। चाहर क्रिया तक वास्तविता को कोई एक पक्ष दिखता है। उसमें भी समविशम गुंद तक पूरा दिखता है। इसको फिर सक्षातकार करना पड़ेगा। उस सक्षषटकार में वो वस्तु का घ्यान होता है इसको हुआ सिर्प शख्षटकार करने से चित्प को घ्यान हुआ जैसे जीन क्रिया है इसको सक्षातकार करते हैं तो चित्त को ग्यान हुआ कि जिवन क्रिया है ठीक है या अपने ही स्वभाव को यह हम सक्षातकार करते हैं मान लिजे जैसे उदार्ता का सक्षातकार हुआ है उदार्ता के स्वरूप का सक्षातकार हुआ ठीक तो यह सक्षातकार करने वाली क्र क्रिया कौन है चित्त है इसको देखने वाला क्रिया बुद्धी इसका दिश्टा है तो बुद्धी को पता चलता है कि चित्त ने इसको सक्षाथ कर किया तो यह वस्तु फिर बुद्धी की भी हुई क्योंकि सभाव और धर्म बुद्धी की भी वस्तु है तो यहां पर जब हम यह कह रहे हैं, जब वो जो वाक्य है समाधी के बार सायम में, कि स्वयम ही स्वयम को कैसे देख रहे हैं, तो सायम में हम आप भी सुने होंगे, मैं भी सुना हूँ, कि यह जो मन, वृत्ती और चित है, यह क्रिया शिल्ड हैं, समाधी में मन, वृत्ती और परचित की शक्रियता नहीं रहती ये बंद रहता है इसका दिष्टा कम से कम बुद्धी तो बना ही रहता है उसमें आतना रहता है नहीं रहता है एक अलग मुद्धा है समाधी का दिष्टा ठीक तो उसमें सैयम में जो हमने समाधी उसके बाद ध्यान उसके बाद जो धारण में आये उसमें शित्रन विचार और मन इनकी क्रिया शीलता शुरू हो गई मन में उस समय चैन नहीं हो रहा है इसलिए शरीर से वो क्रिया व्यक्ट नहीं हो रही है जीवन क्रियाओं को इच्छा पूरवत द्रवित करने अभी जैसे इंद्रियों का परिभाशा दिया एक जगह है इच्छा पूरवत द्रवित करने वाले अंग की इंद्रिय है मैं जहां देखना चाता हूं देख सकता हूं क्या सुनना चाता हूं सुन सकता हूं क्या खाना चाता हूं उठा के मूह में रख सकता हूं उसी इस के साथ जब जीवन क्रियाओं के साथ हम उसको कर पाता है इसका नाम है सयम मेरे अनुसार इच्छा पूर्वत हम चित्वृत्थी और मन तता बुद्धी को द्रवित कर पा रहे हैं यह सयम में हो रहा है इसलिए नागराजी ने एक जगे यह भी लिखा है कि मतलब बो है ना कि हम इच्छा पूर्वक उसको कहीं भी लगा दे लंबे समय तक तो बाबु सिंग नायक जी का जो प्रस्टन है इस जगे को लेकर तो यह काफी एक मार्मिक्स थली है ना तो हमको इस पर बहुती कैरफुली बातचीत करना चाहिए ऐसा मेरी स्विक्रति है तो कौन कि कितना भी सुक्ष्मुक्रिया हो विनाश नहीं होता है यह सारा चित्व में भी हो रहा है वित्ती में भी हो रहा है क्योंकि हम याद करेंगे कि साधक समाधी तब तो साधक के बारे में बात करते समय वो लिखते हैं कि अपने आपको मानवियता से मानवियता में पाता है समाधी तप्त साधक ने अभ्यास पूर्वक जो प्राप्त किया वो दो बिंदू हम अभी रखे यह जो हम अभी पढ़े यह करने के बाद फिर आगे अनुभव की बारी आ रही है यह ना व्यापक्ता में अनुभव की उस समय वृत्ति में क्या हो रहा है उसको चित देख रह हो रहा है बुद्धी में हो रहा है इसको आटमा भी देख रहा है क्यूंकि तो दो देखने वाला जीवन है जीवन की कि समाधी का दिश्टा कॉन है कि अनूने में पात नहीं बॉक difference करते हैं कि जिवन क्यूसण कीनों करते बात हो गई तो जो गुरु क्रिया है चित वृत्ति का द्रिष्टा है चित बुद्धी का नुभो करता है तो चित में ज्यान है मतस्वाइम के वस्तू का और वृत्ति के वस्तू को भी देखता है तो उसका भी ज्यान होता है ऐसे कंबाइन रूप से जीवन को समझ में आता ह जबकि द्रिष्टा द्रिष्ट तीनों अविभाज्य है, हाँ अविभाज्य तो है ही, ये विभाजन कहा हुआ, ये तीनों अलग नहीं हो रहे हैं, ठीक है, तो द्रिष्ट जो है सहस्तित्व है, द्रिष्टा देखने वाला जीवन है, जीवन में द्रिष्टी है, तो जीव लिए मन उस सहित्यों को अनुभोव भी कर रहा है वो भी ग्यान है और उस से शोटे कृआ जो उस अस्तित्तों को बेखी है उसको भी देख रहा है इस रूप मैं वो इसका अध्रिश्ट तुम्हें लगता है उसमें द्रिश्टा, द्रिश्य, द्रिश्टी ये तीनों अभी भाज यह हैं ये तो अलग होता नहीं द्रिश्य भी अलग नहीं होता का मतलब यह है कि अभी जैसे अस्थित्वरी द्रिश्य है तो यह सारा सहस्थित्व में है बैटरी इसकी जरूरत नह तो अलग नहीं होता मतलब यह भाशा बनता ने यह इसलिए भी अलग नहीं होता हम सोच सकते हैं और सुना होगा क्यूंकि परंपरा में दिश्टा जो है कई बार जैसे एक भाशा आती है नागराधी से हम सुनते हैं अस्चित्व विहीन मोक्ष की चर्चा है उस भाशा से तो लगता है कि कुछ अलग हो जा रहा है तो जीवन क्रिया जैसी है वैसी ही बनी रहती है और अस्चित्व में ही बनी रहती है समय के समय के एक ही अंतराल में जीवन का एक के बाद दूसरे शरीर को चलाते हुए देखपाना कैसे संबो हुआ क्या यहाँ परंपरा के रूप में देखा समय के एक ही अंतराल में यही ज्ञान है तो अभी वरतमान में जो हो रहा है वो दिखता है ज्यान के सिर्टी में हम परखम प्रिष्ट में या बादती जारे है और शेतन अल्प छेतन या पूर्ने चेतन के बारे इसके निद्य वर्तमान से बताईये कि मन और रित्टी का संकेत ग्रहन करता है एक शार्ता के लिए हम इसके लिए वो लेंगे मन रित्टी का संकेत ग्रहन करना सामानी रूप से तो यह है कि ठीक इसको और सार्सक्वाला ही लेते हैं जैसे बृत्ती में यदि न्याय धर्म सत्य का यदि तुलन होता है जैसे मान लीजे कि हम किसी मनुश्य को देखते हैं आज के दिन मनुश्य को देखने का ताथ पर यह है कि हम उसको किनी जाते ही किसी व पद इस इन इन आधारों पर हम देखते हैं देखने वाला मन है ना उसके श्थिति को स्विकर्णने वाला विश्विकर्टी एजिए है हमारे में और मानो सभाव और धर्म एक है इसका मतलब हमारे में स्वभाव और मैं इसका मतलब हम अपने स्वभाव पुष विकारते हैं तो उस स्थिति में बृति में जो तुलन होगा ऊसचितर का होगा इसक्रित हूआ है यह आब इसमन को वो जो तुलन किया हुव बृत्ति के संकेत को ग्रहन करना पड़ेगा तो अगले बार मान दीजे मेरी स्टिती बदल गई अगले बार उस वेक्ति को देखने से उनके साथ व्यवहार करने का अधार अगले बार मतलब जब भी यह चीज हो जाती है मुझ में अध्यन सब्सक्राइब यह हो गया माइक जी कपुनाएक क्वेशन है अच्छा समय यह प्रश्न है याने स्वयम ने ही स्वयम को व्यापकता में देखा कि व्यापक मैं हूं व्यापक में ही इकाईया है तथा यह सब अविभज्य है तो बाद में अनुसंधान से इनका स्कंबन जोड़ा यह विदा हात लगी ऐसा है क्या यह बढ़िया प्रश्न है यह पूछ रहें कि स्वयम ने ही स्वयम को देखा कि मैं व्यापकता में हूं और सारी क्रिया व्यापकता में है तो यह उसी समय हो रहा है सायम में बाद में कुछ नहीं बाद में मतलब य सब तक दिखने में यह सभी दिखरा है कि यह सब व्यपक में है तो इसमें हम को इसको ऐसे हम अभी अनुमान लगा सकते हैं देखे फीर मैंने कहा कि यह सब ऐसे जगह हैं जिसमें बोहती केर्फुली पहर रखना पड़ेगा और इसमें नहीं पर ले पानी को जाराओं एकuição को सब्सक्राइब गांव तो मिश्कों जॉने होने बोदिकों हुता है जो इसको अनुभव करने की जो पतरता है आत्मा के । व्यापक्ता के अनुभव का मतलब है कि श्वयम और व्यापक्त के बीश में जो अंतर संबंध है भीगे रहने के रूप में या व्यापक्ता की जो पारगामियता है इसको अनुभव आत्मा करता है ठीक है ना और फिर जो भी होगा जीवन में आत्मा उसका दिश्टा है तो अगे Allah बुद्धी में वस्तुगत सत्य का बोध हो रहा है कि युद्धी की जो विकास क्रम और विकास का होना ये सब वस्तुगत सत्य के बीश्रेणी में आता है तो अनुभो तो होता है तिनों का, तो जब हम अनुभो कह रहे हैं, आत्मा में जिस चन वियापकता में पारग्यामे तक अनुभो हुआ, उसके बाद जीवन में जो भी हो रहा है, वो अनुभो काल ही कहलाएगा, कि अनुभह की आवस्था ही है कि आत्मा पूरन रूप से जागरित हो गई तो बुद्धी में जो बोध हु रहा है वो भी उसी अनुभव का भाब माना जाएगा क्यूंकि अनुभव के प्रकाश में हो रहा है सत्य के प्रकाश में हो रहा है पूर्ण मद्यास क्या मद्यास पूर्ण जीवन में हो रहा है यह सिती है तो विकास क्रम विकास का जो बुद्धी में और उस बुद्ध मुलक जो चित्रन हो रहा है सारे जैसे रूप मुंसवा धर्म का होना फिर हम जो भी अध्यन करते हैं नियम नियंत्रन संतुलन न्याए धर्मसत्य, इन सारे चीजों का होना, ये सारा ज्ञान उस जीवन को हो रहा है, ठीक है, तो ये बाद में नहीं जोड़ा जा रहा है, उसी समय जोड़ रहा है, वो जुड़ने का चीज का नाम ही है सैयम, ठीक है, जीवन में होने वाली क्रिया, चिंतन को और थोड़ा समझाई है मनान और चिंतन में आंतर को समझाइए मनान और चिंतन को पुड़ा समझाइए ऐसे कह रहे हैं यह कासमा अपने में बड़ा प्रजेक्ट है यह मन पर पहले चिंतन को ले लेते हैं चिंतन चित्त में होने वाली जो चित्रन क्रिया है उसके प्रत्यावर्तन क्रिया का नाम है चिंतन इसको अनुभू मुलक विधी से रखा है एक तो इसका जो परिभाशा है जित्ति भी जीवन क्रियाओं की परिभाशा है यह अनुभू मुलक है हमारे साथ कठीना ही क्या है अब अन अब आत्मा में जो प्रमानिक्ता क्रिया हुआ वो तो प्रमानित होकरी रहेगा यह वाली चीश आत्मा में ही एक वकार से निरनित होगा ऐसा हम भाशा दिसके हैं उसको प्रमानिक्ता क्रिया में उसका जो बोध बुद्धी में हुआ उसका संकल मतलब ऐसे जीने का उसको प्रमानित करने का यह ऐसे ही बने रहने का संकल बुद्धी में बनेगा इसलिए उसका नाम दिया है निश्चे आत्मक स्विक प्रकृति के साथ अस्तित्यों के साथ हमारा मेरला पूरा जो बनावट है और जो रोल है ये पूरा बुद्धी में आ गया अब इसके प्रयोजन का चिंतन होगा कि इसको कैसे प्रमानित करना है और ये प्रमानित करने की जो विदियां है उसका नाम है चित्रन उसके प्रक्रिया का नाम है ये विशलेशन ठीक है न तो चिंतन में लिखा है संपूर्ण दिशा कोन आयाम परिपेक्ष इसका चिंतन होता है तो यह जो बुद्धि में बहुत हुआ तो संपूर्ण दिशा, दिशा का मतलब रास और विविकास, आयाम का मतलब अस्तित्य के प्रती हमारी जो दृष्टी रूप गुन्सभा धर्म तो इसके साथ फिर चिंतन होता है, दिशा हो गया, आयाम हो गया, कोन, कोन का मतलब है कि हम अस्तित्य को कैसे देखते हैं, इसी का नाम है अस्तित्य मूलक मानो केंद्री चिंतन, ठीक है, और परिपेक्ष का मतलब है यह वेक्ति परिवार समाज, राष्टन, राष्टन, य यह पूरा spread होता है चिंतन में, इस फ्रेज़ तो यह प्रयोजन, इसलिए फिर दूसरे भाशा प्रयोजन का पूर चिंतन होता है, अध्यन विदी में यह जो चिंतन क्रिया है, यह सच्चाई को discovery करने के रूप में काम करता है, यह सच्चाई है, इस पर निश्चित हो जाना, यहां से फिर उसको चिंतन अभ्यास नाम दिये, आप अभ्यास दर्शन में आगे पढ़ेंगे उसको, चिंतन अभ्यास की यह स्थली है, फिर चिंतन अभ्यास पूर्वक अनुभव होता है, तहां सक्षातकार के बाद, यह चिंतन क्रिया में चिंतन और सक्षातकार दोनों चीज़ें आ गई, मनन में एरी देखेंगे, पुना अनुभव मुलक विदी से एरी मनन को देखेंगे, मन हर समय वृत्ती के अनुरूप हो गया, इसका नाम है मनन, और वो वृत्ती चित चित भुद्धी तता भुद्धी आत्मा के नियंतरण में हमेशा के लिए हो गया, इसका नाम है मध्यस जीवन, इसका नाम है मनन, इसके पहले इसकी जो शुरुआती क्रम है, जब हम शुरू करते हैं, उसका नाम है मनन, ना मनन पक्रिया में क्या है वृत्टी में तुलन होना ये मनन है अध्यन वृत्ति पर उसका दबाव यदी चित पर है तो मनन होने की संभावना नहीं कुंकि मन ağठाप नमनमानिए मन जब रिट्थि का संकेद ग्रहेंट करने योग्डे हुआ अध्यन पूरवक याकृती क्रमपूरवक तब रिट्थि में जो तुलन होता है न्याया-ज्याय-धर्मा-धर्म। यह फंटन करेगा और मन में जो वहार हुआ उसका भी मुल्यंकन करेगा इस प्रक्रिया का नाम मनन अध्यान विदी में अनुब्हों मुलक विदी से इसका उत्तर बताया तो यह हो गया चिंतन और मनन तराकेश बाभी बता ने एक घंटा पंदरा मिनिट वो साथ में और किसी को पढ़ना पड़ेगा लाकेश बहीं ने पहले सबागंटा दे दिया था पर वो आप लोग अहां नहीं ठीक है ठीक है कोई बोल रहा है स्लो है ठीक है स्लो तो कोई क्वेश्चन नहीं है ठीक है क्वेश्चन नहीं है और हो गया ठीक है जी कल उनका एक वो था मनें एक प्रश्ण क्यूंकि हमारे पास दस मिनिट अभी है कमेंट तो पूरी आ गई थी एक मैं उस प्रश्ण को पढ़ देता हूं कल जो वेक्ती पूंजा कार के बारे में बात कर रहे थे वो आया कि in continuation of my query regarding the पूंजा कारोग जीवन after it leaves a human body is say for example I currently have a body with certain external looks and internal character built of वात, पित and कफ और त्रिदोश ये कह रहें कि येदी जैसे मेरा शरीर है मेरी एक अकृति है शरीर सहेद और अंदर शरीर की एक प्रकृति है जैसा मेरा शरीर बताता है कि खफ फित प्रकृति है कफ प्रदान फित प्रकृति है मेरी अब ये कह रहें कि a few births back I had a more stout body and extremely healthy internal character तो कह रहें कि कुछ जन्मों के पहले येदी मेरी शरीर और मतलब मतलब मुटा उसमें ज्यादा रहा परंतु अंदर की प्रकृति मान लीजिये ये जो त्रिडोश का संतुलन ज्यादा अच्छा रहा क्या जीवन उस पुझाकार को रिगेन कर सकता है कि ने ये ना या ज्यादा इस बाउन ज्यादा इस बाउन ज्यादा रहा है कि जीवन की स्थिति से क्या शरीर के दोश तै होते है कि मैं आयरुएट KA तो कोई विष्षश शक्ये नहीं हो जितना थोड़ा सा इसका सुना हूं मैं आपको बता सकता हूं बाकि कोई वेक्ती जो मध्य जर्षिन भी जाने और आयरुएट का भी जानक रहे आपको ऐसे किसी वेक्ति से परामश करना पड़ेगा, करना चाहिए, मेरे अनुसार, आप साधन भटा जारेजी से परामश कर सकते हूं, उनको दोनों पता है, पर ये तो जरूर है कि जो शरीर की जो प्रकृति है, ये शरीर का गुन है, कोई वाद प्रदान है, कफ प्रदान की चीजे, इसका संतुलित रहना भी शरीर का गुन है, पर इसके संतुलित रहने में जीवन के मानसिक्ता का काफी बड़ा एक प्रभाव रहता है, ये हम खुद भी देख सकते हैं, परिशानी होने से शरीर में एक प्रकार के विकार दिखते हैं, और मन के सिती के अनुसार, शरीर की सूती की कम ज़्यादा होना वात हो जाना पित हो जाना कफ हो जाना दोनों ही है क्योंकि मन शरीर के साथ मिला ही हुआ है और जीवन के ब्रहमिज सिती में या जो ब्रहमिज सिती का मतलब मान दीजिया आवेशित सिती में मन में बृती में चित में तो जीवन का जो अगले शरीर आतरा में कफ पित संतुलित थी और अगले शरीर आतरा में क्या मुझे वैसे इस शरीर मिलेगा मुझे नहीं लगता है मुझे लगता है वो उस शरीर के बनावट पर मिद्भर करता है कि किसका शरीर कैसा है और ये भी शिक्षा का इक भाग होगा ये होना चाहिए कि हम अपने शरीर के प्रकृति को पैचाने उसके अनुसार उसके आहार पद्रति को हम सुनिश्चित करें तो हम उस संतुलन वाले इसको आगे ले जाएंगे ने मन यदी संतुलित है तो वो वाली शरीर भी संतुलित रहेगे तो मुझे लगता है वो प्रश्न भी तो ये पुनाव वही वैक्ति पूछ रहें पुनीत अच्छा तो ये पूछ रहें कि पूछाकार पहले का ही बनेगा कि उसके पूर का भी बनेगा भाईया यह मैं करके तो देखाने नहीं तो इसका उतर देना बनेगा नहीं ठीक है इसकी सर्तक्ता को भी हमको सोचना पड़ेगा क्यूंकि अध्यायरहस्य मुक्ति का है तो तो फिर ये इस नम को ये शेत करना पड़ेगा ये डिफेरेंस अच्छा कनेक्शन इस अंस्टेबल आ गया इसमें विए ट्री कनेक्शन फिर आ गया कनेक्शन पर ये जीववस्ता और मानाव के लिए भिंद बनेगा तो फिर उसमें वह एक लंबी प्रक्रिया हो जाएगी उसको मुझे लगता है फिर किसी संदर्व में बात कर सकते हैं या हम फोन पर कर लें आप या राकिश कुप्ता जी से अलग से आप संपर कर लिए इस चैप्टर के संदर्व में यह और कहीं चले जाएगी सर्चा ठीक है कि जीवन में फिर मेल की मेल की बाता जाएगी यह ना फिर वो कॉन सा शरीर चुनेगा फिर मेल हो सकता है फिर को शो में बिन है फिर देश वी डेश में जाना यह सब बहुत सारा वो एक अलग वो है कौत्वल वाले प्रस्त हैं ये तो बढ़िया मुझे लगता है कि हम क्व से भी और श्लो हुए तो हम आपको धन्यवाद और आगे कब मिलना है राकेश भाई बताएंगे चार-पांश लोग आ रहे हैं ठीक है शिष्टाचार के लिए दो मिनिट रुपना ठीक बनता है तो ये मानव भार दर्शन का सत्रावा अध्याए इसमें हम तीसरे क्रम में बैठक कर रहे हैं तो आप सभी को स्वागत है पुना दुपएर को राकेश भाई का फोन आया था कि यदि हम दो दो घंटे में इसको पुरा करें लगबग आठ या नौ प्रिष्ट हमारे बचे हैं और मुझे लगता है कि जो फाउंडेशन प्रकार के जो मुद्धे थे वो लगबग कवर हो चुके हैं और एक अधा दो पुरिष्ट में कुछ होगा तो होगा और इससे संबंदिट यदि कोई प्रश्ण है तो उसको हम बाद में ले लेंगे तो काफी सारे लोग आई गए सबको सिति गती उरुक स्वागत उसी का नाम हरी हर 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 का बताते हैं करनाटक प्रदेश में काफी मैं खुदी सुना हूँ लोग एक दूसरे को पूछते हैं तुम्हारा सित्ति गती कैसा है पूछत कि बाबा जी ने इसको ले किया है कि और एक मिनिट बचा है तीन मिनिच के बत््रिस मिनिट है乾्ष हम लोग रह रहे है है थोड़ा रूरल एक थोड़ा ने काफी रूरल ही है जो सिगनल तीसरे मजले पर हिं है तो हम लोग तीसरे मजले में बैठे हैं तो सिगनल और सूरज दोनों के पास ठीक तो हम लोग इस क्रम को आगे बढ़ाते हैं एक सो 42 नहीं 143 के अंतिम अनुभूती तक पहुंच गया थे इसमें इसके पूर वक्के यदि हम इसको देखें यह शाइद हिलता क्यों है यह इसका स्क्रीन भाएं ऐसा ऐसा यह तो इसको हटा दीजिए एक मिनिट हम लोग फोड़ा जैसे बुख हटा दीजिए इसका वह हिलता है मॉनिटर में और नीचे हो गया आप नीचे रख दीजिए और सोड़ा और नहीं नहीं वह नहीं इसके लेक्षमा एक कंप्यूटर बदल गया तो यह व्योंड़ा कंप्यूटर हिलता यह ठीक हो गया वह ऐसे से फटपटाता रहा है ठीक हैं हम प्रारम करते हैं तीन मिनिट होगे लाइव होके तो इसमें हम पहले अनुसंधान विदी से सादक ने समाधी सायम पूरोट जो भी अध्यन किया अवधारना की प्रत्ती हुई उसके बाद कैसे पानवितापून व्यवहार नन्याएपून व्यवहार तता धर्मपून विचार में पतिश्टित होने के बाद रापक में अनुबूर्ती का पूरा वर्लन को देखा उसके बाद अध्यन विदी में अनुकरण तता अनुसरण वाली करम में हम लोगों ने शुरू किया इसको इसमें लिखा था कि साधक जब न्याएपुन व्योवार तथा धर्म-पुन विचार में पतिष्टिक जब हो जाता है तो जिवन में क्या होता है तो ये अध्येन विधी में ज्यागरती के करम में हम क्या पेक्षा कर सकते हैं उसका जो है एक अनुभूती परक वर्णन यहां पर नागराजी ने दिया है, तो हम मन जब वृत्ति का संकेत ग्रहन करने योग्य होता है, तब सुख, मित्राशा तथा स्ने कानुभव होता है मन को, यह हमने देखा, दूसरा वृत्ति जब चित्त का संकेत ग्रहन करने योग्य होता है, तो चिंतन प्रक्रिया, फल तथा प्रयोजन का फश्ठोना ये देखा, इसमें मैंने दिखी निवेदन किया था, इंगित किया था कि ये आभास की पूर्ण ताकी स्थिती है, तो आपको याद होगा पेज 139 में शायद हमने या जो भी पहले के एक पेज में अल्प विक्सित, अर्ध व प्रहन करने की जो सिती है, ये अल्प विक्सित से जुड़ता है, अल्प विक्सित की ही पूर्णता की सिती है ये, तो अल्प विक्सित का एक बहुत लंबा करम है, तो एक वेक्ति कोई मानव, पूर्ण रूप से मान लीजे, इसमें डूबा है, आपराद का कृत्यों में दुबा है दुगने का मतलब उसी को लक्ष माना हुआ है और उसी को सुपका सोथ भी माना हुआ है उसी से उसकी संतोश और चांती और जो भी होना है होता है और दूसरा वेक्ति एक वेक्ति है जो इन कृतियों में नहीं डुबा है एक वेक्ति है जो इससे आध्यन पूरवक या उपासना पूरवक अभ्यास पूरवक इससे निकनने के लिए प्रयासरत है और मानविय नियमों को स्विकारने के लिए तपर है या स्विकार चुका है स्विक्रति है के अस्तित्यु की जो स्विकृति है इसको भास का है अस्तित्यु की आंशिक्ता की स्पष्ट स्विकृति बराबर आभास यह वही स्थित्य यह जो वृत्ति शित्य का संकेत ग्रहन करने योग विकास को पाता है यह क्या है अस्तित्यु की आंशिक्ता की स्पष्ट स्विकृ इसके बाद वाला बिंदु आएगा हम पढ़ेंगे चित जब बुद्धी का संक्यत ग्रहन करने योग्य होता है तब संतोष जनुगूती होती है फलस्वरूप स्वायत मानव जीवन का प्राधुरूप भाव होता है अर्थात मानव स्वात इंतरित होता है यह अपने में एक साक्षातकार होने की ताकत आ गई या जब जब यह होता है तब तब यह साख्षातकार होता है किसी औप प्रतिती कहा है और अनुभूती इसके बाद तब उसके परिभाशा को हम याद करेंगे तो ये प्रतिती हो गया तो प्रतिती में क्या हो रहा है शित बुद्धी के संक्यत ग्रहन करने योगे हो गया इसके पहले के सिति को वेजी देखेंगे पूर्वकि सिति को तो चित में अभ्यास पूर्वक मानवियता अर्थात नया धर्मशब्द्ध की चित्रन पूरुक सिकृति है और उसका तुलन या उसका विश्लेशन वृति कर रहा है यह इसकी पूर्वकी सिती है उसे भी पूरुमें अलप विक्षित में जो एक प्रकार से एक व्थि अभ्यास में है इना जगरित होना है या मानिता पूरुक हमको ज प्रभावित करने के लिए लगा है तो परावरतन में हम क्या करते हैं कि हम परावरतन के क्रिया में हम अपने शक्तियों द्वारा बाहर किसी क्रिया को नियंत रेते हैं प्रभावित करने के लिए देखते हैं जैसे मैं अभी आपके साथ कर रहा हूं यह प्रत्यावरतन नहीं और जगरती जो है यह प्रत्यावर्तन पूरोखी होना है तो चित के चितरण शेत्र में बुद्धी के वस्तू की जब जिग्यासा कत्ती वरिच्छा बन जाता है और बुद्धी के वस्तू के अनुरूप जब चितरण होता है चित के चितरण में और उसी समय यदि वृत्ती शित के संकेत को स्विकारा है और उसी समय उसी क्षण या उसी महुर्त में मन यजी वृत्ती का संकेत भी स्विकारा है तब यह जाके सक्षातकार होता है उसी के किसी आगे जाके यह हो गया अध्यन यह हो गया सक्षातकार तो यह सक्षातकार के साथ हम फिर क्रमशा इसके पह अर्थात अत्वा साक्षातकार पूरवक किनकी किसी व्यक्ति में precisely कब होगा ये कहना बहुत कठी हिन है हमको अपने में ही इसको निरिक्षन करना पड़ेगा और हमारे में ही वृत्ति चित्त के संकेत ग्रहन करने योग ये हो गया तो ये सादत जो है अध्यन की विधी में श मन वृत्ति चित्त बुद्धी में एना सुक शांती संतोष तता आनन की निरंतरता पाई जाती है यहां पर इसमें इतना हुआ कि सारभौम और सारकालिक विधी से सुक और शांती के स्वरूप को हम पहचान पाए अपने में ही ये ये वाली जगह है चित्त जो बुद्धी विकास है ये किस प्रकार से हुआ है उसके अंतिम या एक परिपक्वस्थिती को यहां पर बताया मैंने जो बता है उसके पहले वालों को बताया बताया मतब यहां जो लिखा है तो इसका विशलेशन किये हैं नेक्स्ट बेज में 144 ऐसे स्वतंत्र मानव में अधिक उत्पा तक इस ब्यक्ति को कह रहे हैं स्वतंत्र मानव मतब स्वतंत्र तक कर शुरुआत यहां से हो गया स्वयम में स्वयम के लिए तंत्रित होने की शुरुआत यहां से हुई तो क्या तंत्रित हुई चित जो है बुद्धी के नियंत्रन में आया कैसे चित बुद्धी के संकेत क प्र papier करहें डि Chinguyan eu summarizes Cindy rock धित्व स्विक्रत्व हुई उसकी अनुसार जीने का निश्था हुआ संकल्प में उस संकल्प पे अनुसार चित्त में पुना चित्रण हुआ ये एक क्रम चली यह इसी को हम किर कहेंगे अध्यन अध्यन के साथ अभ्यास का यही क्रम है तो जाने हुए को मानने का प्रारंबिक स्वरूप इधर से ही है कि हमने जो सक्षातकार पूरवक पहचाना उसके अनुरूप जीने का निष्ठा हुआ बुद्धी के संकल्प क्रिया में और उसके अनुरूप चित्त की चित्रन क्रिया उना चिंतन की पूरवक चित्रन होना उसके अनुरूप तुलन और विश्लेशन होना इसकी एक क्रम चल तीन श्रिनिया थी ये दूसरे श्रिनी के अभी बात आ गई ये अर्ध-vixit आथवा अर्ध-जागरित की यही सिती है इसको अर्ध-जागरित क्यों कह रहे हैं इसके अगले वाकिय में हमको स्पष्ट बनेगा ठीक है तो यही इसके पूर्व के चर्चा में किसी ने ये पूछा था कि ये आत्म बोध रहित संकल ये वही स्थिति है ये आत्म बोध रहित संकल की बिंदु जो है वो यहाँ पर हमको मिलता है इसी स्थिति को अहंकार भी कहा है वास्तविक रूप में अहंकार का होना ये जीवन में अहंकार का पता चलना किस को चित को ये इसी से पता चलता है तो यह आत्म बोध या आत्म विमुक बुद्धी है अभी इस बुद्धी में आत्म बोध नहीं हुआ इसमें पर-स्वरुप बոध हो रहा है इस बुद्धी में पर-स्वरुप की स्विकृति हो रही है यह साक्षातकार पूर्वक्र ठीक है तो यह जो जीवन है यह बुद्धी से तंत्रित है तो पहले के जीवन के तुर्णा में यह स्वतंत्र हो गए यह अधिक उठपादन तथा कम उपभोग में आगए यह ना क्यों क्योंकि इसके पहले धर्मकून विचार में अभ्यास रत होके धर्मकून विचार में स्थापित हुए तो धर्मकून विचार का मतलब है उसके मूल में धर्मकून इच्छा का होना अवश्यक है वही आसकती रहित इच्छा है तो यह यह हम अभ्यास के करम में यह इसको हम जोड़ के देखना चाहेंगे त तो ये तनमन धन के सदुपयोग से जुगता है, तो तनमन धन के सदुपयोग पूरवक चित बुद्धी के संकेत ग्रहन करने योग्या होता है, आथवा चित बुद्धी के संकेत ग्रहन करने के साथ साथ के बाद ही तनमन धन के सदुपयोग का संभावना बनता है, और एजी बनता है भ्रमित्या जागरित ठीक है ये बीच में क्या होता है ये अधियन की विधी में क्या होता है जागरिती के प्रम में क्या होता है उसके बारे में यहां पर जच्छा है तो ये दूसरों के लिए अधिक अधिक जागरिती के लिए पिर प्रिना स्रोथ भी बन जाते हैं यहां हम कर्मदर्शन को यहां पर स्मर्ण कर सकते हैं जहां साथ प्रकार की च्छाओं की बात हुई है वहां अर्थ के लिए अर्थ से लेकर यह अर्थ के लिए मोक्ष अर्थ के लिए धर्म इस प्रकार के मांसिक्ता रखने वाले जितने भी हमको जितने भी मनुश्य इस वेक्ति यह जो स्वतंत्र वेक्ति अधिक उत्पादन कम उपभोग वाले वेक्ति को देखकर प्रेरना पाएंगे जगरती के लिए यहां स्वयम में गुनात्मक परिवरतन के लिए यह अधिक उत्पादन कम उपभोग इस जगे को इदी हम निरिक्षन करेंगे तो यही आसंग्रह की भी जगह दिखती हैं, आप देखे होंगे आसंग्रह काताथ परिभाशाओं में कई जगह उसमें आता है चिन में समरिधी, तो समरिधी परिशे भी यहीं से मिलेगा, ठीक है, और शित बुध्धी को यदि स्विकार लिया, तो स्वयम के अमरत्व की भी स्विक् इसी के साथ जो बहुतिक वस्तों को लेकर जो भय है, जो धन भय है, और जो प्रान भय है, इन दोनों के निराकरण का प्रारम यहां से होना शुरू होता है, मतलब आस सभी ग्रूप में, क्यूंकि यह भी सादर को दिख जाता है, सक्षापकार पुरवत, कि एक रियामर है, यह नहीं मितने वाला, इसका यह सक्षापकार हो गया और बुद्धी में स्विक्रती हो गई, उसी के साथ मैं शरीड हूँ, इससे संबंदी जितने भी प्रांग भय संबंदी कल्पनाय हैं, यह पहले थी, यह सारे एक तरफ हो जाएगा, परंतु यह स्टेटमेंट अपने में absolute नहीं है, क्योंकि वो सारा कम हुए बिना यह सक्षापकार भी नहीं होगा, यह भी है, इना हम पूर्न रोप से भैवीत रहें और सक्षापकार हो जाएगा, इसकी भी संभावना लगती नहीं, तो यह circular है यह, इससे अगले बिंदु में आएंगे, अभी यह लगता है इसमें परयाप्ट इसलेशन हो गया, मन, वृत्ती, चित और बुद्धी एक सुतरता से न्यायपून व्यवहार एवं धर्म पून विचार के लिए सत्य प्रतीती होता है, यही इसके जो पूरो बिंदु इसमें क्या हुआ, मन, वृत्ती के अनुसार हुआ, वृत्ती, चि अनुसार है यहुझा ऍटोर सास्टोर बहुत को शुत्य प्रतीत नहीं है, मन, ईसमें व्योटत को अनुसार हुआ दिआए से आपको ही नियम और निया यह सारे इस सबस्क्राइब शयरे मींदिन रहें प Gravity पेए सब्लिंद ताकि बिंडो मिलता है तो इसको हम आवधारणा के एक सिति के रूप में पहचान पाते हैं इसके पूरों में रीए देखेंगे तो क्या हो रहा है इसका प्रावधारना क्यों कह रहे हैं? क्योंकि अनुभाव मुलक जो बुद्धी में बोध होना है, वो धारना है, वो ही मानवधर्म है और वो आनंद के रूप में समझ में आता है, ज्यान के रूप में समझ में आता है, ज्यान के रूप में समझ में आता है, मतलब बुद्धी मे जो ज्यान है वो जुड़ रहा है कि इस सिति का नाम है अवधागना और यह हो रहा है बुद्धी में यह चितरण में तर्क नहीं जैसे मैं अभी आपको जो प्रस्तुत कर रहा हूँ यह स्थासरध्यन से प्राप्थ तर्क और कुछ आंशिक रूप में मनन है तो यह तर्क से परे एक स्विकृति है यह हम यहाँ पर ध्यान रखेंगे अगले अनुगूती में जाते हैं बुद्धी चित बुद्धी को स्विकारते हुए बुद्धी में अवधारना हुआ आप देखिए बुद्धी जब आत्मा का संकियत ग्रहन करने योग्य होता है तब स्वबोध होता है यही आत्मबोध आत्मबोध से सत्य संकल्प होता है सत्य संकल्प मात्र सत्य पूर्ण एवं सत्य पूर्ण आचरण ही है यह कहां से जुड़ा जो हम अनुसंधान वाले करम में यही उस से जोड़ के देखेंगे तो समाधी तप्त साधक एक वाक्य आता है उसमें इ नायपून व्यवार तता धर्मपून विचार में पतिष्टित होने के पश्चाद ऐसा समाधी तप्तसाधत देव मानविता तता दिवे मानविता के लिए जो शेष्ट ज्यागरिती है उसके लिए चैतन्य पक्ष के को विक्सित करने का आरम कर देता है यह वाली जगह है उस में सक्षतकार होने से हुआ तो दूसरे तो जब तक लगू क्रिया में गुरू क्रिया विक्सित क्रिया के अनुरूप वस्तू का स्विक्रिती नहीं होता है और उसके अनुरूप नहीं होता है तब तक यह जो गुरू क्रिया है जो बड़ी क्रिया है यह क्रिया शील नहीं तो मैं दूसरे को प्रवाइद करने के लिए तो सामानिता हमारा चित्रण उसी के लिए जैसे मैं भी पढ़ा हूँ, आपको पढ़ा रहा हूँ, तो ये पढ़ाने की जो क्रिया है ये प्रभावित करने की क्रिया, प्रभावित करने के उद्देश से ही है, नहीं तो हम क्यामरा के सामने बैठते ही नहीं, ये सक्षातकार में नहीं जा सकता है, ये सभी वेक्ति के करम में ये ये सक्षातकार योग जिग्यासा मुझे में ब करने योग्य होता है उसको फिर स्वा बहुत कह रहे हैं यहां पर स्वा से तात परे आत्मा है है ना क्यूंकि आत्मा को ही मैं संग्या दिया है निर्ब्रांत सिती एकली निर्भ्रमिज सिती में यह मानव यह जो नुभुदर्शन है उसके दूसरे या तीसरे वाक्य में ही हम को मिलता है पहला तो सेंटेंस अब को यादी होगा अब ब्रहम जिग्यासा है उसके बार मैं और मेरे में निर्ब्रहंती अत्वा असंदिक जता के लिए ब्रहम जिग्यासा है तो निर्ब्रहमित सिती कैसे होगा किसको निर्ब्रहमित होना है बुद्धी को निर्ब्रहमित हो क्या हम को मिलती है अल्पविक्सित मानोव में और अर्दविक्सित मानोव में आत्मबोध रहित संकल्प है और ये बुद्धी अपने को दिश्टा मानता है इसलिए इसका ना महांकार किसी एक समय में ये बुद्धी जाके आत्मा को पहचाने का तब उसको ग्यान होगा कि मै मतलब दिश्टा मैं नहीं हूँ दिश्टा तो यह है अंतिन दिश्टा आत्माई है यह बुद्धी को ग्यान होता है आत्म बोध होने से इसके पहले यह इससे अनभिग्य रहता है बुद्धी जैसे अभी हम फिर यह भी सोच सकते हैं कि मुझे तो पता है क्या आत्म बोध हो स्वेम को मुझे चित्य में पता है कि आत्म बोज होना है अभी भुद्धी को ये ग्यान नहीं ये जो भाषा के रूप में मेरे पास तर्क है हमारे पास श्रवन पूरवक अर्थ है जिसके साथ हम इस चम्प्रिश्ना को कर वें है ये अर्थ सक्षात्कार पूरो बुद्धी में जब प्रस्थात्पित हो जाता है ये उस यगे की बात कर रहे है ये भाषा और अर्थ का विभाजन रेखा यहां से हमको समझ में आता है जागरिती में यहीं से फिर अध्यन की शुरुआत तो चित जब बुद्धी के संकेत को स्विकारा तो बुद्धी में आउधारना हुआ यह आउधारना जैसे एक सिटी बनी उसको हम कुछ नाम दे देते हैं आउधारना ही बोल देते हैं अभी के लिए और इसमें आपको बहुत रहीत संकल्प हुआ अब यह जो आउधारना है इसको धारना के अनुरूप होना है इस आउधारना को धारना के अनुरूप होना है इस जगे को विकल्प कहा है हमको एक परिभाशा मिनती है एक टेक्स्ट में विकल्प एक शब्द है जिकल्प के परिभाशा को जब हम देखते हैं तो उसमें मिलता है कि अ-परिपूर्णा उधारना को पूर्ण करने के लिए जो प्रयास है या संकल्प है इसी का नाम विकल्प तो यह परिपून आवधारना है क्योंकि यह अनुभाव के योग अभी नहीं हुआ है पहले कुछ नहीं था मतलब बुद्धी केवल द्रिष्टा रहा एक ब्रहमित्य चित्रन का अभी बुद्धी में वस्तु आ गई अभी इसका आत्मा के अनुरूप होना है तो उसमें जि बुद्धी के श्कृति में होता जाएगा इसी का नाम सक्षाथ मधार घरिया जीवन में वह सक्षाथ का Д quêशाथ में सऻ्कृति में पूर्व के इस-फुर्व के सिथी यह सब होने के बाद बुद्धी आत् rolling को पैचानता है तो इसमें क्या हुआ बुद्धी का संकल्प होता है, हम आगे देखेंगे उसको और वरंदु यही सत्य बोध है, जब सत्य बोध कहते हैं, तो सत्य बोध का मतलब आत्म बोध होना, अध्यान की विदी से अभी हम बात करें, सत्य संकल्प मात्र सत्य पूर्ण एवं सत्य पूर्ण आचरण ही है, हब यह सत्य के सा तो संकल्प हुआ, इसके पहले गुद्धी के जो संकल्प की क्रिया है, भले ही उसको संकल्प हम बोल चाल के भाशा में उसको रेफर करने के लिए बोले, वो उसको निष्ठा का है, यह ना निष्ठा या ध्यान, इसके बाद वो संकल्प कहलाएगा, तो जो ध्यान शब्द ह वो वास्तवीक रूप में बुधी के लिए प्रेयोग होगा है दर्शन में तो अगले बिंदु मायेंगे मन वृत्ति और चित और बुधी अब बुधी ने आत्मा को पहचान लिया तो बुधी हो गया आत्मा अनुशासित आत्मा नुशासुत होने पर न्याय पून वेवाद धर्म पून विचार में सत्यानु भूति सहत सहस्तितो प्रश्ट पतिश्टित होता है तो ये सत्यानु भूति क्या हुआ ये बुद्धी को आत्मा को बोध भी हुआ और सत्य का भी बोध हुआ है ना तो ये जो एक्स्प प्रश्टित हो जाता है इसका मतलब है कि जो शुरुवात में अध्यन के क्रम में जो था न्यायवपून विचार और धर्म विचार उसमें भी परिश्कृती बन गई तो इस वाक्यों को हम ऐसे भी देख सकते हैं मन बृती चित्त और बुद्धी आत्मा अनुशासित होने पर अर्थात आत्म बोध होने के वजह से इसमें न्यायवपून व्यवहार किसमें मन बृती चित्त में तथा धर्म पून विचार करत मतलब बृती में भी धर्म पून विचार हुआ इच्छा में धर्म पून इच् यह अभी जगरित कहलाएगा इसमें यह नंबर तीन वाले बॉद्धिक सिती में हम आ गए यह पहले जो अभी इसके पूर वक्ता बॉद्धिक सिती दूसरा था उसके पहले फ़र्श दो में एक था फिर दो में अभी तीसरे वाले बॉद्धिक सिती में आ गए अभी संकल्प के परिभाशा को देते अगले इसमें अनुगूति में निश्चे आत्मक निरंतरता ही संकल्प ये जो निश्चे पूर्ण स्विकिप्ति हुई इसकी अभी निरंतरता हो गई बुद्धी में क्यूंकि ये बुद्धी अभी आत्मक अनुशासन में आ गया इसके पहले ये हम अच्छा करने जाते हैं ज़्यादा ही अच्छा कर देता है बुरह करते है इसमें से विशंभाग चुतना जिसको सतकर्म कहा है कर्मदर्शन में आप हम याद करेंगे, सतकर्म वाली बुद्धी, एक दुशकर्म वाली बुद्धी है, विश्यान वेशन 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 बुद्धी है, एक सतकर्म वाली बुद्धी है, उस सतकर्म वाले बुद्धी के साथ फिर सम बनता है, चित में, उसका सक्षातकार होता है, कि बन गया तो उसी जगह को फिर हम आंकार और विकल्बी कहे आगे उसमें कुछ संदर बाएगा तो उसमें और कुछ विशलेशन करेंगे निश्यात्मक निरंतरता ही संकल्प है निश्यात्मक निरंतरता ही संकल्प है निश्यात्मक निरंतरता ही बुद्धी में संकल्प उस बुद्धी में संकल्प के साथ निश्यात्मक निश्यात्मक निरंतरता ही बुद्धी में संकल्प उस बुद्धी में संकल्प के साथ नि विद्वादाना ही है तुगू साव धालना की पुष्टी हुई उसमें सत्य बोध होने से उसमें जो दिड़ता है वह भी बना उसके अनुरूप अभी उसको अभिवेक्ट करने का को ना चिंतन वने का हो वोगा और चिंतन सहीद फिर चितरन होगा यह ना इस लगा को फिर च कि यह उसी को इस जगह को परिवर्फन के जगह को एक जगह योगा ऑ्यास भी संग्या दिया यह यह यूगा अभ्यास जो है इसके फूर्मकर बुलट्टत शुरू होता है यह दोनु एकी चीज से हo गया तो यह यह यहां व्योभार का इच्छा में इच्छा का संकल्प का अंभाव अर्थात आत्मा में अत्वा मद्यस्क्रिया में प्रत्यावर्तन ही है इसको पूर्वानुशंगी का मतलब मन वृत्ती का वृत्ती चित का तथा चित बुद्धी का संकेत ग्रहन करना परानुशंगी आगे आएगा परानुशंगी का मतलब अपने से कम विक्सित के संकेत को ग्रहन करना जो शरीर का दबाव मन पर या भाय वेवहार या मैंने आपको कुछ कहा उसका दबाव मन पर उस मन का दबाव वृत्ती पर उस वृत्ती का दबाव चित पर और चित का एक सविप्रितता बुद्धी के साथ बना रहता है तो चित का यदि विशम आवेश है तो उसका दबाव बुद्धी तक नहीं जा पाता, यहीं सम्माध्यस थे तो बुद्धी उसको स्विकार रहा, भले ही सम्म है, तो यह दबाओ फिर बुद्धी पर बना ही रहेगा, चित्त का बुद्धी पर, ठीक, तो यह परानुशंगी, पूरानुशंगी में उसके विपरीत, संकियत ग्रह के लिए मन को लगाना पड़ता है, आध्यन के लिए ध्यान आवश्रक है, यह वही ध्यान, मन के द्वारा जो व्यवहार है, यह विचार में आजाना। ये व्यवार अभ्यास को रोख उता है इच्छा का संकल्प में तो ये चित बुद्धी को द्रहन करने योगे हुआ तथा संकल्पा आत्मा में इसकी जो पूनता हो गई ये जो हम देखे संकल्पा आत्मा में क्या हुआ ये सत्यपून संकल्प जो आत्म बोध है इसकी पूर् अब अभी तक जीतना भी बताया यह होने के लिए क्या होना होगा यह तो ऐसे होने से यह होगा यह बता दिया हॉनोंने इसके लिए हम को क्या करना है इसका संकेत अगले वैसले व्य reminder इसको चुम्ति को प्रेसिमと思ें तेर्ट हुआरो आपराद के आभाव में आश्या का प्रत्यावनतर अपराद का मतलब क्या है परधन-पर नारी-परपुरुश और पर पडान प्रूश में रहना जया-पर पीड़ा में करना या इसका होना और नहीं सोच पाना यह तीज बनती है अपराद मन में भी होता अपराद व्रति आ विछार होने के पहले मन नहीं हो सकता और उसके लिए इच्छा होना ही पड़ेगा चित्रण में इसंकि अभाव में आशा का प्रत्या वरतन होता है मन का नाम सुख और मित्राशा हैं यह काफी तरक संगत लोजिकल और काफी स्ट्रेट फॉरड भी लगता है जब तक पर धन परनारी पर पुरुश और पर पिडात्मक जब तक हमारे में अपेक्षाएं हैं तब तक सने और मित्राशा और सुख होने की संभावना है इन्हें अंत यह जब अध्यान करते हैं तीनों को करते हैं क्यूंकि हमारे जैसे जो अध्यता है यह तरकरी सकता है कि जब पहले न्याय होना, उसके बाद धर्म होना, सत्य होना, तो पहले में न्याय को इपढ़ लो, उसके बाद धर्म को परो, तो इसका कारण है, इसका कारण यही है कि यह तीनों पढ़ने से ही पहले वाला भी पहात लगता है, क्योंकि न्याय धर्म के बिना, धर्म सत्य के बिना स्पष्ट नहीं होता है तो जीवन होने की सामाने स्विकृती भी नहीं हुई तो इंगने की की सामाने स्विकृति भी नहीं तरें तो को we should प्रत्यावर्तन आसकती के अभाव में इच्छा का प्रत्यावर्तन देखें बहुत बड़ा सेट्मेंट है ये चित्व में आसकती नहीं होने से ही इच्छा का प्रत्यावर्तन आसकती क्या है पूरा भौतिक रासायनिक संसार ये ना संपूर्ण जो भौतिक रासायनिक संसार यही आ सकती है, चित्य मैं आ सकती कैसा आता है? मन के दबाव द्षावरा आता है. तो यह बहुतीक राया नहीं, संसार के भी यदि हम इच्छाओं को अपने में निरिक्षन करते हैं, तो इसके भी कई ग्रेट हम पाते हैं, कुछ सुक्षमिच्छा, कुछ कारण इच्छा, कुछ तीवर इच्छा में रहता है, कुछ शरीर समेधना को लेकर आसकती रहती है, कुछ उस शरीर समेधना को बना के रखने के लिए अलंकार को बना के रखने के लिए धन की रहती है, धन से समान की आसकती रहती है, फिर पद की रहती है यह ना जैसे पद किया सकती क्या हो से जैसे अभी मैं आपके सामने अभी बात कर रहा हूँ तो बात करते समय मेरे मैं इस अपिक्षा से बात करूँ कि यह वीडियो के द्वारा मैं मैंने फेमस हो जाओं इस वीडियो के द्वारा आप लोग मेरी बात हमेशा माने यह पद के प्रतिया सकती है, और आप लोग हमेशा मेरे नेंटरंड में रहे यह पद के प्रतिया सकती है. तो ये सारी चीज़ें आ सकती है इच्छा में इन सब के आभाव में होने के लिए क्या होगा धर्म पून इच्छा तो ये धर्म पून इच्छा का मतलब यही ज्याय धर्म सथ्य के अनुरूप इच्छा होने से इच्छा का प्रत्यावत्तन होने से क्या होगा साक्षातकार हो बुद्धी में जाओधारना बना उससे अज्ञान के अभाव हुई संकल्प है तथा अज्ञान के अभाव में संकल्प का प्रत्यावर्तन होता है तो सक्षातकार हुआ इच्छा के प्रत्यावर्तन से उसके पाद अधारना हुआ अधारना होते होते बुद्धी अज्ञान क सिटी में आई इसके पहले गुद्धी में ज्यान नहीं था ज्यान के अभाव में संकल्प का प्रत्यावरतन होता है तो आत्मबोध हुआ अब बताएंगे कि यह जो अपरात का अभाव है यह होने के लिए फिर क्या करना पड़ेगा आता है जो स्टार दिया है विशलेशन उ स्टार दिया है आता है अपराधीन व्यवहार के लिए व्यवस्था का दबाव एवं प्रभाव तता ज्यान रहित बुद्धी के लिए अंतर नियामन अत्वा ध्यान नावशक है पहला जो वाकिय है अपराधीन व्यवहार के लिए व्यवस्था का दबाव यह कहां रहेगा दबाव तो प्रारम में इसको जब मैंने भी पढ़ा तो मुझे लगा यह बाहर होना पड़ेगा व्यवस्था तो उसमें ये तरक आया कि बाहर जब तक व्यवस्था नहीं होता तब तक मुझे में अपरादीन व्यवार भी नहीं होगा अफिर यह जो है क्लासिक चीकन एक प्रॉब्लम हो जाएगा जब तक बहार व्यवस्था नहीं होगी तब तक हमारे में अपरादीन व्यवार नहीं होगा और जब तक मनिश्व में अपरादीन व्यवार नहीं होगा तब तक बाहर व्यवस्था की जो स्विकृति है जो हम श्रवन्श रध्यन पूरवक करते हैं तो दर्शन के अध्यन का मतलब यही है कि उन आचरणों के अर्थ में हमारा स्मरण हो जाए उसकी स्विकृति हमारे में हो जाए उसका दबाव मन पर आएगा कि मैंने तो स्वधन स्वनारी स्व पूरुष दयापून कारे वहार अखंशमा शार्मों व्यवस्था को बोल चुका हूँ स्विकार चुका हूँ इसके बाद परधन परनारी पर पूरुष परपीडा को करना सोचना उसको अनुमोधन करना यह नहीं बनेगा यह आंतरिक ऊंके बार बोलते थे विगत में जो वही रास्ता है वह बता नहीं सकते हैं कि इसे तुमको कुछ मिलेगा की मिलेगा यह ना मतुब्सुकी होंगें कि की नहीं और व्यवस्था में झीएनिक हैन के ने इसको वह नाम बोलते थ है डांबर रास्ता है तार करूड़ डांबर रास्ता इसलिये है क्यूंकि व्यवभार से मुप्त नहीं होना है ये जगह में विगत में इस व्यवहार को बंधन माना, क्योंकि इसमें राग द्वेश दोनों रहता है, तो व्यवहार में राग होता है, तो वो मुह हो जाता है, द्वेश होने से वो अपराद में चले जाता है, ये दोनों से मुप्ति के लिए व्यवस्था का दबाओ, दू उसका विशलेशन होगा, फिर निने होगा कि नहीं मैं ये स्वधन स्वनारी स्वापुरिज दयापुनकारी वहार पुर्वजी होगा, तो ये व्यवस्था का दबाव, फिर उसको मन को उसको सुनना पड़ेगा, क्योंकि वृत्ति उससे विक्सित करिया है, वृत्ति में ये मैं कोन होगया अश्मे वृत्ति, मन के द्वारा जो विवहार हुआ, उसको मुल्यांकित कर पाएगा, वो सही है कि नहीं उसको मुल्यांकित करेगा, ये अपराधीन विवहार के लिए व्यवस्था का दबाव एवं प्रभाव, दोनों, अन्याहीन विचार के लिए समाजि इसी को चरितर भी कहा है, मानमित अपुन आचरण है, तो पहले मनुश्य चरितरवान होगा, उसके बाद ही समबंदों को पैचाने का, उसका चरितर ही ठीक नहीं है, तो समबंद पैचानने के कोई गुझाईशी नहीं, क्युंकि वो जो समबंद जो भी हम पैचानेंगे, वो प्रिय या अप्रिय के अर्थ में ही बनेगा, तो इस समबंद को पैचानने का जो क्रम है, या जो तरीका है, यह अन्याई हीन होने के लिए समबंदों को प्रयोजन के अर्थ में पैचानना पड़ेगा, दूसरा कोई तरीका नहीं है, ठीक, उसके लिए प्रयोजन को कह पाएंगे हम व्यवस्ता में ही पाएंगे तो ये मानवे व्यवस्ता में जागरिती क्रम और जागरिती के तहट मानवे व्यवस्ता दूसरे भाषा में अकंड समाज अकन समाज के मूल मेरी जाएंगे तो जीवन का समान होना, जीवन लक्ष का समान होना, जीवन का करिक्रम समान होना, मानव लक्ष का समान होना, मानव जाती का एक होना, मानव धर्म का एक होना, इते सारे बिंडू हमको मिलेंगे उसमें, ये सारे बिंडूओं के विचार बनेगा, ये विचार बनने से फिर प्रित्ति का प्रत्यावर्टरन होगा, इसमें जो एक पकड़ने की जगए ये है कि इसका कई बार हमारे में भाष्टा और तर्प के चित्रन में रहता है, परन्तु विचार प्रिहितलाब बाला ही होता है, ये भेद करके ये विचार न्यायगर्म सत्य के अनुरूप होता है इसके लिए फिर हम सामाजिक आचरवन को स्विकार के उसको करने का अभ्यास हम करेंगे आध्यन के विडि में अभ्यास पूर्वक उसको व्यवार अभ्यास भी नाम दिया है इसके बाद आसकती रहित इच्छा के लिए अध्यन एवं संसार का प्रभाव आवशक के तो यहां पर अध्यन से क्या तत्पर है और संसकार का क्या तत्पर है यह सु संसकार के बारे में बात हो रही है यह चित्व में पाये जाने यहाँ पर अध्यन का मतलब श्रामन और मनन यहाँ पर इस पर्टिकुलर पॉइंट में जो अध्यन लिके हैं अध्यन इवं संसाथ का प्रभाव होने के बाद क्या होगा यहाँ परहरें पर पहली बार मिलता है उसके पहले अंशिख ध्यान की बात है जो अभी हाप हम कर रहे हैं यहाँ हम कर रहे हैं reads है ये मैंने आत्मबोध के लिए जो गुद्धी का नियोजन है ये ध्यान जिससे ही प्रत्यावर्तिन क्रिया जीवन में सफल है ये नहीं होने से असफल है तो आधियन तो कई बार हमको जो लगता है हम सभी को एक ही नाओ में है इसको मैं मान के बात कर रहा हूँ आपने से कोई लोग नाओ से उतर गए तो अच्छी बात है पर इसमें ये दिखेंगे तो इसमें असफलता का कारण क्या है ये नहीं हो पाना अपना धीन व्यवहार के लिए व्यवस्था का हमारे में ये सामाजिक आश्यरण का प्रभाव नहीं हो रहा है ये आशकती रही दीच्छा नहीं हो रही तो उसके लिए उत्तर यहीं बनता है अभी हम लोग कर रह रहे हैं परस पर विशावे मस्वी दिसे होगा अगे लिगते हैं ध्यान का अर्थ समझने के लिए मन बृ जैसे पढ़ने के लिए ध्यान देना पड़ता है, शास्त्रध्यन के लिए आंशिक ध्यान लगता है, मन जब तक नहीं लगता है, तब तक शास्त्रध्यन नहीं हो पाता है, क्योंकि मन कई जगह पहला रहता है, कई चीज़ें यादा जाती, यादा जाती है मतलब मन का ही लिए आइस्क्रीम याद आ गया तो यह मन का दबाव चित पर पढ़ रहा है वो आइस्क्रीम का स्मर्ण पहले सी चित में है तो ध्यान हट गया उस समय वैसे ही वृत्ती का हट जाना चित का ध्यान हट जाना अब यह कह रहें कि गुद्धी का भी ध्यान नहीं हट ला तो मन वृत्ती चित और गुद्धी को केंद्रित करने से आत्मगोर होता है मन वृत्ती चित को केंद्रित करने से सक्षाथकार होता है मन और गृत्ती को केंद्रित करने से मनन होता है मन को केंद्रित करने से श्रमन होता है इस विरी से इस वाक्य को हम देख सकते हैं अलुभाव ह कहते हैं कि आवधारना तक यह बोध तक अध्याने उसके अबाद अनुभाव तो जिसको पुरशार्त कहेंगे वो बोध तक है। उसके पहले ये दित देखेंगे तो साकषातकार तक सारा प्रयास है। साक्षातकार और बोध होने की जो जगह है उसको बहुत समय ने लगता है ऐसा हम तो सुने हैं आप लोग भी पढ़े हैं यही धे है यही हमारा लक्स है धे क्या है यह मन विट्टी चितु गुद्धी को होके यह क्योंकि इसी से सुक्षान की संतोष जुड़ा है यहना इसे सुक्षान की संतो शानन नहीं जुड़ा होता तो यह धे बनने एक ऑप्षिन भी होता पर इसमें कोई विकल्ट नहीं तो यह हम देखेंगे की अध्यन की विधी का बिलकुल ही एक अलग requirement यहां पर दे रहे हैं पूरा अभ्यास किसका करना है अपराधीन व्यवहार का मतलब व्यवस्ता को है उसको सोचना है на डूसतरे किसी के यम कोये करना है कि मैंने जूट नहीं बोलूगा यह करूंगा यह सारी चीज़ें यद्यपी दिया है मानवहर दर्शन में पर यह यदि करेंगे तो वह understood है कि हम जूट बोलते हुए साक्षातकार नहीं होगा यह तो इससे होता ही है तो और यह स्वाभाविक है एक मनिश्य के लिए सहज गती से एक मानवहर मानव यह चाहता ही इसलिए यह इसको टांबर रास्ता भी कहा है काफी डेंस मैंने लेख है इसमें इसके बाद लिखते हैं अतह यह निश्कस निकलता है कि मानविता पूर्ण व्यवस्था सामाजी का अचरण है ना अध्यन और संसकार के साथी अंतर नियामन अवश्क है जिससे चरम विकास अर्था जगरती की उपलब्दी संबव है इसके बारे में तो बात हो चुकी है नियाई पूर्ण व्यवहार धर्म पूर्ण विचार कि अभी हमारे इच्छा क्या है सत्यके लिए इक्छा है जैसे आप हम जो बात कर रहे सथे को समझने के अपिessä के साथ ये इक्छा स्वयम सत्य स्वरूप हो जाना ये इस्तिती में होता है वैसे ही धर्म पून विचार वृत्ति धर्म के अनुसार ही हो जाना मतलब समाधान धर्म का मतलब है समाधान जो समस्या ग्रस्त सबसे अधिक क्रिया कोई है जीवन में तो शायद वो रित्ती ही, वो तो आज पहले के क्रम में या शायद कल हम लोग थोड़ी सी बात कर चुके हैं उस पे, क्यूंकि रित्ती का ही ऐसा मंज़ से रहता है कि मन की सुनूं की चित्ती की सुनूं, कभी-कभी दोनों अलग-अलग बताते हैं, ठीक है न, तो ये समाधा है, यही क्यों और कैसे का उत्तर है, यही काल-वादी, क्रिया-वादी, निन्रे-वादी ज्यान के रूप में होता है, तो जैसे हमने कोई फसल बोया, और वो नहीं यूगा, ठीक हे मानने य ini, तो इसमें निन्र-वादी ज्यानग हमारे ही उससे उभर के आता है कि आगे हम को क्या करना है यह एक प्रकाल से समाधाना है आज भी हम समाधाना इसे ही दिखते हैं इसके अगले बिंदु में जाते हैं व्यभार में गलती एवं अपराद को न होने देना इसका मतलब यह नहीं होना ही न होने देना का मतलब होता ही नहीं ये भी जागरिती का लक्षन है, व्यवहार में कोई भी गल्ती और अप्राथ, दो भाषा है, अप्राथ का मतलब है परधन परनारी पर पुरुष पर पीड़ा, सर्व प्रतम जो एक सामान जेनरल पॉपिलेशन के बारे में भी हम बात करें, धर्की के अभी 2020 के बारे में, त गल्ती का मतलब है कि किसी संबंद विशेश में जो अपिक्षा है, जो यथारत अपिक्षा मतलब जैसा होना चाहिए, उसको पुरा नहीं कर पाना ये गल्ती, कई बार गल्ती दो प्रकार से होता है, एक तो किसी संबंद को ही हम ठीक से पहचान नहीं पाते हैं, क्युंकि पर सामने वाला जिस संबन में खड़ा है वो उससंबन को अन्यता ही मानता है या उसकी कोई विपरीद ही अपिक्षा है तो उसमें फिर गलती होने की गुंजाईश है परसपर पर तो गलती हमसे हो रहा है कि ने यह हम जान सकते हैं यहां पर स्वयम से गल्ती नहीं हो पाना, क्यूंकि हम आप में से कई सारे लोग नागराजी से मिले ही होंगे, तो पूम नजागरित वेक्ति अभी तक हम एक ही से मिल पाए हैं, उन से मिले हुए सभी वेक्ति, संतुष्ट हुए, ऐसा देखने में आया नहीं, कभी उनके तर लोगों को दिखे, तो इसमें फिर यह बनता है कि यह गल्ती फिर किसकी है, जो पूम नजागरित प्रिकाई हो गया, उनकी है, या जो अस्वन तुष्ट हो रहा है, उसकी है, तो तरक से तो यहीं बनता है कि जो आपूर्न है, उसमें कोई गल्त अपैक्षा है, वो पूम ज्यागरित या पूर्ण विक्सिति का इसे ऐसा कोई अपेक्षा कर रहा है उसका यथार्थ ही नहीं है जो यथार्थ है इसे लिए नागराजी उसको करी नहीं सकते तो उसको असंतुष्टी के रूप में दखता है पर उनके जीवन में जो मुल्यांकन होगा वो गलती के हो गया तो आस्वास के लोगों से पूछते भी रहे उसको उन्होंने नाम दिया था कंसल्टन्सी प्रोग्राम पूछते थे कि हमारे से कुछ गल्ती हो गया तो बताओ हमारे बातशीत करने कई बार शब्दों को चैन में हम कोई एक शब्द का चैन करते हैं जो सामने वाले को भिन्विदी से प्रतित्याव आवास हो जाता है उससे भी मिस्क्म्यूनिकेशन हो जाती है परंतु ये व्योहार में गल्ती नहीं होना का मतलब है कि संबन्त के पहचान में तता उसके निर्वा में गल्ती नहीं होना ये जागरिती का लक्षन है इसे मानव की परसपरता में देखा भी जाता, यह अपनी ही बात्त में, उन्होंने श्वयम देखा ही है, यह ना न्याय धर्म सत्य पूरो जीना ही पूर्ण जागरती है, तो हम न्याय धर्म सत्य के अध्यन से शुरू करते ही हुए, उसका श्रवन करते ही हुए, मनन करते ही, उसके अभ्यास करते ही, उसी का सक्षातकार होके उसी का अधारना होके उसी का बोध होके सत्यकानुबो होके पुना न्याय धरम सत्यका ही हम पुना जीने में प्रमानित करेंगे और न्याय धरम सत्यका सापित हो जाना ही पूम न जाग रहें तो पूरी कहानी इस विधी से आती है इसके तीन चार वि अध्यात्मिक का मतलब है व्यापकवस्तू क्यूंकि सभी आत्माओं के रूप में व्यापकवस्तू को पैचाना है व्यापकवस्तू को इसलिए उसका नाम है आध्यात्मिक बादिक पख्ष का जीवन को पैचानना और जड़ पक्ष को पैचानना, इन तीनों का ही दर्शन होना है, दूसरे भाषा में जड़ क्रिया, चैतन्य क्रिया और व्यापक वस्तु, समझने के लिए वस्तु इतनी ही, इनकी क्रिया शीलता, इनका प्रयोजन, जड़, चैतन्य और व्यापक, जड नई अध्यान का कुल मुद्दा है उसी को यहां पर रखा है सहस्तित्त में अनुभव को प्रयोग करने का अधिकार हर नारी को प्राप्त है यह भी अपने में एक बड़ा वाक्य है क्योंकि विगत कई विशारधारों में यह सुनने में आता है कि जैसे फलाने जाती के लोग ही शासरों को पढ़ने के लिए अनुमति है कम से कम हमारे देश में तो यह रोग रहा है इन देशों में पता नहीं रोग रहा है कि जाती या वर्ग कई देशों में एक पर्टिकलर वर्ग को ही अनुमति है अध्यन करने का फिर हमारे देश में कई ऐसे हमको वो मिलते हैं व पूरे विगत के साथ ही एक नए किसी दर्शन को देखता है उस करम में दिखा है ठीक है अब कुना आते हैं रहस्य के मून में अंकार अत्वा भ्रम ही है तो क्या रहस्य है यह बुद्धी का जागरित नहीं होना बुद्धी जागरित रहने से चित्व बुद्धी के बात नहीं मानता है चित्व बुद्धी के बात नहीं मानने से वृत्ति उस चित्व के ब येलज भूख अपने आपको बुद्धी हुआ कित्रंड में इस तक चित्त में कालपनिक कारोफ होने की संभावना है यह अति व्यापती दोश हना व्यापती दोश तता अव्यापती दोश है काफी बहुत sweeping statement है बहुत बड़ी statement है क्योंकि चित का जो पहुंच का जो शेत्र है है वो बहुत पड़ा है दुसरे भाशा में अभी तक मानलीजी जितनी पुस्तक है लिखी गई है हम जितना पढ़ते हैं यूज चैनल आता है इतना सारा सुचना आता है वो सब चित का ही प्रदर्शन है तो चित का पहुंच संपून भतिक क्रिया संपून प्रकार के जो भी क्रिया we closer to aur भी मूलयन और निर्मूलयन होने की संभाव होना है इसमें यह भी को फिर अभिमान सारा कि किbellियाए ना क्यूंकि आपने अजिमूलयन और निर्मूलयन को ही वह सही मानने इसमें एक जगा बंती है काफी को एक मारमिक स्थान है थोड़ा सा ध्यानाकर्शन के लिए हमारे लिए कि चित्त में जब सही का चित्रन होता है तो सक्षात्कार होता है बुद्धी क्योंकि सम्मध्यास्थ है तो चित्त में होने वाले सम्क्रिया को भी बुद्धी स्विकारता है यह बुद्धी द्वारा हंकार यह क्या हुआ बुद्धी ब्रहमित बुद्धी का प्रदर्शन किस रुप से मिलता है हमको, बुद्धी गलती को तो नहीं स्विकारता है, क्योंकि वो उसका स्वत्व ही नहीं है, बुद्धी सम्मध्यस्त नहीं, बुद्धी सम्मध्यस्त है, परंदु सम् को स्विकारता है ऐसा जीवन सम जीवन ये लगबग एशनान वेशन बुद्धी से जुड़ता हुआ लगता है कहीं उसको डिरेक्ली दर्शन में जोड़े नहीं है पर जैसे उत्रेशना वित्रेशना लोकेशना सहित जो चितरन्या कामनाय रहती है विचार में इसको बुद्धी स्विकारना फिक यह अहंकार है इस अहंकार के होते हुए भी अभिमान का कोई एक अंच उसके अनुपात में हट कोई एक अंच उसके अनुपात में आशकती कि कि किसी एक अंच की होने की संभाव नहीं परन तु इस्तिती में यह जोब काम plung मात्सरी और क्रोड सम्मंदी आवेस नहीं वो तो पहले ही, इसलिए क्योंकि बात्चीत के दोरा नग्राजी से पूछा भी गया कि क्या अधारना में ये छे आवेश हैंगे, क्या शडविकार जिसको कहें, पुलने शडविकार को पहले एक हतम हो जाता है, इसको काबू करके ही साक्षातकार ही, काबू मतलब इससे परे होने की कोई संभावना नहीं, इसलिए उसक्षातकार हो नहीं सकता, तो ये अभिमान में अतिव्याप्ति अनाव्याप्ति दोश जो है, ये चित्व में होना और उसमें सम वाले जितने हैं, उसका बुद्धी ओके करना, ये इस जगे में हम देखते हैं, ये सत्य बोर्त त इसके नेक्ष्ट वाले में, मतलब ये रहेगा किस में, चित्रन में भी रहेगा, और कुछ कमी बुद्धी में भी रहेगी, क्योंकि जिसको मतलब अर्ज अगरिती है, जिसको ब्रहमित बुद्धी कह रहे हैं, ब्रहमित बुद्धी का ताथ पर एक क्या है, क्या ब्रहम है उसको, उसको ये क्या कहेंगे, निशेधनी का ब्रहम नहीं है, विश्यम का ब्रहम नहीं है, सम को सही मानना और अपन आपको ही दिश्टा माम लेना ये भ्रहम के स्वरुप को हम सोचने जाएंगे तो ऐसे ही मिलता है वो आत्मा बूत पूरवर की पूरा होता है ठीक है ना तो बुद्धी के आत्मा के संकेत ग्रहन करने में अक्षम बुद्धी को आंकार कहा है ये बुद्धी में वो शंता नह है यह दूसरा ही पेज है यह साथ देखते हैं ठीक है अगला है चलिए हम आप आपक्षा करेंगे कि अगले वाले पेश से हम वड़ा फास्ट दोड़ लेंगे काफी जो मुठी मुद्धे हैं सब लगव समाप्ट हो जाएंगे मन से वृत्ती वृत्ती से चित्र से बुद् सही इनका परस्कर्णियन प्रेंग है यह तो हम लोग काफी मतलब बता चुका हूं इसके बाद बिलिट आता है मानमेता पून द्रिष्टी सभाव और विशय पर अधिकार पाने के पस्चात ही देव मानमेता तता दिव्य मानमेता के लिए जो शेष प्रयासे उसे करने में सादक प्रोरत होता है यह भी काफी सरज है कि मानमेत द्रिष्टी मतलब न्याय धर्म सत्य की द्रिष्टी सभाव अर्था धीरता वीरता उधारता विशय मतलब उत्रेशना विटेशना लोकेशना मतलब क्या हुआ चार विशय पुरिये हित लाब और धीनता इनता कुरूर ही दिवयमानवी योग जो ग्यान है उसके लिए साधक प्रवरित होता है यह हम को इसको ऐसे समझ सकते हैं उसको क्योंकि इसको हम पहले देखें कि यह अध्यन के क्रम में अनुभव तक की यातरा को दर्शा रहे हैं इसमें और इसके पहले के सत्र में हमने यह सुना था कि अनुभाव में तीनों चेतनाओं का ग्यान समाया रहता है तो दिवयो मानों को जिसको दिवयो मानों प्रमान करेंगे प्रमान के सर पे जो दिवयो मानों है उनके अनुभाव में अधिक कुछ समझ में आ गया जो सत्ता में संप्रत प्रकति जो पहले समझ में आई थी जिसका और प्रमानित करने के क्रम में वह एक भिन चीज है उसमें हम अभी नहीं जाएंगे यह रहस्य मुक्ती पूर्लन जागरित होने तक की बात है तो इसमें इस अधिकार को प्रावत करने के बाद ही यह अनुभव के और यह जो साधक है यह अग्रसर होगा इसमें प्रवरित अगले बुलेट से मिलता है, पुना देखिए, आत्म बोध ही अध्यात्मी कुपलब्दी है, यह अभी तक जितनी भी चर्चा कर रहे हैं, आत्म बोध के जगे ही बात हो रही है, अभी तक आत्म बोध ही चल दा है, उसी सिलसिले से चल दा है, आत्म बोध ही अध्यात्मी कु हमने बोला इसका मतलब व्यापक वस्तु का बोध जो है बुद्धी को हम यह अनुमान लगा सकते हैं मैं अपना अनुमान लगा रहा हूँ मेरा अनुभाव नहीं है कि आत्म बोध के साथ ही व्यापक वस्तु का भी बोध बुद्धी को होता है उसके पहले नहीं होता है व्य के लिए जिग्यासा है ये वैपकवस्तु का बोध होने के पश्चार इसमें अनुभव करने की जिग्यासा बती है ठीक है ना इसी को फिर पूर्ण बोध सत्य बोध इन सारे नामों से भी इंगित किया है इसके लिए और एक नाम है आत्म बोध के लिए समयक बोध एक जगे हम इसके पहले देखे ठे सक्चा संकल्प होता है संक्ल्प मात्र सत्य पूर्न एवं सत्य पूर्ण आशरन ही है ये विए सारा वुद्ध के जगर्थी के बारे में वर्णन है को ना बता रहे हैं आत्माबोध अंतर नियामन प्रक्रिया द्या Rabbod ही आत्माबोध होता है वह के हुने के लिए विवस्था का दबाव यह ना सामाजी खरन का दबाओ और प्रभाव और अध्यनेवन संस्थार का दबाव और प्रभावまた अंतर ट्रूनियामन आवश्यक यहां तक बोले यहां यहां होने के बाद एरी तुम इतना कर लेते हो, तो इसके बाद क्या होता है, अभी यह बताएंगे. अंतर नियामन प्रक्रिया द्वारा ही आत्मबोद होता है जो ध्यान देने की चरम उपलब्दी है सबसे बड़ी उपलब्दी यही है यही जागरिती है ऐसे आत्मबोद संपन मानव की जागरित मानव संग्या है तथा यही प्रमान रूप में मानो, देव मानो, दिवे मानो होना पाये जब अपने जागरती को प्रमानित करेंगे, तब वो मानो चेतना का प्रमान, देव चेतना का प्रमान तथा दिवे चेतना के प्रमान को प्रसुत करेंगे, कब अनुभा के बाद, और ये क्यों है, क्य कि दूरा ही फिर प्रमानित औस जो एक सासी प्रभावशील होता है। हो जाना ही उपलब्दी है ऐसी उपलब्दी बुद्धी को अपलाविद किया रहता है। इसके लिए भाशा दिया है मध्यस्त पूर्ण जीवन। इसके पहले क्या हो आत्मबोर्ध हुआ अब ये एक जगह है जो आपको मुझे बोलना चाहिए मेरे लिए अभी शोद का मुद्धा बना हुआ है कि ये अधारना के अनंतर आत्मा के ओर बुद्धी का प्रत्यावरतन होगा साथ में संकल्प का परावरतन भी होना आवश्यक है तो बुद्धी में आत्मबोर्ध होना उसके साथ संकल्प का परावरतन होना ये होने से आत्मबोर्ध तता ब्रहमान बुद्धी ये आत्मबोर्ध हुआ बुद्धी को ये ब्रहमान बुद्धी हुआ है आत्मा को आत्मा vyaapakosu में vyaapakosu में मतलब सहस्थित में कि आत्मा finally आत्माके अनुभव के दमगर को यह दिभेंगे आत्मा और vyaapak इन दोनों का सहस्थित इसी का नाम योग मिलन की ही योग संग्या लिखा है ना योग की अध्याय', और प्राप्ट योग और प्राप योग, ठीक है, आत्म बोध के पहले तक सारा दूसरा है, योग, वो मतलब क्या कहेंगे, परस्वरुप बोध, उपलब्दी से लेकर बोध, यहां पर प्राप योग हो रहा है, यह आत्मा रपकुस्टू के साथ मिल गया, मिल गया का मतलब है, कि पारदर्शिता बन गई आत्मा की, बुध्धी के भी पारदर्शिता बन गई, इसके पहले बुध्धी की पारभासिता रहती है, इसी का नाम पूर्ण चेतन है, ठीक है ना, तो एक साथी प्रापवशिल हो जाता है, ऐसी उकलब्दी बुध्धी को आपलावित किये रहती है, तो बुध् से हमको यह भी स्पश्ट होता है कि अनुभाव एक है अभी वेक्ती तीन चेतना के रूप में होता है तीनों चेतनाओं का अधिकार बना ही रहता है अनुभाव की जगह बहुत की जगह मात्र उसको प्रमानित करने का करम भी नहीं और वो एक अलग चर्चा है इसलिए हम उसम करना है तो हमको 148 तक करना है 49 50 50 150 क्यूंकि मैं यह सोच रहा हूं कि हम आकरी के चार यह साड़े-चार क्रिया यह पृष्ट है इसको हम कल सबेरे भी कर सकते हैं उसमें तोड़ा फ्रेशनेस ज्यादा रहेगा आपको भी मुझे भी आगे बढ़ाएंगे यह 146 में पहला ब अन्य मानो बानो को मतरा जगरेत मानो कarti है तो ज़को अज्यादा न में ऊक्तर को मतर सकते हैं ज forwards आपके ओन aid गार्या-प्रोट जयागरित से न सब्हा Ugh अनुग्रहा एवं अनंकम्पा क्या है दया एवं करुना तो यहां पर भी देखिए भाषा यूज किया है पूर्वकी पर अनुग्रहा इसे यह मतलब नहीं है कि यह मतलब गुरु ने चाहा तो हमको बने साथ में बिठा दिया और ग्यान करा दिया ऐसे हम काफी जीजों को उसमें हम जाएंगे भी नहीं यहांपर पातर्ता के अनुशूर्वक्त यवस्टू को उपलग कराना या पातर्ता को वीसित करना या योग्यता को विसित करना यही अनुग्रहा तता अनुकम्पा है दयाकरप Arkरो में और वो अध्य पूछते से इश्वर की वह हो जाती है, कई इसमें हम पढ़ते हैं की खरुना पूरवक हो जाता है पर उसमें हमारा स्वक्रपा जूड़ना है, ये स्वक्रपा ही अध्यन पूरव जागरत होना है यह आम लोग इसको सुने भी होंगे कि दिव्यमानो का तो अनुग्रह बना ही कृपा बना ही रहता है के वल सो कृपा की कमी रहती दूसरे बहाशा में पढ़ाने के लिए पीसर हर समय उखलब है स्टूड़न्ट को उसके सब्जेक्ट में इंट्रेस्ट नहीं इंट्रेस्ट ह जब तक इंतस्विक्सित नहीं होता है जीवन में तब तक वो दया कपात्र भी नहीं वना इसका भाशा इसी वनता है इस जगे का फ़रंतोई अपेक्शा की रूप में है यहां पर बताया है नेक्स्ट बिंडू जागरित मानव का मारदर्शन करता ही है यह तो है ही यह बी काफी सरल है कि कौन किसका मारदर्शन करेगा मानव ही मानव का करेगा तो हम जैसे लोग जो जैसे आप हम थोड़ा सा काफी कुछ समय से अदेन किया है हमारे लिए यह सामानिय से वाक्य है परन्तु विगत विचारों के रूप से देखेंगे कौन किसका मारदर्शन करेगा कौन किसको जगर्ट करेगा तो उसमें कई सारे चीजों में चली जाती है जैसे देवी देवताओं में भगवान में इश्पकार की चीजों में तो कौन मारदर्शन करेगा विक्सित मानव ही विक्सित मानव का मारदर्शन करेगा अगला समाजिक्ता की अपेक्षा उसके योग ये वैचारिक सम्मेदन शीलता से है वैचारिक परिमार्जन आवश्रक है क्योंकि समाजिक्ता का संदक्षन संपर्पों एवं संबंदों के निर्वासे है समेदन शीलता का यहाँ पर क्या मतलब है दो चीजे हम पढ़ते हैं संचेतना में एक है संग्यानियता या संग्यान शीलता दूसरा है समेदना या समेदन शीलता समेदन शीलता जो है यदि वैसे देखेंगे तो ये जो साड़े-चार क्रिया के द्वारा वैक्त होना है, फैचान में और निर्वा करने के करब में, इसको सम्मेधन शिलता कहरे है, इसमें दोनों संभावना है, जो पांत सम्मेधनाएं है, उसमें ये ग्रस रहना, दूसरा इसमें सम्मेधन शिलता का मतलब sensitivity के अर्थ मे भी प्रयोग किया गया है जैसे दूसरे के लिए या मेरे लिए जो सुप दुख्का कारण है यही दूसरे के लिए भी सुप दुख्का कारण है इसकी जो स्विकृति मेरे में रहती है इसका नाम दिया है सम्मेदन शीलता तो समाजिक्ता की अपेक्शाथ महचादिक सम्मेद इसके पूरो के अध्यायव में आप पढ़तर के होंगे फरन्तु ये एक हाल में मेरे सामने किसी एक चरशा में आया था कि अब ये समाजिक्ता का ये एक तात्तर ये अध्यन के करम में हम लोग कई बार ले लेते हैं कि समाज के लिए कुछ करना ये एक दिन बस्तू है ना वो व्यवस्था में भागीदारी के अंतरगत मतलब ये भी नहीं है कि मैं इसे यूट्यूब के सामने बैठा रहूं है ना य भागीदारी के सेनी में ही आता है उसके बाद शिक्षा में भागीदारी करना करने का अधिकार दिवयमानों को प्राफ्ति दिवयमानों का मतलब यहां पर अनुबह संपन वेक्ति जिसमें दिवय चेतना की ज्यान संपन नता है अभी मैं प्रमान के करम में बात नहीं करना तो फिर समाजिक्ता का मतलब क्या हुआ? यह व्यवस्ता में भागीदारी, व्यवस्ता में भागीदारी के क्रब में संबंद निर्वाव। उसमें परिवाव व्यवस्ता में भागीदारी, यह समाजिक्ता है, तो दो भाषा आता, व्यववारिक्ता और समाजिक्ता, तो समाजिक्ता कभी-कभी हम लोग समाज के लिए कुछ करने के अर्थ में उसको हम कंफ्यूस कर लेते हैं, यह वो प्रचार और पदर्शन के है ना पुत्ता बिली के पीछे भाग रहा हो उसके साथ दर्शन कभी ना वह सब संस्कृति का भागी है उसके साथ इस प्रकार से एक सार्थक वस्तु का भी इसमें वीडियो आ जाए इस संस्कृति में जुटता है समाजिक्ता का निर्वा परिमार्जित विचार एवं संग्यान पून व्यवहार से ही है यह भी इस प्रस्ट करने कि अंतर तह समाजिक्ता कैसे होगा परिमार्जित विचार से ही होगा और संग्यान पून व्यवहार से ही होगा संग्यान का मतलब ज्यान ज्यान कहां से प्रार एवं अतिमानव्यता को एक साथ लिखाएं। से संपन्न होने तक हमारे में जो होता है इसका नाम है गुनातपक्त परिवर्तन। उसके बाद जो जीवन में होता उसका नाम है परिमार्जन। यहां पर परिमार्जन लिखा है। नेक्स्ट जड़ पक्ष पर जाग्रित मानव सहस्तित्व सहत संतुलन को बनाए रखने के लिए नियंत्रन करने का अधिकार संपर्न रहता है। नेक्स्ट जड़ पक्ष पर जाग्रित में रहते हुए इस जगरिती में जिसको हम पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट जड़ पक्ष का नेक्स्ट जड़ पक्ष का नेक्स्ट करेंगे। परन्तु इसके पीछे नियम नियंत्रन संचुलन की स्विक्रती नहीं है। इस स्विक्रती भी होने से ये सब में स्विकार सुधार होगा। ये बुद्धी में मिलेगा संकल्प के रूप में। अध्रिटता तता निष्ठा के लिए जड़ चैतन्यव व्यापक का निर्भ्रम ग्यान आवश्याद है। इसके पहले इसका बोध है आत्म बोध और सत्य बोध। उसके पहले साक्षापकार पूरो बुद्धी में स्विक्रती है। उसके पहले उसका तफ्ष्रवण मानन के रूप में उसका अध्यन है। तो अध्यन के विदी से देखेंगे तो विचार पक्ष की सैम्यमता के साथ ही हमारे में चित्वसक्तिर का दूसरे बाशा में जब पूर्ण रुख से प्रत्यावर्तित हो जाता है तभी विचार की सयमता की नियंतरता बने तो अनुभव मुलत विदी से इन चीजों का नियंतरत बने रहना और अनुभव होने के लिए इनका परस पर एक दूसरे के नियंतरत में आना यह दूसरा मतल ब्रहं से जागरती, जागरती से प्रमाद नीचे संगशेट में जड चेतया तथा व्यपकशहता के बारे में मूल निर्देश्यक्तत्व दिए गह है ठीक है प्रतम जडि मरण धर्मा चेतन्य अमरत्त्व धर्मा तथा व्यपक नित्य धर्मा है यह तो मुझे लगता अभी तक सबको स्पष्ठ है इना चैतनीक आई अमर है गठन पुन पर्मानु है और ये भी देखेंगे ये पांच बुलेट ये हमको स्पष्ठ है ही ये पुना मतलब जो पढ़ने वाले वेक्ति हैं जो पाठक है वो पढ़ते समय ये जो सुत्र है उनक इसके लिए इसमें दिया है अनेक पर्मानु से संगेटित पिंडिया उनके पर्मानु अनेक पर्मानु से गटित अवस्था की स्थूल संगया है स्थूल क्या है सुक्ष्म क्या है कारण क्या है माहा कारण क्या है तीन चार पांच में दिया है ये ना पर्मानु को सुक्ष लिए रख रहा हूं कि यहां पर लिखाई है तो व्यापक वस्तु से जड़ चैतनिया पैदा नहीं होते हैं यह हम सभी लोग अध्यन करते ही हैं इना सब्था में संप्रक्ति के रहे हैं और जड़ चैतनिया का नित्यता हम को दिखता है जड़ भी अभिनाशी है उसका सित ध में ठीक है न तो और व्यापक वस्तु के साथ इनके संबन को बताया है तो किसी इश्वर इश्वरी ये शक्ति का होना जिससे जीव जगत का पैदा होना और या आत्मा का उसके एक सूतर के अनुसार आत्मा का एक अंश उसमें से आकीस में आना इसमें वापस जाना ये बह च्वाक्यों से आगे केस में चलते हैं निर्पेख शूर्जा सर्वत्र मतलब व्यापक होने के कारण सर्वदा सबको प्राप्त है नित्य सहस्तित्त के कारण क्या होता है इसको बता रहे हैं तो यह पेज 147 है ताइम अभी 452 हो गया हम लोग एक घंटा 20 मिनिट चला लिया है बराबर तो इस पेज को पुरा करके आप लोगों में से कोई मेसेज भी करें तो कि हम पांच बजे इसको रोख सकते हैं क्यूंकि 148 तो 152 चारी पेज भजता है तो आप चाहे तो उसको कल सब्सक्राइब कर सकते हैं इसमें से इसमें कोई लिखेगा तो ठीक लागे तो आप बताएए इस पेज को पुरा करेंगे 10 मिनिट में आज कुछ क्वेश्चन आया है आज कोई क्वेश्चन नहीं तो आज क्यूंकि कोई क्वेश्चन नहीं तो हम पांच बजे बंद भी कर सकते हैं हाँ या ना कोई लिख दे अचा कोई बोलना साड़े पांच सक चलाएं बट फिर कल के लिए कुछ बचेगा ने चलिए देखते हैं इसको पुरा करके ठीक है राकेश भाई या ठीक है बोल देखे एड्मिनिस्टेटर एक में तो और उनका नाम यलो में भी आ रहा चलिए तो पदार तवस्था की इकाईया इसे पाकर सक्रिय है इसे पाकर का मत्तब भाशा है ऐसा कोई समय नहीं है जिसमें पदार तवस्था व्यापक वस्तु को नहीं पाया हुआ है इसमें रहने से तो यदि हम क्यूंकि चितरन में टाइम इकुल टू जीरो से हमको कलप चितरन में होता है ंचाल की अधार पर नने ये वर्ध्य की ट्रिया और काल के वरतमानता की बंसुत करता है मीं हम लोग स्था शूशर करते हैं व्यापक वस्तू में इकाईय पर रहने का तो पहली इकाईय को सोचिट है फिर व्यापक में औरज है कि इकाई व्यापत में संप्रिक्त है मतलब भीगा है इसलिए उर्जित थोड़ी देर बाद हम इस विश्कर्ट पर पहुंचते हैं जब कि हम सुनने के पहले से उर्जित रहता ही इतना ध्यान रखने से सेंटेंस ठीक पकड़ना आ कि अध concern के प्रांवस्ता की काई इसमें रहने से ही सक्षी है प्रानवस्ता की इकाईrespondी स्पंदित किक है नवे ड़्कें यह सपन्धन है यह पदार तवस्था में नहीं दिखा जा रहा है Da विह Also adaptiva इनयृ जो क जो उर्जा इसमेरहने से उकाया उर्जित है्- तो एक दिख, कि यही उर्जा वेक्ट है Specif代れた अवस्था से क्रिया शिल्था के रुपग्त है प्राण अवस्था से क्रिया शिल्था के साथ बड़न के रुपग्त है इसके बाद जीव अवस्था में क्रिया शिल्ता स्पंधन शिल्ता शरीर में तथा जीवन में आशान्धित या संवेदन शिल्ता होने से व्यक्त है आशान्धित मतलब जीने की आशा और उसी व्यापक वस्तुमें रहने से ज्यान अवस्था की एकाईयों में शरीर में क्रिया शिल्ता और स्पंधन शिल् तो व्यापकवस्तु एक होने के बावजूद उसमें क्रिया के गठन में भेद के अनुसार वही व्यापकवस्तु भिन विदी से व्यक्त हो रहा है या उस व्यापक वस्तू में तो व्यक्त क्या हो रहा है कि क्रिया हो रहा है ये इकाई व्यक्त हो रही है ये बहुती एक दर्शन का एक महत्वपुन मारमिक बिंदू है जहां पर चेतना और क्रिया का जॉइन या ग्यान और क्रिया का जॉइन चेतना यसे व्यापक वस्तू क को चेतना भी नाम दिया हैं फिर हम मानव चेतना देव चेतना देवि चेतना भी कुर्ण चेतना में पारदर्षीता का इस तो सब भे हैं क्ल तो ये सितने चीजे हैं क्रिया शीलता, स्पन्दन शीलता, समेदन शीलता तथा संग्यानियता ये उस क्रिया विशेश का प्रकटर है जैसे उसी व्यापक में रहते हुए एक आदमी जगरिते एक आदमी अजगरिते एक आदमी सोचता है कि स्ने क्या है एक आदमी में स्ने है एक आदमी स् अधर उसने में स्मे का भाव करा पारा है न समझा up आ रही उसको ब्यां पुभा कवस्तु को उपलंग करा आ रहे ले को अधर सब्सक्रिंद्ध में कोई परीवर्थतन नहीं हो रहा है तो ये जितने वी कॉलिटीज जित्रिमिया के हैं ना कि व्याप ëकवस्तु के है इसको हम किस रूप से स्विकार सकते हैं इसमें ये भी लिखा है उत्र उत्र विख्षित इकाई में निम्नस्तरिये इकाईयों के गुन विले रहते ही हैं गुन के साथ सबाव और धर्म रहता ही है तो ये गुन इस अर्थ में है कि ये एक qualitative statement है तो इसका ये मतलब नहीं कि प्रान वस्था में फिर लोहे का भी कुछ गुन हमको मिलेगा इसको वर्बैटिम लेने से ऐसा बन जाता है इस पर कुछ चर्चाएं भी हुई है इसलिए समाया रहता है एक शब्ध ये विले रहता है एक शब्ध पर सभाव धर्म तो रहता ही है जैसे मनुष्य में अन्यत कि नवस्थाओं को सभाव धर्म दोनों ही रहता है जियान का उद्धाटन चैतन्य पकशर्थ्वार विचारों द्वारा ही होता है आंचा पर कुन उद्ध गहातिस कर रहा है मनिश ही कह रहा है तो व्यापक वस्थू जियान है ये बोलने वाली एका결 मनिश है जो ज्ञान ह होने का नाम ही अनुभव है तो यह सारी जी चीजों है ये जियान की प्रकटन विचार पक्ष शंसकारों के आधार पर हरास और जाग्रति की और गतित थ सिंग है विचार पक्ष का मतलब मानव में समेलित reports में जिसको विचा पक्ष कहा रहे हैं विचार व्योषार व्येवसाया अनुभाव, उस में से विचारपक्ष का मतलब मन, बृति, चित, तीनों ही अपने संसकार के नुसार, यहाँ पर संसकार का मतलब है, पूर संसकार, पूर संसकार का मतलब है, यहाँ बातशीत करना शुरू के साड़े तीन बजे, तीन अठाइस तक मेरे में जो भी संसकार था, यह 29 तक जो भी था, यह पूरो संसकार, अभी जो है, अभी का संसकार इसमें जूर गया, इस विजी से हमको इसको देखना चाहिए, यह पूरो संसकार के बाद को, तो विचार पर संसकार के अधार पर हरास अत्वला विकास्, जागनियरी का मतल manners क्रास रास है विकास्ट की ओर है तो यदी मने आसकती है मन में, वो विचार में अन्याई ही विचार नहीं है, मतलब अन्याई पुरवक विचार है ठीक है और आसकती पुरवक इच्छा ही भी है और मन में यदी आवेश्य और शरीर का दबाव है मन पर या आगनतु गुंद से कोई जीवन गरस्थ है ये उनके संसकार है तो इसको बाद में जाके विभादन करते हैं या पहले कभी किये होंगे इसी बुख में कुसंसकार और सुसंसकार तो जगरती के अर्थ में संसकार अंततह बुद्धी में पाया जाता है उस क्रसर है मानव और यह हो रहा है विचार पक्ष में जो भी अवस्तिती है इसके वज़े से यह इसलिए भी हमारे लिए महत्वपून है कि हम जब इसके अधियन में मनें प्रारम करते हैं जैसे आप हम है अभी तो हम अपना भी मुल्यंकन करते ही है जो लिखा है उसके तुल पुरे धर्ती पर जितनी भी लोग हुए हैं और बाकी लोग हैं उसके तुलना में कैसा हूँ ठीक है ना तो उससे पता चलता है कि हमारा अपना प्रवर्टी और हमारी अपनी इच्छा विचा राशा की जो गती उसका दिशा उसकी प्रकरदा का एक ठीक ठीक आकलन हम कर सकते हैं यह स्वण इरिक्षन पूरवक हम कर सकते हैं ठीक दूसरों के कष्ट दुख वेदना एवं संकट के प्रती मानव में सम्मेदना होती ही है यह बात हो चुकी इसी को सम्मेदन चीलता कह रहे थी इसके पहले समाजिकता के लिए जो ग्यानानुभूती की सक्षमता अत्व अत्युन के ही है यह बात क vert के सम्मेदन चीजों में ग्यानानमुटी हो सकते है इसी संब्हाबिन के कारी किसमें होता है यह जैनानुबहूती की इसांब्योची कि is जान चाहर कंञामुं park अनों मुल vein होगाग आद चार-पांच मन्दू बसे हैं यहां बिजली भी चली वद्धि की तीन वी इसथी यह परमिट किया है उन्होंने अल्प विक्सित अर्द विक्सित और विक्सित या अल्प जागरित अर्द जागरित और पूर्ण जागरित अत्य अल्प जागरित और उसे भी अल्प जागरित के बात नहीं है तेकिन अल्प विक्सित सारे को एक ही में रखा है तो बहुत सारी स्टेनिया मन जाती है तो ग् मन बृति चित में जो भी संसकार है अन्याहीन विचार का आसकती रहे तिछा का ठीक है ना और अपराधीन लेवहार का इसके आधार पर है ठीक संसकारों का विकास यह संसकार कैसे चेंज होगा यह पूछेंगे तो यह वातावरन अध्यन वह अपने प्रयास पर हमारे आसपा यह मानमिय विजी से हो सकता है यह आति मानमिय विजी से हो सकता है यह जो भी प्रयास ग्यानानुगूति के लिए आमानमियता में है यदि कोई तो आमानमियता से मानमिय गुनों से संपन होने के लिए प्रत्न करेगा यह से मैं अभी अपने बारे में सोचो तो हमारा प्रत तो इस रूप से हम इस वाक्य को अपने लिए स्विकार सकते हैं आगला बुलेट है यह लगता है दस एक मिनिट में हो जाएगा यह लिखे है स्वास्वरूपी आत्मा मध्यस करिया है तो मैं संग्या आत्मा को दिया है यही स्वयम का स्वरूप है तो स्वरूप बोढ आत्म बोढ के बारे में स्वास्वरूपी आत्मा या मध्यस करियां संग्या वरित्प च और वुद्धी इससे आथ्मा सहज अनुबह स्ष्ट करिया है और काफी इस पर भीश्रेशन हो गया है कि मृत्ति मन से चित्व रिधी से बुध्धी चित्व से तथा आत्मा बुध्धी से दिख्शित करिया है। में संतोष अनुब shortages bhrithi में शान्ति के अनुब DAY तथा मन में सुर्फी अनुबूती नहीं है लो ही में मन में कुरे रूप से सुखी होना न पूर्ण जो से शांति हो जाना उन चित में पूर्ण जो से संतोश होना और ब्ड़ी में आनन्द की निरंतरता होने के लिए आत्मा का होना आवश्यक है आत्मा के जगना प्रियाशिल होना जगना भाषा उप्योग नहीं हुआ है पर आत्मा में अनुभव आवश्यक है ठीक है तो अनुभव के पहले इसकी निरंतता नहीं है इसके पहले बुदी तंत्री जीवन में संतोश और शांती और सु दोग यह वोगा हम व्लोग पहले उसमें देखें । तो शान्ती को उइले भी शुक होने का है उफकत अभी होता है house हम लोगों के अच्छा में बन गया की हम लोग इह बड़ीसा पुछ भीमाइडियो बूरे रहने से हुआ नहीं रहते हैं यह वह विकास करने योग है तो में इसे मिल candy करने शर्वी ऐसे हुआ पर इसनने में हम करना होया हिए गुद्ध करा ना उन अनक्टेव विकास करता है aley Mumu हम आएं कहते हैं जो सुकी नहीं है वो दूसरों को सुकी नहीं कर सकता जो सुकी नहीं है वो दुखी ही होगा जिसके पास जो होगा वो उसी का बंटन कर सकेगा काफी कठोर तासे पकड़े हैं इसको मैस्टिफ को गंडे को एना कि अनुभव के पूरु में दुख का कोई मातरा होगा ही और गल्ती और अपराद होने की कोई न कोई संभावना है ही देखे दोनों चीज़े हुई है क्रम से सुक शांती संतो शानन की संभावना कैसे होगा यह भी बताया इनकी निरंतरता होने के लिए अनुभव है और अनुभव के पहले इसमें कोई न कोई चुरुटी रहेगी ही यह भी बताया है दोनों चीज़ें बता रहे हैं है न वो भी बता यह लिखे है अभी बुद्धी को आत्मबोध व्यापकता सहज अनुभव वो यज्याहिुद्धी आत्मा को पहशानता है यही highest बोध है इसी समय व्यापक्वस्तु के बोध होने की बात बनती इसके पहले अनुभव करता है उसके पहले खित-बोधि का उनुभव करता है यही अनुभव समुच्य है इसको अनुभव दर्शन में अनुभव समुच्य के नाम से भी गित किया गया है तो भास आभास और प्रतिती यह अनुभव के पहले हमारे में अनुभव होता है इसलिए अनुभूती के अन्शिक्ता में प्रतिती प्रतिती के अन्शिक्ता में अभास आभास के अन्शिक्ता में भास यह वी वाकिय हम कुर सुनाई देता है तो यह जो अनुभव शब्द है यह आत्मा के प्रत्यावरतन क्रिया तथा जीवन में लगु क्रिया का गुरु क्रिया को पैचानने के अरत में उप्योग किया गया है। यह जो चित्रन से लेकर अनुभव के शेत्र को मैंने उसको अनुभवाया मान लिया। और एक भी संदर में प्रयोग किया गया है इंद्री अनुभव तथा इंद्रियातित अनुभव यह आप पड़े होंगे। तो इंद्री अनुभव वो सब है जो मन में होता है और जो इंद्रियातित अनुभव होता है वो भी अनुभव यह है। विचार एक प्रजेक्शन है जिसमें चित्रन और विश्लेशन समाया है। व्यवहार जो है शरीर के द्वारा जो व्यक्तु करते हैं उसी चित्र किसी मनुभव के साथ फिर उसको व्यवहार कहेंगे। नहीं तो व्यवसाई है वो भी शरीर के साथ रेक्टूने के साथ है। यह चारों मिलकर पिर मनुष्य के आयाम है। तो बुद्धी को आत्मबोध वह आत्मानुभूति का उसार रहता है। इसलिए ऐसे अनुभूति के अनंतर सर्वतों मुकी समाधान वस समच सुलबू। तो यह समाधान सरवपरतम किसको हुआ बुद्धी को हुआ। यह ना समाधान का ज्यान। इस समाधान के ज्यान के फलन में जीवन समाधानित होता है। तो चित में जो जिग्यासा हुआ या जो चीव इच्छा बनी या घर्म सत्य को समखने की गृत्ती में व्यवार को लेकर या धर्म को लेकर या आचरण को लेकर जो भी परिशानिया है यह अंततह बुल्धी में समाधान के ज्ञान होने से ही पूरा होता है इसी को सर्वतो मु समाधान का भी भास होता है फिर समाधान का भास होता है फिर प्रतिती होता है और प्रतिती के बाद सीधा अनुभव ही लिखते हैं भास आभास प्रतिती के अनुभूत्य कई जगह भास आभास प्रतिती एक दो जगह बोध अनुभव ऐसे लिखा है जब बोध अनुभव लिख रहे हैं तो वहाँ पर बोध के लिए आत्म बोध को इंजित कर रहे हैं तो चित्त के साक्षापकार के बाद बुद्धी में स्विक्रिटी होना और उस बुद्धी के प्रत्यावरता एक साथ बताने से प्रतिती और भेद करके बताने से बोध और और बुद्धी ऐसा बंता है कई वार ये भी एक रहस्य सा हमारे लिए रहस्य मुक्ती को लेकर हमारे में कुछ रहस्य बन जाते हैं जो हमको समझने आता है वही रहस्य है तो वो एक थोड़ा सा ध्याना करशन फिर विक्सित इकाई के अनुरूप व्यवहार और विचार से रास की और दबित होता इसका मतलब क्या है कि मानव जीवों के सद्रिश्य जीने के लिए यह भी अविकास है हम अपने से कम विक्षित को देखते हैं यह भी अविकास है कई बार यह अग्यान में भी होता है जैसे बच्चों में भी दर्शाता है करता है जो कमी नहीं इसको देखके सही मानकर हम अपना ले रहे हैं यह बच्पान से ही शुरू है और प्रोड होते होते यह Liblauk हो जाता है यह एक एक विक्सित को देकर एक्षे से अन्दर जीवा रृपने का गई द्हाइं धिया सेंधियों पूरे अंदर जीवन क्रियाओं में क्या होता है बताने की विक्सित और विक्सित में क्या मतलब कैसे होता है विक्सित और विक्सित आसकती वश्ची गुरु मुल्य का लगु मुल्य की और जुकाव है जो अव मुल्यन है और मन शरीर के दबाओ में आना ये वमुल्यन है किसका मन का भी हुआ भृती का भी हुआ क्योंकि मन शरीर से विक्सित है फरंटो जीवन क्योंकि अपने आपको शरीर ही मानता है तो हम शरीर के साथ तदाकार रहते हैं तो इंद्रिय सन्निकर्ष बहुत सारे अपेक्षा है यह रुचि मूलक अस्वादन से संबन दित है उसकी अपेक्षा मन में रहती है यह भी एक संस्कार का जगह है कि हमारा उसमें कितना आ सकती है कितना नहीं इसका दबाव जब वृत्ति पर पड़ा तो यह क्या हुआ लगु गुरु मूल्य लगु मूल्य की ओर जुका हुआ क्यूं क्यूंकि आ सकती है किसमें मन में इसलिए एक जगह यह भी काया नागराजी ने लिख इतना आया है कि नहीं मुझे याद नहीं है कि मन है ब्रह्म तता जागरती का कारण है क्यूंकि मन यदि वृत्ति के नुसार हो गया तो वहां से फिर वृत्ति चितिक नुसार चित्व गुद्धी के नुसार होने कि सिंकला शुरू हो सकती है मन में मनन नहीं मन दित्ति के नुसार नहीं हो पारना या मनन नहीं हो पारना एक बड़ा pause button है मनिश्य के लिए ठीक है तो इशी को फिर अवमूल्यन कह रहे है गुरु मूल्य को लगुमूल्य के लिए प्रयोजित एवम नियोजित करने के लिए भ्रहम का रहना आवश्यर तो ये ब्रहम हम देखे कि चित्रन चित्र में आती व्यापती आना व्यापती दोश के रूप में भी है और इस में से जो सम्चित्रन है जो सही है उसको जो बुद्धी सही शिकार लेता है आंकार के स्वरुप के रूप में उसका नाम 브hamit buddhi है तो डो भाष आया है कि ब्रहम जो है गलत मान्यताए गलत मान्यतां जो है ये चित में है जैसे मैं आपके بारे में कुछ गलत मान लू भोजन के बारे में कुछ गलत मान लू पती-पती संबन को गलत मान लो, भाई संबन को गलत मान लो, यह जो यूट्यूब से प्रजेट हो रहा है, इसी को गलत मान लो, इसको हमने अपना प्रमानिकता मान लिया, यह भी एक गलत मान लियता है, यह भी एक बिसमी चितरण, तो यह सारे का जो बेस है, यह चितरण में चित्रण में यदी समध्य Eggst चित्रण हो पाता है जब भी होता है गुद्धी उसको यदी सही मान लेता है अब उस समय बुद्धी में आपनों बोध नहीं है तो औ। फिर आहंकार कहलाएगा तो उस समय चित्र में अभिमान का अंश रहेगा ही बुद्धी उसका दिश्टा रहेगा परांतु वो एक याग है तो हम लगब दो घंटा सवा पांच बत गये हैं कोई question आया है नहीं तीन question है ठीक है सब लोग ये भी कह रहे हैं कि कल भी करेंगे तो तो मुझे लगता है कि हमारे पास चार ही वह हैं पेज है एक बार देख लो कि ये शायद आगे ये टेक्नोलजी कुछ अद्वांस होगा जिसमें सामने वाले कभी चैरह दिखेगा तो नौ बचके अठाइस मिनिट हो रहे हैं तो हम लोग दो मिनिट के तिक्षा करते हैं दो ये चार मिनिट क्यूंकि हम नौ बटीस दो मिनिट एक्स्ट्रा उपेंगे ऐसाता है सुचे थे सभी को नमस्ते नमस्ते सभी को तीन मिनिट तो मौन वरत रखेंगे कमेंट्स में आप लोग से दूसरी का नमस्ते देख सकते हैं क्षिशन अंत में लेंगे कि वो हां बना सभी लोगा आएंगे क्षिशन और तो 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 गला मने हैं गथिशन अंत में लोगा आएंगे कि हमारे कमरे में एक चिडिया बुच्टिया अभी दो मिनिट बचा है इसमें नौ तीस दिखा रहा है हम लोग सोचे थे कि दो मिनिट नौ बद तीस चक रुख जाए कि सभी लोग आ जाएं तब तक कल से संबंदित थी किसी के मन में कोई प्रश्ण है तो इसको यहां लिख सकते हैं आप कमेंच में आप लोग उसको नोट कर लेंगे और अंत में अच्छा ठीक है राकिश भाई का रहा है कि साड़े नौ कोई शुरू करें तो हो गया नौ 31 हो गया तो सभी को नमस्ते और और हम क्रियाों के बारे में रह्स्रי मुक्तियत थी तो जीवन तिर्याओं के ही स्थिति और गत्ती कुछ लोगों ना हारी हदिका है जीवन क्रियाओं के ही स्थिति अंतिम सत्र को प्रागम करते हैं आत्सवेरे मेरे मन में एक बात आई मुझे इसको आपके साथ बात बराखे दर्शन या किसी भी दर्शन का विश्लेशन पस्तूत करना काफी एक ग्रैविटी एना एक गंभीरता मुलत कार्य है क्योंकि जो अभी वेक्ति होती है दर्शन का जो सम Pittsburgh होता है वो दर्शन-कार किसी दृष्य को देखकर और उसको सामने वाले को सम प्रेशन मतलब समझाने योग्य बनाने के दृष्टी से लिखे रहते हैं परंदू बोलते समय ये स्पष्छ होनाशे हमको कि उसकी सीम Marriage क्या है लॕ बैप्दी गत्व इसमें सष्छी करना चाहता हूं कि दशन को व्याथा करना जो तीन आनूसार्थ है घर पीछले दश उसोर सोओ मेरी अध्यन में मेरे सामने आया है आज के दिन जो मुझे बिल्कुल ही सही लगता है, वो अगले एक दो वर्षों में कई बार बदला भी है, कई बार उसमें और कुछ परिश्कृती भी आई है, तो सुनने वाले को ये ध्यान में रखना चाहिए, कि जो कहा जा रहा है, वो आपके लिए सोचने विचानने के ल अगले वर्ष तक उपलब्द हो जाएंगे, इसके साथ ताल में बिठा कर आपको अपने निश्कर्शों पर पहुंचना चाहिए, और यहां से जो, यहां से या कहीं से भी, कोई भी आपको उसका जोभी रख्ती करते हैं, संप्रेश्ना की, तो वो आउधार्णा ही बनता ह और आउधार्मा के स्थिती में मानविय दिश्टी, विश्चे और सभाव एक प्रकार से इनका ज्यान हो जाता है, और इनकी प्रतिती भी हो जाती है, इसका मतलब यह अधिकार में आना शुरू हो गया, यह अधिकार में आ गया, ऐसे स्थिती में साधत या अधिन करता आपको पाएगा, इस स्थिती में तहे हुए निशकर्श ज्यादा स्थाई है, इससे अधिक स्थाई फिर बोध या आत्म बोध के स्थिती में ही पाया जाता है, और अंतिम में परिवर्तनी यह जो निशकर्श है, यह फिर अनुभू मुलक विरी से ही प्राफ्त हो सकता है इसका यह मतलब नहीं कि इसके पहले जितने भी निशकर्श बताए जाएंगे, वो सभी पर प्रश्मिशन लगाना है हमको, जो शब्दार्त या हम शब्दान उशासन के साथ जब चल कर बात करते हैं, जैसे बात करते समय हमने और किसी कुस्तत का, किसी वाक्या का संदर्ब संदर्ब के साथ बात करना फिर बनेगा, तो मुझे लगता है कि शब्दान उशासन और उसके साथ परिभाशाओं के अनुशासन के साथ चलना ही सही रास्ता है, कब से कम आउधारना तक या आत्वबोद परिया, इस सिती में आ सकता है कि मैंने इसको ऐसा देखा है, और ज लिखा है और ऐसा मैं सोचता हूँ, क्यूंकि हमारे सोचने का जो भी जैसे मैंने कारब में कहा, हमारे सोचने का जो भी निशकर्श है, ये कई बार बदलता भी है, कई बार परिश्कृत भी हो, और कई बार हमारे साथियों के साथ बैठ कर ऐसा लगता है कि हमने जैसे सोच और निश्कर्ष पाया और इन साथियों ने जो पाया इसमें भेद है और ये एक अच्छी बात क्यूंकि इसी से मुझे लगता है हमारा शोज भी आगे बढ़ सकता है इनी बातों के साथ हम पेज नंबर 148 से पुना प्रारम करते हैं 147 तक हमने पुरा कर लिया आखरी सत्र है हमारे पास दो घंटे हैं और पांच प्रुष है इस पहम आगे बढ़ाएंगे पहला इसमें जो अनगूती है यथातता से भिन मानेता ही ब्रह्म है इस वाक्त के क्वेजी देखेंगे तो यथातता क्या है ये कौन बताएगा जिसने यथातत को देखा है समझा है उसके पह में उसका बोध हुआ है तो यथातता से भिन जो भी मान्यताएं जीवन में पाई जाती है और ये मान्यताओं का यदि सीमा एदि हम देखेंगे तो चित क्रिया के रूप में समझ दाता है तो इसी को फिर जीवन या जो भी सादक है या समझने वाला वेक्ति मानाओ इसी मा कर्म में मान्यता है उसके लिए वो समझ के रूपने प्रतित होगा बढ़ा जैसे आप मुझे कोई बात समझ में नहीं आती है आपको आती है मेरी जो उसकी समझ बनी है वो मेरे लिए सचाई है आप लिए वो भ्रहव ठाजिए तो यह विक्सितिकाई या ज्याज्यत बनते भी है और ये दिखता भी है कि ये ब्रहम था या ये ब्रहम है दूसरों में भी दिखता है कि ये ब्रहम हो सकता है परन्तु जो हमारे में मान्यता है हम को नहीं दिखती है वो हमारे लिए समझ के रूप में दिखती है तो इस वाक्य को हम येसे भी देख सकते हैं यता त तो यह एक बिंदो काफी एक पावर पैक्ट अनुगूती दूसरा रास की सूचना रहते हुए भी विकास के स्पष्ट ग्यान एवं निष्ठा के आभाव में मान विवस्ता पूर्वक अर्थाद ब्रह्म पूर्वक पतन की और गतित यह रास की सूचना कैसे मिलेगी जिसको यथार पता का ग्यान है उनसे हमको रास की सूचना मिलती है जैसे हमको अभी पता चला जैसे भी इस रहसे मुक्तियत ध्याई के द्वारा कि मन जो है यह शरीर के दबाव में आके रास की और गतित है इसकी सुचना मातर होने से हमारा मन ऐसे गतित नव हो ऐसा देखा नहीं जाता किसी-किसी में होता भी होगा कि हरास की सुचना मिली और उसी के साथ मन पूर्ण रूप से पूर्वाने शंगिक हो गया तो फिर बहुत अच्छी बात है इसी को फिर उस मन का संस्कार कहेंगे या उस जीवन का एक संस्कार या सुसंस्कार कहेंगे परन्तु सामान्य क्रम में यही दिखता है जैसे हमको पता है कि अपमान करना गलत है पता है का मतलब उसकी सूचना है बाशा के रूप में उसका श्रवन है परिवर्तित होना यह अभ्यास अत्वा उपासना पूर्वकी होगा तो हरास की सूचना रहते हुए भी विकास के स्पष्ट ग्यान तो विकास का स्पष्ट ग्यान मतलब जागरती का स्पष्ट ग्यान तो स्पष्ट ग्यान कहां से शुरू होता है शुरू होता है आभास से क्योंकि सहस्थित्त की आंशिकता की स्पष्ट स्विकृति ही आभास यह परिभाशा हमने कल भी स्वरण किया था यह यहां से शुरू होता है यहां पूर्ण ग्यान अनुभोग को इंगित करें पूर्ण ग्यान एवब निष्ठा तो निष्ठा जो है यह बुद्धी की स्थिती है बुद्धी की अवस्ता है आउधारना पूरवक्त जो संकल बनता है उस आउधारना के अनुभूप यह यथार्टता वास्त बुद्धी की जो निरने होती है बुद्धी में उसका नाम है निष्ठा ठीक ना इसी का नाम है ध्यान ऐसे वेक्ति को हम कहेंगे कि ये ध्यान के स्थिती में है क्योंकि बुद्धी जागरित हो गई उस समय ध्यान के स्थिती में होने से क्या हो गया है, चित्थ जो है ये बुद्धी प्रत्यावर्तन्या आत्मा के आत्मा में अनुगों होने के पाश्याथ बुद्धी उसके पूर्णागी एगा तो यह इस इस बिंदू पर अगला इसी का विशलेशन दिया है हमने थोड़ा सा जहना कर्शन के लिए अच्छा कनेक्शन इंस्टेबल आ गया ठीक है हम लोग नदी किनारे हैं और यहां वह बहुत चलती है तो कनेक्शन भी आगे पीछे होता रहेगा यहां से ब्राड़कास कर पा रहे हैं आपनी में बड़ी उपलब दी है तो पुना अपराधीन व्यवार के लिए सार्भों व्यवस्था की प्रेरना तो बहाद जब तक सार्भों व्यवस्था ना हो तब तक यह प्रेरना कैसे होगा तब इसको साधना के रूप में हमको स्वाइम ही करना पड़ेगा बहाद से जब विपरीत दिशा में दबाव आ रहा है तो ये सारभोम व्यवस्था आंतरिक दबाव के रूप में काम देगा हम दो भाषा को देखे दबाव एवं प्रभाव तो ये अपराधीन व्यवहार के लिए फिर व्यवस्था का प्रभाव इसका मतलब क्या हुआ अप पर नारी पर पुरुष और पर पीड़ा है सामाद्य रूप से भारत देशे देश में तो नारी सवA पूरिष्य की सिख्रत्य प्रमप्रागत विदि से है ही परंँ उसका विचार नहीं होना या सौन की श्विकर्टी होना और् अपने में एक आप लोग उसको सुने ही हों बोकात दो कि जो हैं इसके होने के लिए क्या करता पड़ेगा? इसविकार आ पड़ेगा। क्योंकि सारभों व्यवस्था या अखंड समाय सार्भॉ को सफिकार उसके पहले नियम में जैसे अभी Colin विटी की जैगरियती हुई वृत्ति के प्रत्यावर्तन के साथ नियम की स्विकर्टी होती है नियम की जगर्टी होती है और फिर हमारा जो विचार है ये न्याई होता है इसका मतलब क्या हुआ कि तुलन में न्याया न्याय की दृष्टी की स्थिर्टा बन पाई उसके पहले न्याय की अपेक्षा रहत बनाई हुआ है क्या कि न्याय कैसे हो सकता है उसका जो आधार है वो गलत है तो न्याय का आधार एदि देखेंगे हमने कुछ मान लिया है चाहे वो धार्मिक विधी से हो या सामिधानिक विधी से हो ये जो आधार है प्रत्यक वेक्ति के चित्रण में है स्मरण के रूप में उस आधार पर फिर वृत्ती में तुलन होता है, विशलेशन होता है कि यह न्याय हुआ कि अन्याय हुआ, आज के पीनल कोड के अनुसार, परंतु सारभौमिक नियमों को, सारभौमिक व्यवस्था को यह दि हम स्विकारते हैं, तो वृत्ती उसका विशलेशन करेगा, और उ होने के लिए सामाजिक आचरन को स्विकारना, तो सामाजिकता को हम कल भी बात किये थे, कि संपून संबंद एवं संपरकों का निर्वा, तो प्रादम में तो संपून संबंद एवं संपरकों का निर्वा हम समरन पूर्वक यार देख कर भी कर सकते हैं, जिसको अनुकरन कह परन्तु उससे अधिक यदि करना है तो उसके मूल में उसको समझना पड़ेगा क्यूंकि धर्म ही सामजिकता के रूप में होता है तो धर्म के स्पष्टता के बिना सामजिक आचरन का कोई तिकने का जगा हमको मिलता ने इसलिए कल भी हम यह कहा था आप मैं हम ही बोल रहा इसलिए संपूनता की अध्यन टुकडे-टुकडे में हम विश्लेशन करते हैं परन्तु अंततह संपूनता को लेकर ही चलना पड़ता है तथा धर्मपून इच्छा के लिए अध्यन एवं सुसंसकार का प्रभाव आवशक है यह धर्मपून इच्छा क्या हुआ आसकती व चित्रन चेत्र में अस्थित्व को लेकर जित्ती भी मान्यता है मतलब संसार को लेकर जित्ती भी मान्यता है और उसमें प्रत्य किकाई के साथ संबंध को लेकर मान्यता है यह तीन प्रकार के चित्रन के शेत्र है यह जो तीन चित्रन है पुना सुक्ष्म कारण और ती वर प्रदान हो सकता है इतना रेंज है चित्रण वापस आ गए तो यह connection यहां पर एक ही signal चलता है तो हम उसी के भरोसे हैं को हम दर्म पूर इच्छा पर थे तो यह आ सकती भी निच्छा यह लिए अध्यन के लिए तो बताई है श्रवन और सक्षत का इसके संयुक्त प्रक्रिया को अध्यन के तो श्रवन भी होना पड़ेगा अपरादीन वयवहार करने के लिए बीश्रवन आवश्यक है अन्याहीन आपने में पाते हैं तता अग्यान रहित बुद्धी के लिए अंतर नियामन का प्रभाव आवशक है तो ये अज्यान रहित बुद्धी का मतलब इस बुद्धी में यदि हम पूर्ण रूप से ब्रहमिज सिती का देखेंगे तो बुद्धी चित्र में होने वाले सम विशम दोनों ही क्रियाओं का विश्टा बना रहता है उसमें से विशम को नकारता है और आप यदि हम बुद्धी को ही दिया गया तो कौन अपने को शरीर मानता है इस प्रशन करेंगे हम तो जीवन मानता है उसमें भी एजी देखेंगे तो फिर बुद्धी मिलता है क्योंकि Ś्थिती में आंकार और इस आंकार का जगना या इस आंकार में वस्तुखाना जड़, अपने आप तो ये अघ्यान रहिद बुद्धी के लिए तो ये बुद्धी में जो अग्न है किसका अभी आत्मा का अग्न नहीं हो बुद्धी को ना के लिए अंतर नियामन का दबाव या प्रभाव आवेशक सिद्ध होता है तो फिर इसी का विश्रेशन आगे है अतहब परसपरता में जो व्यतिरेख है उसके उन्मोलन के लिए तथा परसपरता में विश्वास को उत्पन करने के लिए जो जागरती के लिए प्रथम सोपान है परसपरता में विश्वास को उत्पन करने के लिए जागरती के लिए प्रथम सोपान है तो मनुष्य मनुष्य के बीच विश्वास स्विकार होना यह अध्यन पूर्वक होता है यह जागरती का प्रथम सोपान कहने है यहां पर जागरती आनुभाव के लिए परयावाची नहीं है ऐसा नहीं है कि उसके पहले यह जागरती म इस प्रकार से विश्वास को हम सोचते हैं उसका श्रवन है उसका तर्ख है कि विश्वास का मतलब क्या है इसको आप हम एक दूसरे के साथ संपरेशित करते हैं तो इस प्रकार से विश्वास की स्थापना विश्वास को सोचना विश्वास का अभास होना उसका उसके बाद विश्वास की स्विक्रटी होना सक्षात्यार गुर्वक्त उस उस तस पश्षात वो स्थापित होना यहां तक की बात है जिसके लिए मानवेता पून आचरनेव समाजिकता वो पहले ही उसका हम अभ्यास किये ही रहते हैं तो यह उपर उसमें न्यायपून व्यवस्ता सहस्ते तुरूपी सत्यपतिश्टे शिक्षा तो स्वयम में होगा तभी बाहर होगा तुमकि कल हमने इस वक्त को पढ़ा था कि जिसके पास जो है उसी का बंटन करता ह विश्वास और विवस्ता की समझ नहीं है ते रा सेमाफ का जो करम है वह आवरतन शील्ता के आधार पर होता है आवर्तन शीलता का क्या मतलब है यह प्रत्यावर्तन और परावर्तन का जो चक्र है जीवन में स्थिती गती क्रियाओं का इसको फिर आवर्तन अत्वा आवर्तन शीलता कह रहे हैं इसकी दो सितिया हैं, उसको हम देखेंगे आगे, प्रत्यक मानव जगर्ती ही चाता है, किन्तु ब्रहमवश राज को प्राप्त करता है, ये काफी सरल है, इसका कारण मन बृति चित गुद्धी और आत्मा के बीच आवर्तन एवं प्रत्यावर्तन क्रिया एवं उसके प्रभ आशक्ति हट अभिमान और अहंकार इचले प्रयोग हो रहा यहां पर आवर्तन, तो ये जो है ये ब्रहम है, आशक्ति एक ब्रहम है, हट एक ब्रहम है, फिर अभिमान एक ब्रहम है, और अंतता अहंकार एक ब्रहम है, ये ब्रहम की अलग-अलग स्थितिया है, आहंकार भी ब्रहमित बुद्धी ही है, परंतु इस बुद्धी को कुछ पता भी है, और कुछ पता नहीं है, वैसे ही चित का, वैसे ही वृत्ती का, वैसे ही मन का, तो ये आवर्तन और प्रत्यावर्तन होने का मतलब है, कि मन में आसकती न हो, मन वृत्ती के नुरूप हो गया, ये प्रत आपने विशलेशन से तदाकार होके या भाशा बनेगा जिवन अपने ही विशलेशन या व्यवहार विचार से तदाकार होके चित्व पर डबाव डाले हुआ है तुचित्व उसके नुरूप इच्छा या चितृत करने अब शूकी क्यों है यह वाइसर वर्था यह पश्ट होता नहीं उसको आपके हाथ में है फोन उसको खिड़की के ऊपर रखे नेक्स्ट टू डट अलुमिनियू यह नहीं तो मानन के फोन को उपर लना पड़ेगा नीचे क्या दर है कि थो मिनीट होगा नहींने दो मिनिकों नेट्वर्क को नीचे है रिसे मत geldi हम्म ल­क कंटिनु करेंगे तो यह आवरतन तथा प्रत्यावरतन की सबस्तता रहे त typ यह आवरतन तथा प्रत्यावरतन की स्पर्श्था इसकी पूर्व की इस अब हासे अवेश आइश्व को सब्सक्रियों को पाया जाता है यह सब्सक्रिये काम बहुत और मुध यो इस तेनों के सभू पें हैं सब्सक्रियों Karl नियुक्त पधात्मक है कौन से मद मादसर्य और क्रोध कि इसमें और एक छोटा सा हम लोग observation कर सकते यह उसको एक खिड़की में वह aluminum plate के पास रखने से मिलेगा उसको उसी खिड़की में तो इसमें से यह हम देखेंगे एक चोटा सा observation लोब काम और मोह यह तीनों ही क्रम से मोह मन के प्रती दूसरे के मन के प्रती लोब दूसरे के धन के प्रती और काम दूसरे के तन के प्रती है क्रम से एना मन धन और तन से संबंदित जो समोहन है यही फिर मन में आवेश के रूप मिलता है और यह जो बागी तीन है मत्सर मतलब दिखता है और ये जो बाकी तीन है मत्सर मतलब दूसरे के मन के प्रति विरोध कुरोध मतलब भाय घटना के प्रति विरोध और मद का मतलब है कि स्वैम का ही अधिमूल लेने के प्रकाद से ये यहां पर हमको दिखता है मद, मात리 और क्रोध में इन सब के मूल में आवेश है यह जो मन में है उना आवेशी मनों मानों के लिए दुख का कारण है क्योंकि दुख की जो स्थली है यह मन है तो मन में जितना आवेश नहीं है यादि हम अपना यदी भारशा देने जाएंगे, यह दरशन में नहीं लिखा है, अपने एक परामर्श के लिए, मन जितना आवेश से ग्रसित नहीं है, उतना ही वो सुख के करीब है या उतना ही सुखी है, हलाकि सुख दुख में मातरा की तो बात नहीं होती, परंतु यह गुनात्मक भाशा है, तो इसमें अगला बिंदू, आवेश के मूल में हट, मन में जो आवेश है, उसके मूल में वृत्ती में हट है, वृत्ती में जो हट है, उसके मूल में चित में ब्रहम है, चित में जो ब्रहम है, उसके मूल में बुद्धी में अहलकार है, दूसरे भाशा में, बुद्धी ब्रहमित है इसलिए चित में ध्रम है इसलिए वृत्ती में हट है इसलिए मन में आवेश बना हुआ है यही आवर्तन है इसको हम जस्ट दो कदम पेले ही बग किये थे अब हट के परिभाशा इन सारे परिभाशाओं को एक बार पढ़ लेते हैं हट अपने विचारे व्यवहार से यह कहां पर है विचार में यह हट किसजीड का विचार है व्रिटी मन कदे मुल्यांकन करता है वह मन के द्वारा जो भी doing power फ्रकट हुआ इंदि विडिसे वेवहार करने के लिए निरने देने के लिए बात दे है वो यदी न्याएक हो जाता है तो वो न्याएपून विचार क्यलाएगा तो दूनों में भेदिये है काम प्रजनन या yovan संबेद्ना ग्रिया में सुख पाने की प्रवर्ती की काम संग्या है परिभाष आपने में एक बिंदु आता है कि यह जो यह राती के लिए विए अवेशच क्रिया आया घटना है मनुष्यमानों परंप्रा में तभी तो परंपरा बंती है और यह चीज प्रजानन जो है हमको तरान वस्था में भी दिखती है जो फर्टिलाइजेशन की जो प्रोसीजर है तो इसमें भेट क्या होगा यह काम जैसे हट जो है न्याई आचरण न्यायपून विचार में परिवर्थित हुआ काम किसमें परिवर्थित होगा वो संतान प्राप्ति के के लिए या यवन पीडा से निवृत्ति के लिए वो परिवर्तित होगा ठीक है ना तो अध्यन के करम में सरुपरथम हमको जो प्रहत्ता करेंगे जैसे मैं मान दीजे प्रहत्ता करता हूं कि मेरे में मान विए दिश्की विश्य और सभाव पहले आ जाए यह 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 हम पाते नहीं कि यह आ गया तो इसको फिर प्रमानित करने के लिए सोचेंगे इसके बाद फिर अतिमान्यता की बात आती पहले ही दिन से करुणा का अभ्यास तो नहीं बनेगा तो और वो घातक भी है कि हम करुणा का अभ्यास बिना करुणा के अधिकार के करुणा का अभ्यास करन नहीं चाहता है या हम गुरु बने योग नहीं हो और हम चिश्य बना लिए तो यह एक प्रकार से आउट ओफ टर्थ दयाक रुपा करुणा बन गई इस जगह में यह दी देखेंगे तो यह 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 प्रणागराजी से बात हुई तो तर यही मिला कि यह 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 प्रयोजन के अर्थ में इसलिए फिर वो स्वतनतर्ता की शेनिया दिया है आप यह जब हम अबहाद दर्शन देखते हैं उसमें मिलता है कि जैसे इसमें भी आया था स्वतनतर मानो हम स्मरन करेंगे चित जब बुद्धी के संकेर ग्रहन करने योग के विकास को पाता है तो चित बुद्धी के नियंतरनाद में आता है यहां से स्वतनतरता का प्रार यह पूर्ण स्वतनतरता है तो यह स्वतनतरता का ख्रम इस रूप से है यह स्वतनतर होने का प्रयास ही फिर हम अध्यन पूर्वक श्रवन मनन पूर्वक शुरू करते हैं जिसमें सरो प्रतम यह है कि मन का प्रत्यावरतन हो जाए और वृत्धी के नियंतरन में आ जाए मत तो इस प्रकार से यह बड़ेगा, क्रोध, स्वयम के अक्षमता का प्रदर्शन ही क्रोध है, आप सब सुने ही होंगे, यह सब परिशे शिवर में बातचीत होती ही है, तो क्रोध में क्या हो रहा है, एक बोलचाल के भाषा मेरी बात करेंगी, तो एक आदमी अपना होशावास खो जा रहा है, मतलब हमारे विभाद का हम मुल्यांकर नहीं कर पा रहे उस समय, यह इसलिए कहना अवशक है, क्योंकि कई बार हम देखते हैं कि क्रोध का प्रदर्श प्रवर्टन लाने के लिए जगरित्वक्ति कर सकता है, जो क्रोध का प्रदर्शन उसमें मन खोया नहीं है, उसका उप्योग किया जा रहे है, उसको प्रभावित करने के लिए, ओही परावर्तन के लिए हम परिभाशा का अभ्स्मरण किया थे, स्वशक्ती से भाई रहे को प्रभावित करना ये नियंत्रित करना ये प्रावत्तन है मद अस्त्यता के प्रति मान्यता की पराकाष्टा ही मद है ये भी अपने में एक बहुती थोस है ना सॉलिड एक परिभाशा बिला हमको इसको यह हम हम अपने लिए यह जांच कर देखेंगे निरीक्षेन पूरव है फिर भी में श्रेष्ट हों दूसरी जदा इसका परिभाशा ऐसे आया है इसकी दख्या आई है कि हम अपने ही कारे को हम श्रेष्ट मानते हैं ये ना जो आप पूरो के अध्याय में पड़े होंगे ये ना कि मन शुब्द मानव विश्यों को श्रेष्ट वृत्ती तो अपने ही चितरन को ज्यान मान लेना ये बुद्धिक शिवख उसके पे़ने है बिर्टिक शुब है उससे भी यह दी नीचे है तो मनक शुब उससे उनीचे को यह езжส suspects में थे मुग्ध हो जाना ही एं है इस यह क्या हो गया दूसरे मनसे किसी दूसरे व्यक्ति से प्रभाव में आकर हम गलतियों को भी नहीं देख पारें उस वेक्ति का सही सही मुल्यांकर नहीं कर पा रहे हैं यह मोह लोब पातरता से अधिक विशेश विभूती के प्रती उतकट वांचा एहमं प्रयास ही लोब है यह विभूती अपने में एक सॉलिड जैसे कोई बताता है एक समय में कोई साथ हुआ है थे नागराजी से मिलने 1980s में तो उन्होंने कहा कि आपकी परिभाषा है हतोड़ा जैसे है तो यह और एक हतोड़ा जैसे एक परिभाषा हमको प्राप्त है लोब के लिए आगे बढ़ते हैं मतसर दूसरे के हरास एवं पतन है तो उतकट कामना वो प्रयास मतसर यह यह इर हमको ऐसा लग रहा ही कि उसको ऐसा नहीं होना चाहिए था यह इर्शा है इसके तुलना में स्परधा एक शब्द है जो पॉजिटिव अर्थ में यूज़ हुआ है दूसरी के विकास और अच्छे गुणों को देखकर हमारे में ऐसे कामना जगती है कि मैं भी ऐसा हो पाऊ मैं भी ऐसे खिती कर पाऊं मैं भी ऐसे अच्छा विवार कर पाऊं मैं भी ऐसे अच्छा अभिवेक्ट हो पाऊं मैं भी अच्छा अध्यन कर पाऊं जगरित हो जाओं यह स्परधा है स्परधा पॉजिटिव है इर्शा नेगिटिव है मतसर यह है कि हम दूसरे का विकास हम उसे देखा नहीं जा रहा है तो उसके पतन के लिए फिर हम या तो हमारे में अपेक्षा बनी या उस अपेक्षा को हम अभी वेश्ट करके उनको रोकने के लिए कुछ किया जो बोलते हैं कि आगे बढ़ने नहीं दिया पीछे खीच लिया ये फिर मत्सर अहंकार जो है आत्मा से विमुक था देखिए अहंकार जो है आत्म विमुक बुद्धी है इसकी दो सित्या है अल्पविक्सित और अर्जविक्सित दोनों ही आत्म विमुक है कि शरीर मूलक प्रवृत्या है इसी को आवरतन क्रिया भी कहा गया है इसके पूर्व के उसमें और मन में मित्राशा आवेश के जगा मन में क्या हो जाता है मित्राशा मित्राशा के स्थान में क्या है मद मासर क्रोध है ना इसके जगा क्या आ गया मित्राशा आ गया वृत्ती में विचार तो हट के जगा वृत्ती में विचार होता तब उसका नाम विचार दिया है, तो सारी जो जीवन की परिभाशा है, वो फाइनली अनुभो मुलक दी गई है, पूरवान शंगीक विधी से जीवन की परिभाशा है, वैसी ही चीत में इच्छा, उसके पहले चीत में इच्छा नहीं होता है, उसके पहले अभिमान होता है, आसकती होती है और बुद्धी में रिधंबरा रिधंबरा का मतलब है सत्य से परिपून बुद्धी जो हमने वहां पर देखा था सत्य बोध आत्म बोध से सत्य संकल्प होता है सत्य संकल्प मात्र सत्य पून एवं सत्य पून आचरण गी है ये एक भाशा हमको मिला था वही रिदंबरा बुद्धी का प्रारंभ है। और वह मूलब विल्यश्या पर कहलाएगा, आत्मा में अनुभौ प्र्माद ये सारे परावर्तन क्रिया के रूप में। तो प्रत्या वर्तन के प्रत्यावर्तन नहीं होगा तो इसमें क्रमशे आशा विचार इच्छा रितंबरा और प्रमानिक्ता का संग्याब देना बनता नहीं है तो यह प्रत्यावर्तन प्रावर्तन में पुना यहां पर संबंद स्थापिद्थ हो रहा है इसी श्रिंकला को आगे बढ़ा रहे हैं एक टाइम चेक कर लेते हैं अर्थीस मिनिट हो गए यह दूसरा ही पेज है आज खतम ही कर देते हैं इसको यह मुझे लगता इसके बाद में सरल हो जाएगा हर पेज में ही लगता दूसरा पेज कम समय लगेगा देखिए क्या होता है मन एबं वृत्ति के मध्य में ब्रहमित मनकृत वातावरन के दबाव से दुख तथा इसके विपरीट वृत्ति एबं मन के मध्य में वृत्ति के वातावरन के प्रभाव से सुख की उपलब देखिए दबाव और प्रभाव को यहाँ पर प्लेस किये हैं इसके पहले दबा इसे लिए कहते हैं वाथावरां का दबाउ अगलतु कुल्ड का दबाउ वह अगे यही सिंक लाव बढ़ेदे शित्थी एबंचित्थ के मद्धे में वृतिध्ट वातावरा शीह डबां से उ शांती किसमे वृत्ति में तता इसके विपरी चित एवं वृत्ति के मद्द में चित्त सहत वातावरण के प्रभाव में शांती के उपलब्दी रहेगा और जब अशांती है तो इसका मतलब है कि वृत्ति चित्त के अनुसार नहीं हो पा रहा है यहीं अशांती है तो अशांत कौन ह हो रहा है व्रित्ती हो रहा है हमारे विचार अशान्त है क्यों कि हम जैसे इच्छा किये हैं उससे विचार सेटल नहीं हो रहा है विचार दूसरे किसी चितरन को फेला देता है या दूसरे किसी डिरेक्शन में जाता है यही अशान्ति है जैसे हमको यह काम करना नहीं करना है यह करूँ नहीं करूँ इसका संतुष्टी का मतलब… शानती के रूप में तो जब जब वृत्ती चित के संकेत को स्विकार पाया, तब तब जीवन में शांती का नुबह होता है, परंतु ये सार्भोंग सारकालिक नहीं, हमारे चित्य के नुसार ये वृत्ती होता है, जब जब होता है, तब तब ये शांती महसूस होती है, कि वो मैंने अध्यन के पूर्व अध्यन प्रत अध्यन में एक स्थिर्था और फाइनली अनुवव मुरण ऐसे उसको क्रमशा हम देख सकते हैं चित्च और बुद्धी के मध्य में चित्चकृत वातावरन से असन्तोष तठा beispielsweise विप्रीष बुद्धी एव्द्धी सहतोष भातावरन से सन्तोष की उश्रब देख़ियो सन्तोष आना फिर इतना असान गेम नहीं देख चित्चृत और बुद्धी के मध्य में चाल के भाश्यां में हम जो बोलते हैं कि मैंने इतना कि उसके बाद भी thi क्रेंस Truly मिल रही है यह जो संथुष्टी यह चित्य है जीवन चित्य कि मुल् contribute करके बोलका है कि सब्थो फा लिए इसके बाद भी संतोश ने क्योंकि जो भी पाया वो मन और वित्ती के सरका है, खाना या वाटर बेड या गाड़ा, गोड़ा जो भी बोलते हैं, ये सारे इसलिए फिर कह रहे हैं कि सुविधा संक्रा में सुख नहीं है, ना सुख नहीं ये का मत्ब क्या है, संतोष नहीं हो सकता, सुख ये रही है तो इच्छा है, उसके पूर्ती से भी संतोष नहीं हो सकती, उसके पूर्ती से शांती होगा, और इस उच्छा के पूर्ती से भले ही संतोष जैसे प्रतीत हो, उसकी कोई स्थाइट तो नहीं बनेगी, ये ना, जैसे ये हम ये मान नहीं कि ये मेरे मन में एक अलपना आजा साम जमीन दिख रहा है, यह सारा मैं प्राप्त कर लो, तो यह भी सुक और शांती के स्रीणी में ही आएगा, यह संतोष को छुएगा, मगर उससे संतोष की उपलब भी संभव नहीं है, वैसे ही बुद्धी और आत्मा की बीच, चित्त और बुद्धी के बीच में तो दबाव है यह असंतोष है, बुद्धी और आत्मा के बीच क्या होता है, बुद्धी एवं आत्मा के मध्य में आत्मा का ही वातावरण पाया जाता है, क्योंकि आत्मा मध्यस्त है, इसका क्या मतलब हुआ, बुद्धी का दबाव आत्मा पर हो नहीं पाता, क्या दबाव है और फिर उसका मद्यश्त होने का मतलब है कि ये अनुग हो जाना तो उसी को फिर मद्यस जीवन और मद्यस पून जीवन दो विदी से बताया है तो आत्मा पर क्या हुआ बुद्धी का प्रभाव सम्विशम प्रभाव हो नहीं सकता यह वातावरन प्रभाव पून रहता है तो आत्मा का प्रभाव हर समय बुद्धी पर रहता है और य के बुड़्धी फिर आत्मा को दबाने पाता है की आत्मा को मध्यस्तका है तो आत्मा के लिए परिभाश्य यह बहता है कि जिसपर विश्म का कर बन सिध्ध्य नहों एला जिसपर कोई आधातनओ इसका नाम आत्मा है इह चोक भी नहीं है कुछ किया नहीं जा सकता। तथा तो यह वातावरन प्रभावपुन रहता है तथा आत्म भिमुक बुद्धी सहस्तित में अनुबह सहजानुंद की अनुबुद्धी करती हैं। तो आत्मा के अनुरूप जो बुद्धी हो जाता है, वो अंतर नियामन पर क्रियाद्वारा, एना आंकार के बुद्धी हो जाता है, वो अंतर नियामन पर क्रियाद्वारा, एना आंकार के बाद आत्मा बुद्ध जब होता है, कब फाइनली बुद्धी में आनंद की तो जीवन की और एक क्रिया का संतुष्ट होना बचा है इसको हम जीवन के अलग-अलग क्रियाओं के संतुष्टी के रूप में भी देख सकते हैं तो त्रिप्ति एक प्रकार से जीवन क्रियाओं के अनुभाव का गुच्छा है, इसका समुच्चे है, इसको समिलित रूप से जीवन भोगता है, अनुभाव करता है इस प्रकार यह सपस्ट हुआ कि जागरित जीवन में मन और वित्ति के योग से सुख, तो हम पुरा कर चुके हैं, वित्ति और चित के योग से शांती, चित वो बुद्धी के योग से संतोष, सता बुद्धी और आत्मा के योग से आनन के अनुभूती होती है, यही जागरि तो फाइनली जागरित कॉन हुआ गुद्धी जागरित कौन हुआ पुरा ही जीवन हो रहा है देखिये आत्मस अका बुद्धी में बुद्धी सत्ता का चित में चित सत्ता का वृत्ती में तथा वृत्ती सत्ता का मन में पूर्ण तया अवगाहन होता है यहां पर आवर्तन का जो उपयोग है आवर्तन शीलता के अर्थ में उपयोग किया गया है दो भाशा है आवर्तन और आवर्तन शीलता इसमें बेद क प्रवानित होता है तो जब नहीं होता है तो दुख अशांति असंतोश और अनानन और जब हो जाता है तो आनन शंतोश शांति तथा सुख इसको परेप्ट बार अलग-अलग विदियों से इसी प्रक्रिया को दर्शाय गया है कि फाइनली यही रहस्य मुप्ती अगला इसमें बिंदु बुद्धी के लिए आत्मानु भुती तथा व्यापक्ता का बोध चित्त के लिए सत्य बोध पूर्ण बुद्धी का चिंतन वृत्ती के लिए यथार्त चिंतन पूर्ण चित्त का विचार और मन के लिए न्याय पूर्ण विचारों का मनन ही पूर् पाउर पैक्ट लाइन है, यह ना, देखिए, बुद्धी के लिए आत्मान भुति तथा व्यापकता का बोध का उसर, बुद्धी में जब आत्मा का बोध होता है, यह ना, आत्मा बोध होता है, बुद्धी आत्मा का बोध करता है, तो क्या होता है, बुद्धी आत्मा का अ तो व्यापक्ता का बोध ही सत्य बोध है, समाधान का जो बोध होता है, वैवस्था का बोध होता है, उसका नाम है समाधान का बोध, या वैवस्था बोध, वैसे ही निया बोध, नियम बोध, जीवन बोध, ये इतने प्रकार, ये बोध में इतने वस्तुओं को प्रकार के बोध नित्ते वस्तुओं को गिनाया है ऐसे सत्य बोध पूर्ण बुद्धी है ना के लिए शित जो है चिंतन करता है कि ये बुद्धी में ये जो बोध हुआ उसके अनुसार जीने का संकल्प होगा क्या बोध हुआ नियम न्याए धर्म और सत्य सत्य का मतलब जीवन भी आ गया और व्यापकुस्तु का भी बोध हो गया ये पूरा वस्तुदत सत्य आ गया स्थिति सत्य भी आ गया इसको वस्तु स्थिति में लाने के लिए फिर चिंतन करना पड़ेगा मतलब इसको कैसे जीएंगे मतलब इस गुद्धी में संकल्प होगा कि क्यूंकि यही सच्चाई है यही यथात्य संकल्प होगया यह सत्य संकल्प होगया इस सत्य संकल्प को प्रमानित करने की विधियां उभरती है इसका नाम है चिंतन इसका प्रयोजन जो है वो चिंतन होगा उसकी जो तरीके हैं वो चित्रण है और उसको प्राप्त करने का क्रम है वो फिर विशलेशन आएगा वृत्ती के लिए यथा तचिंतन पून्चित्त का विचार वृत्ती इसका विचार कर रहा है क्या विचार कर रहा है इसको कैसे प्राप्त करना है यह सारा फिस विज्जन की जगह हम आ गए करमं के देखेंगे तो भुधिमे यह आत्मा में घ्ञान हुआ labeled उस ग्यान का प्रभाव बुधिा पर वुझार्टी विवक विवेक कोदे से चिंतन तक जो है इसको विवेक संग्या फिर इस विवेक का विवेचना होता है इसका नाम है विज्ञान तो यह विशार में हम आ गए चिंतन पुनशित का विशार का मतलब विज्ञान में आ गए विज्ञान को भी सामानी रुप से विज्ञान को कालवाद लिखा है कि दो तीन जगे इसके संदर बाता है पदार्त विज्ञान अटो है व्थिक लिग्यान दूसरा आता है मनोज रोषारि में और तीसरे का नाम है अध्यात्म विज्ञान नहीं मुटन है मुटंत मैं मिजने limits विग्यानGA का इंग्लिश में बोलेंगे तो, मैं जब पहली बार इन शब्दों को देखा, मुझे बड़ा अच्छा लगा, इसलिए याद आया आज, आध्यात्म विग्यान का मतलब spiritual science हो गया, और मनु विग्यान का मतलब psychological science, उसी में behavioral science है, उसी में organizational science समाया है, क्योंकि मानसिक्ता, mentality समझ बिना व्यवहार और व्यवस्ता समझ में नहीं आएगा, तो mentality से ही driven है, behavior and organization, उसके पहले material science है, तो करम से जड़ संबंदी science है, चैतन्य संबंदी science है, और चैतन्य का व्यापक में अनुभूत होने का science है, ये तीन sciences है, प्रक्रिया हैं, इस रूप से, विग्यान विचार मे आ गया, और मन के लिए न्याएपून विचारों का मनन, ये जो न्याएपून विचार व्रित्ती में हुआ, उसका मन मनन करता है, अध्यन के करम में जो मनन शब्द का प्रयोग है, इसका विलोम, सरोपरतम शास्रध्यन, उससे जो सूचना बनती है, ये चित्रन में और वि तो ये जो शासरद्जन हुआ, इसके अनुरूप हमारा विचार होना, ये मनन प्रक्रिया है, यही व्यवहार अभ्यासे, इसके अनुरूप जब हमारा विचार हुआ, तो मन क्या होगा, इसमें मन का प्रत्यावर्तन हुआ, अप्राधीन व्यवहार, अप्राधीन व्यवहार मन में होने से मन न्यायपून विचारों का मनन करेगा तो मनन फिर अध्यन की विदी में घूमी हो गई और अनुभो मूलक विदी से एक स्थाई स्थिती हो गई है ना ये फिर हम इसी को अध्यन की विदी में अप्स्ट्रीम इसको साधने के लिए हम जो करते हैं उसको फिर मनन नाम दिया ये इसलिए क्योंकि मनन शर्द आगे आपको शायद इसी सिलसले में आगे अपना अभ्यास दर्शन को भी रखा है या कर्म दर्शन उसमें कहीं आएगा आपको मनन तो इसमें और उसमें भेद ऐसा करना पड़ेगा ठीक है और मन के ल क्योंकि रहता है गृचा हें और जोड़ी तता आत्मा का प्रत्यावरतन होना के द्वारा दे व एवन दिव्यमानमेता का ज्जान होता है क्योंकि कल हम बात किये थे कि अनुभव एकी है इस्थिति में दो अनुभव नहीं है तीन अनुभव नहीं मानोंका अलग Guess में दे dirty पूर्णता का काषप पूर्णता के स्वरूप वह के साथ इसको करमिक रूफ कर्ते हैं तो यहां पर जो वाक्य लिखने हैं इसमें इन तीने चीनों चेताओं का ग्यान होना यहां बात हो रही है उसके बाद उसकी प्रमानित करने की श्रिंखला बनती है इसलिए फिर मानोव और जीविव मानों में ग्यान में भेड नहीं है अभिवेक्ती में शेष्टा की श्रिंकला बनेगी, यह ना, वो फिर एक अलग क्रम है, जो हर अभ्यास और कर्म अभ्यास और परमपरा में क्या आवशकता है, उसमें वो सब आंकलन है, जैसे नागराजी कई बार बोले, वो स्वयम दिवयमानों थे, तब यह तो दिवयता को लिख पाए, तो यह पुस्तक सरवप्रतम लिखी गई थी 1932 में, उसमें उनका जो लेख किया है, वो 1970 का है, 1970, और कुछ भाग तो 68 का भी लिखा हुआ है, और यह अभी हम जिस रूप में माना वहार जशन को पढ़ रहे हैं, इसका जो संसकरंट से, इस रूप से, अनुभ 1978 की बनी हुई है, जन्मरी, फेब्रोरी, ऐसा कुछ रेट है, यह शायद सागर में, मद्यप्रदेश में चापी गई थी, तो MP से कोई लोग सुन रहे हैं, तो सागर में यह चापी गई थी, सरवपरतम, आज कल राइपूल में चलती है, 2004 से, तो उसमें यह दी देखेंगे एक तो दिव्य चेतना का ग्यान हुआ है, क्यूंकि दिव्य मानवीता के बारे में लिख रहे हैं, उसके बाद 1980 के दशक में सारे दर्शन तयार हो गया, अनुपा दर्शन और कर्म दर्शन और अभ्याव दर्शन, उनका सारा टाइप सेट तयार हो गया, परंतु संदर्ट के लिए है कि ये तीनों चेतनाओं का ग्यान अनुभाव में समाया है, उसके लिए एक आपको प्रमान नहीं कहना चाहिए, पर एक आधार ये बताया, नागराजी स्वयम बुनते हुए, कि वो अभी तद दिवी चेतना को प्रमानित नहीं कर पाए, दिवी चेतन का ज्यान संपन होते हुए भी, उसका ताथ पर ये क्या है, ये एक विचार विमर्ष और आगे गोश्टियों के लिए बता है, ये इसको यहीं पर रोक लेते हैं, आगे आखरी बिंदु इसमें, एक गंटा हो गया, तो पानी पी लेता हूँ, कुमारे पास एक गंटा बचाया, तीन पेज है, थोड़ा दोड़ा, आत्मा मध्यस्क्रिया होने के कारण प्रभावी रहता है, क्योंकि दबाव सम विशम में ही है, अनुभो प्रभाव मध्यस्क्रिया होने के कारण प्रभावी रहता है, क्योंकि दबाव सम विशम में ही है अनुगो प्रभा मद्यस्तोने के तारण दबाव मुक्त है अनुगो सहज निष्ट प्रभावी है ये तो हो गया आत्मा के उपर सम्मिशम का प्रभाव नहीं पड़ता बुद्धी के लिए आत्मानु भूति तथा व्यापक्ता का बोद ये हो गया ये लाइन तutarit Tenkriya ही है तो वो जागरिट कैसे हो गया और मुझे समझ में नहीं आ ता ही है तो इसके मून में रहस्यके बताने की प्रत तंक्रिया है रास्की और गतित्मानों को अन्यों का विकाशिल होना रहस्य में लगता है जबकि इसमें कोई रहस्य नहीं है रास्की और गतित मानव भी उनी साधलों का उपयोग कर रहा है, जिन साधलों का उपयोग कर दूसरा व्यक्ति विक्सित हो रहा है, अर्थात साधन वही है, एना मात्र उनकी प्रयुक्ति की दिशा में ही अंतर है, के बल डैरिक्शनालिटी का परक है, तो ये बड़ा ऐसा नहीं कि कोई व्यक्ति जैसे आध्यन में ज्यादा हिश्टावान है, या किसी को अवधार ना हो गया, किसी को अनभव हो गया, कोई प्रमानित कर रहा है, कोई पहले से कर चुका है, हम नहीं कर पा रहे हैं, दूसरे लोग नहीं कर पा, इसमें कम पड़े ये पूरे के पीछे जो कारण ह कोई मूल शम्ता में कोई कमी नहीं है, इश्वरिय कृपा में कोई कमी नहीं है, प्रकृति की कोई गलती नहीं है, उसके गठन में कोई भेद नहीं है, प्रतिक जीवन का एक ही गठन है, और साधन है, और साधन को एदि देखेंगे, तो दो साधन है, अंतरंग साधन और भ पुर्वान शंगी में लगाना है, वो उस जीवन की अपनी जागरती क्रम है, उसकी अपनी यात्रा है, उसकी अपनी इच्छा है, और बही रंग साधन को भी कौन से अर्थ में लगाना है, जिसको तन और धन कहेंगे, जो धन प्राप्त है उसके हम क्या करेंगे, जो तन प्र कि लिए पर्योग होगा तुछ और यही आगे है इसे को से संस्कार भी का है तो यह वाकी भी काफिछ है आगे आपमा तथा उसके वातावरन परेंसम तथा विशम का दबाव नहीं पढ़ता है क्योंकि आत्मा बाइदेफिनिशन मध्यस्त है तो उस दिन विकल्प पर शायद कुछ प्रस्थिती हुई थी अभी तक ने उसको सुन नहीं पाया परंतु ये मध्यस्त होने का आत्मा के मध्यस्त होने की बात को इस रूप से इस दर्शन में काफी सटीक रूप से रखा गया है पहले कहा गया है कि ने हम लोग नहीं जानते है तो उसमें हम नहीं जाएंगे परंतु आत्मा का मध्यस्त होना व्यापक वस्तु का मध्यस्त होना और मध्यस्त जीवन का होना तो प्रतिक परमानु में मध्यस्त करिया कि नेंतरन में वो परमानु होना वैसे ही जीवन कर प्राभाव ए और मन कर साथ के ठांए हरे ज歌 रहे हित, आज भी मन को नेक करते ही एसा नहीं कि शरीर से पूर्णे रूप से वशिबूत पूरे समय है. वो तो केवल जीववस्था में है जैसे शादी का समय हो या हम को कहीं जाना हो यातरा में हम रात भर नहीं सोते हैं वरत में खाना नहीं खाते तो शरीर चाने वाले समय दुनाओं को हम दबाई ही देते हैं या एक माँ भूके रहके बच्चे को खिला देती है यह तिना मंती है यह तिना मंता के मन में होने का संभोवी नहीं है तो यह 0-1 नहीं समझ में आता है कहने का यह मतलब तो आत्मा के मद्धस्थ होने का प्रभाव हर समय पूरे जीवन में इसलिए यथा आर्थ और सुक्र, शांती, और संतोष, आनद की और गरती है दूसरे भाषा में सुक्र, शांती, और संतोष को कोई न कोई भास हाभास हमको है ही तभी इन शब्दों को सुनकर हम उसके साथ रेजोनेट है ना एक हमको लगता है कि इसका अर्थ कुछ समझना आ रहा है, नहीं तो कोई यदि शांती को अनुभवी नहीं किया हो, और शांती शब्द को सुनता है, तो उसको ऐसे ही लगेगा कि भार के ग्रह गोल से कोई कुछ बोल रहे हैं, उसको हम, उसका भासी नहीं होगा हमने, और शा किये हैं, तो इसको आगे बढ़ाते हैं, शत्ता व्यापक है, यह आत्मा के बारे में बात हो गया, अभी सत्ता के बारे में बात कर रहे हैं, सत्ता व्यापक है इसलिए वहाद दबाव का कारेंट शिद्ध नहीं होता है यह व्यापक है कि दबाव और प्रभाव दोनों इका इका है तो यह एक बड़ी हम को कहना चेए एक रिलीफ है मानमझ जाती के लिए क्रिया और सत्ता में भेद नहीं कर पाना या तो केवल क्रिया रह जाता है या सत्ता रह जाता है या केवल भोतिक रह जाता है या केवल शैतनी रह जाता है व्यापक नहीं रहता है या केवल व्यापक रहता है या केवल व्यापक रहता है नहीं रहता हो यह दोनों में से एक के दोनों गायब हो जाते हैं इतने कॉंब प्रभाव दोनों से मुक्त है एक प्रशना आया था यह शून्य क्यूं है क्यूंकि क्रिया नहीं है तो क्रिया के संदर्ब में इसका जब नाम करण करेंगे इसका नाम है क्रिया शून्य उसका शौर्ट फॉर्म है शून्य वाइड जिसमें कोई क्रिया नहीं है था शून्य अथ्वा व्यापक सत्ता प्रभाव दबाव दोनों से मुक्त वस्सम विश्म प्रभाव से तर्टस् ना किसी को दबाव देता है, ना किसी के प्रभाव दबाव में आता है। बुद्धी का प्रभावचित्त पर इसी को फिट अनुभव समुच्चे भी का है जो आप अनुभव दर्शन में आगे पढ़ेंगे यह दिक्रम अनुभव दर्शन तक चलता है तो तो यह हो गया हर इकाई स्वयम की पातरता वश्य उसे पाकर गतिशील है तो जड़ अनुभव दर्शन में उसके बाद उसमें भास आभास प्रतिति अनुभवती होना उसमें इच्छा विचाराशा होना उसमें करतग्यता होना विश्वास होना सम्मान होना यह सारे फिर क्रिया के लक्षन हुए तो अपने पातरता के अनुसार उसे प्राप्त कर है ना उसे पाकर, पाकर का मतलब फ्राप्थी है, उसी का अभिवर्थ हो रहा है, परंदु क्रिया के माद्यम से, तो ये एक बहुत ही एक मार्मिक सली है, जो बहुत कैरफुली बैलेंस करके हम को सोचने के अवशक्ता महसूस होती है, कि क्रिया और व्यापक में जो जॉइनिंग पॉइ विचार में गलर्त अनुमान होनी की संभावनां बनी रहती है, तो हम सभी को इसके बारे में हम ध्यान दखेंगे, मैं भी इसका अपरेतना करते रहता हूँ, आगे विचलेशन, र्यापक सब्ता, तो ये उपर पातरता वश्तोस पष्ट है, अलप विक्सित मानाओ, उसको प्रकट करेंगे जागरित्य पूल वानिश्य से, प्रकट करेंगे फिर उसको प्रमानित करेंगे, ये पूरा इसका प्रम है, व्यापक सथ्ता, कि सरवत्र जञेएं, हर जगे अवस्थित है, और यह सब आम लोग, सब्सक्राइब करों सब्सक्राइब करने की विए इसलिए यह कोई बेद रग दबाव गुछ नहीं है इसलिए यह सिद्ध होता है कि सभी शून्य में संरख्षित वन नियंतरित हैं, तो संरक्षित वन नियंतरित होने का मतलब क्या है? इकाई शून्य में रहने से खतम नहीं हो रही है. दूसरे भाषा में नागराजी ने एक बार कवित्आतमाः ढंगने से लिखा था कि व्यापक वस्तु सबको अपने पेट में रहने देता है यह एक कवितात्मक वेंजना है परंतु संरक्षित है नियंत्रिक्ट भी है इसका मतलब क्या है कि क्रिया की सीमा है और क्रिया की सीमा उसके सभी और सत्ता के होने से ही पता चलता है जैसे मेरे शरीर क्यात्रती की एक सीमा है, यह सीमा स्वयम में सत्ता है, इसी सत्ता के होने से, जैसे मेरी क्रिया यहां खतम हो गई, बाल की क्रिया यह इस कपड़े की कमीश की क्रिया, इस रूप में इसको समझ सकते हैं, यह नियंतरन ही इकाई की चेश्टा का मूल कारण, मूल चेश्टा का मतलब श्रम्द की परिनाप ये दूसरे अध्याये में ही पूरा हो चुका होगा इसी पुस्तक में इसलिए सत्ता को महा कारण संग्या से भी जाना जाता है सत्ता ही मूल कारण है यहां सभी के उर्जित होने का कारण है और चेतना संपन उर्जित का जड़ में उर्जित और चेतना में चैतन्य में चितना संपर तो क्रिया के संदर में व्यापक संग्या या शुन्य संग्या है क्रिया सीमित होने के कारण इसी वस्तु को व्यापक कह रहे हैं इसी शुन्य को इसमें होने से क्रिया करने के लिए उर्जा प्राप्त होने के कारण इसका नाम सामय उर्जा, इसमें हर समय एक सा निहंतरन उपलब्ध होने के कारण इसका संग्या सत्ता बना, और चैतनी इकाई इसमें होने के कारण चैतनीता को वेक्त करती, इसलिए इसका नाम चैतना है. व्यापक वस्तु एकी है, क्रिया के गठन एवं उसके पातरता के भेद से क्रियाओं के संप्रेशन अभिवेक्ति, उनकी क्रिया शीलता, गुंसवा धर्व रूप में भेद दिख रहा है. ये एक में तो बिंदू है, दर्शन का और काफी प्रारंबिक बिंदू भी है, अस् प्रामान देखा जा सकता है, उसमें हम नहीं जाएंगे, परंतु ये अखन समाज और सार्भों व्यवस्ता के लिए है, ये अपने में एक विकल्थ है, इसका विकल्थ भोतिक वाद और आदर्श्वाद का विकल्थ, आधि दैविवाद, आधियात्म वाद और आधि भोति इस प्रस्थाओं में मानव ही अखन समा सार्भों व्यवस्ता का प्रमान देना प्रतिपादित, मानव ही इसको प्रमानित करेगा, ये ना, तो इसलिए अस्तित्व मूलक मानव के लिए चिंतन है, मानव ही जगरती पूरक इसको प्रमानित करेगा, और कोई वस्तु समझने की या प्रमानित करने की वसको दूसरा कुछ अस्तित्तों में नहीं है साथ ही मानवी प्रमान होने की साक्षी को भी संजो लिया है मानव स्वयम साक्षी है इसका इस मुद्दे पर सरो मानव का ध्यानकर्शन करना आवशक है ही तब ही हम लिख रहे हैं और ये यूट्यूब में जो हो रहा है ये भी वही ध्यानकर्शन है इस क्रम में समुदाय चेतना से मानव चेतना इना मानव चेतना से समाचेतना में परिवर्तित होना ही ने तुपून घटना है तो अभी समुदाई-चेत्मा का मतलब भ्रमिट्ट सित्टि प्रिये ईकलाब मानयतापूर्वक और मानव चेत्मा या समाचेत्मा का मतलब न्यायधरमसत्यज्दिष्टि। कंट समा सार्भों विवस्ता के अर्थ फॉल लयंकन करना यही न्याय पून विचार इसी से बनेगा यह ना यह मैं तो पून घटना है किसके लिए मनुष्य के लिए माणौ के लिए एसे सिती की सफलता मानव ही शिक्षा संसकार पूरवर सरोतो मुकी समाधान संपन होना ही एक मात्र उपाए है तबी को समाधान होना पड़ेगा तबी हम लोग बैटे हैं यूट्यूब पे इसे सारसक बनाने के करम में ही व्यवार दर्शन मानव के समुक्रस्तुत है इस प्र ये बहुत स्पश्ट रूप से इसमें आ रहा है मानव ही दृष्टा है और मनुश्य दृष्टा क्या है इसका रहस्य मूक्ति मन वृत्ती चित बुद्धि के परस्पर्वें इंट्रंट सी इनोंने इसको दर्शाया है द्रहमित मानव के द्वारा द्रहमित मानव के चार एश्वर यह रूख बल धन पद और धन का शोशन होता है यह भी सामान्य सिजान करी है हमारे लिए आगे बढ़ेंगे जागरिती का वैभव ही अज्यान का निराकारण है तो आग्यान को हटाने के लिए कोई अलग कारिकरम नहीं है जागरित होना ही कारिकरम है यह जागरिती दूसरे भाषा में अमानविता के अभ्यास से अमानविता का समिक्षा और अमानविता हटेगा अमान्वेता को दूर करना या ब्रहम को हटाना कोई अलग कारिक्रम नहीं है इसलिए भी मैंतुकून है मैंने कल भी पताया था कि कोई भी दर्शन एतिहासिक विदी से भी रखा जाता है तो एतिहासिक विदी में कई ऐसे प्रस्ताव पाये हैं जिसमें जगर्ति और मुख्ष और सच्चाय अथार शेतर्यमन बुद्धी एना चित तहंकार आत्मा ये सारे शब्द हैं उसकी कुछ अर्थ भी है उसका कोई कल्पना भी है कई व्यक्षाएं भी है कई शाकाएं है परन्तु इन में से कईयों में दुख का निवारन या अमान्विता से दूर होना या बंधन से मुक्त होना वो एक करेक्रम एक अभ्यास के रूप में बता है यहां महतुपून है कि अपराधीन व्यवार के लिए व्यवस्था को स्विकारना अन्याहीन विचार के लिए समाजिक आचरण को स्विकारना असक्ती रहित इच्छा के लिए अध्यन एवन संस्कार को संजो लेना तथा अज्यान वहित बुद्धी के लिए अंतरनियमन को करना यह बेसिकली अध्यन विदी है यह जो चार शब्ध है पूरा इसी के अंदर compressed है यहना contained है इसी के अंदर अविक्सित के प्रती आसक्ती या आकर्शन से ही विवस्ता है जो जागरिती को अवरुद करती है यह भी हम बात कर चुके हैं यहना परानुशंगियता जैसे भ्रहमित परंपरा में मानों पशों के स्दिश दीना देखा गया है इसकी व्यक्तिय में हम नहीं जाएंगे कि कि कितनी वीडियो से हम पशों के स्दिश जीते हैं अविक्सित विक्सित के लिए साधन ही सिद्ध हुआ है और विक्सित विक्सित के लिए साध दे विक्सित का मतलब जड़ विक्सित का मतलब चैतन्य अविक्सित का मतलब जड़पक्ष विक्सित का मतलब चैतन्य पक्ष ठीक है ना तो चैतन्य पक्ष को जड़पक्ष को उपयोग कर स्वायम को जानने पहचानने तता सुख संटोष शांती चले परत्त करना ना कि जड़ पक्ष को साध्यमान कर तो अध्यन की विधी में भी जैसे हम सवधन का अभ्यास करते हैं कोई हो सकता है कि कहीं पर किसी वेबसाय में कारेरत हो, किसी का कोई उद्योग हो, सुनने वालों में से कई लोग, मैंने उसमें भी ये होगा, मैंने हो सकता है कि किसी जॉब विशेश में भी होगा, तो ये सारे फिर साधन है, ये साध्य नहीं है, साध्य क्या है, अपने को ही साधना है, ये ही साध्य ह काुछ ज़िए धनन धन टें म Всем सवन धनका सदूप्योंग ही विकास और इन टीनों का दूरूपयोग दूरूपयोग का मतलब मनमें आवेश और यह सब की तो बात होगे किसित का एक सूत्रवत अनुकरन तथा अनुसरन पूरवक स्वयम्सकूत होना ही और ज्यागरति को प्रमानित करना ही सरो मानों का वैभव है, तो मानों का वैभव जागरिती को प्रमानित करने से ही होगा, और विक्सित के अनुकरन पूरवकी ये संभव है, विक्सित मतलब जो जागरित को चुके हैं, उनी का अनुकरन ऐसे हुए उसका पूरा सुस्टशने से फुस्तख में लिखा एगरिति ने का द्रिश्य कैसे बनता है उपतुरा मसजड़ान विश्राम या समाधान बौधिक्ता का वैभाव इसका मतलब यह है कि बौधिक्ता किसको कह रहे हैं जीवन को कह रहे हैं तो जीवन विश्राम मस्त होता है और समाधान जीवन को ही होता है और बुद्धी में होता है finally आत्प मूलक समाधान की निरंतरता है बढ़ बुद्धी को समाधान का ग्यान होता है और समाधानित होता है संखुन जीवन और वृती तक है समाधान finally मन का भी जैसे हमारे में दो मन हो जाता है यह करूं की वो करूंHE यह व्रित्थी का प्रोबलम है मन का प्रॉब्लम नहीं ये खाऊं की वो खाऊं ये confusion क्या है वृति का है तो कुल मिलाकर शांती मिलती है वृति को वो बहुत मुलक हो जाता है तो उसकी निरंतरता है तो ये विश्रा में समाधान की सीमा है ये शैतनी एकाई तक है ये से लिए सीमा है क्योंकि अगला बाके दिखे आध्यात्म किता की कोई सीमा नहीं आध्यात्म व्यापक वस्थू को कह रहे हैं सभी आत्माओं का आधार इसके लिए एकदार उनों ने बहुत सुंदर परिभाशा दिया यही फिर इसकी सीमा नहीं है इसलिए फिर ज्यान, असीम ज्यान, इसलिए ज्यान की सीमा नहीं है, व्यापक बस्तू में सहस्तित्य रूपी समझ ही समाधान है, तो व्यापक भी समझ में आता है, व्यापक में अन्यक्रियाएं हैं, ये संप्रिक्तें, ये भी समझ में आता है, इसका समझ किसको हो रहा है, फिर बुद्धी को बोद्ध हो रहा है यही समाधान, इसे प्रमानित करना ही सर्वमानों का सोभाग्य है। बौधिक सुक दीरग परिनामी तता आध्यात्मिक सुक नित्य परिनामी यह इसी से जुड़ता है तो नित्य सुक के लिए आध्यात्मिक सुक वो अनुगव के पहले नहीं है उसके पहले दीरग परिनामी सुक यह बौधिक सुक है और उसके पहले भौतिक वाधिता जब तक है भृतिक वादी जितने सुख है हमारे ये सारे शनिक है आज भी हम इसको देख सकते हैं जितना भी हम भृतिक वस्तुरों का उपयोग पंच इंदरियों के द्वारा करते हैं उसका आस्वाधन करते हैं इनका जो सुख है ये शनिक है और ऐसे शनिक सुख को बारंबार दोरा वो एक लाउक है ना झिसमें लिखा आपको इथे ।्व mermaid Hello इसकी लोओ के लिए यदि ऐसंगया है विय। कि लेकितों, इसकी लिए है य। इस फुर्षे नए आता है य। वाद या थो ठीक है ना? उस व्यवहार एक्ता में जो भी अच्छा लगा इसका सुक लम्बे समय के लिए रहता है हम जब जब उसका स्मरंड करते है उसका षुख का असवाधन मिलता है तो जैसे कोई अच्छा व्यवहार हुआ को एक अच्छा समय हुआ तो उस अच्छे व्यवहार को जब-जब हम जीवन में स्मरन्ह अपने में स्मरन्ह करते है उसका सुख का अस्वाधन मिलता है परंतु जो भ 언제 I화Т IVيع परिढाव है जो एक बार उसका अनुबव हुआ, उसको जब-जब स्मरन करते हैं, उसकी अपेक्षा पुना जगती, उसका सुख नहीं मिलता, वैसे ही सुख पुना मिलने की अपेक्षा जगती है, जो एक कामणा के रुप में पकट होता है, इसलिए ये शनिक है, ऐसा हमको ज्यान होता है अगला शैतन्य इकाई के संसकार भेद से ही इसकी शमता योगता एवं पातरता है ये भी भोती सरल है तो ये संसकार भेद काफी एक ये है जैसे आप आगे करन दरशन में हम देखेंगे इसमें आप सभी लोग पड़े ही होंगे कि साथ प्रकार की इच्छाए होती है तो उसम में चार जो है श्रिष्ट है और तीन उतने श्रिष्ट नहीं है जैसे तन्मन धन को अर्थ के लिए लगा देना फिर तन्मन धन को किसी कामना के लिए लगा देना फिर वैसे ही तन्मन धन या धन प्राप्ति के लिए हम धर्म के विवस्था को उप्योग करना उसके लिए ह किया हो गया इसी में फिर भेड है दूसरे किसी भी चीट में भेड नहीं है ये भी एक रहसे मुक्ति का बिंदु बन गया शम्ता योगेता ऐवं पातर्ता के अनुसार ही चैतनी काई में मानवेता अति मानवेता और अमानवेता का उड़ाटन किया है उसी का मैंने भी विश्लेशन किया कुछ अमानवेता के स्रेणी में आ गया कुछ मानवेता के स्रेणी में आ गया यह ना तो यह भी मुझे लगता प्रयाप्त तो शमता योगता पतरता भी काफी सामानी जानकरी है समझने की जो ताकत है इसका नाम है पतरता हमारा जो पतर है इसको हम रिजेट कर देटे है कि यह गलत है ऐसे होई नहीं सकता, या सही को लेते हैं, रिजेक्ट में करते हैं, उसको अपने अनुसार बना लेते हैं, वो भी प्रिये की, वो भी एक पतरता ही, जैसे एक ही बुक को पढ़के मैं भिन्न मान लेता हूँ, आप फोड़ा भिन्न मान लेता हैं, इसका कारण नहीं है, भाष इसको अभिवक्त करने के लिए उसको बनाए रखना ही जानने के बार मानना मानने के बार पहचारना निर्वा करना और योगता एक प्रकाart से उसके इभिवक्ती सम्प्रिशना यह सब में चले जाता आगे मानव की इसके क्षम्ता भेद से क्रम से बोध देखे ऐ ंग के रूप में। इसके पहले जिवन में एक वांमते के रूप में प्रूप में प्रयोगता पातरता, अभी क्षमता शब्द को noun के रूप में प्रयोग कर रहे हैं, capacity के रूप में, मानव की क्षमता मतलब पातरता, क्षमता योगयता तीनों को एकत्रित रूप में फिर एकी वर्ड जब यूज होता है, तब शमता है तो केवल शमता जब लिका रहता है, तीनों वर्ड उसमें समाया है, नहीं तो तीनों को अलग से खोलते हैं, भाशा प्रयोग करने का अधिकार होता है लेकर के पास, उसको उनोंने प्रयोग किया है मानव के एक शमता भेद से क्रम से बोध, बुद्धी में दर्शन ये चित में आ गया, क्योंकि दर्शन में रुप गुन सवाधर्म सभी समाया है, तो दर्शन का ज्यान होता है बोध को और चित उसका दर्शन करता है कल्पना, यथात से भिन जो भी चित में हुआ, वृत्ती में स्वपन होता है है ना, और प्रमानित नहीं होने वाले कल्पनाई ही स्वपन कहलाते है तो प्रमान के लिए उसमें वस्तू नहीं रहता है, इसलिए प्रमानित नहीं होता है तो इच्छा ही नहीं है, स्पष्छ इच्छा ही नहीं है, मात्र, विचार और मन कल्पना और वह वृत्यación भी नहीं है केवल मन में ही अपउक्षाहिश का नाम है आशा और नीचे आ गया बुद्धी से चित चित से विरित्ती से होते हुए, वो कलपना होते हुए, मन में आ गया, उसके बाद अवस्था यह ज्यान अवस्था में है, ठीक है न, प्रयास प्रभाव और मानर की छमता के जियोतक है, तो पूरा एक प्रकार से विश्य भोग में ग्रसित मानर से लेकर पूरा पशु मानों रक्षस मानों होते हुए, अल्प विख्षित, अर्थ विख्षित और जागरिती तक का पूरा उन्होंने एक लाइन में डाल दिया, इस विदी से, अगले बिंदु, पदार्थ, मन, बृत्ती, चित, बुद्धी और आत्मा का नास नहीं है, या अभा आत्मा का नास नहीं होता है, तो आत्मा व्यापकुस्तु में विले होने का यह मतलब नहीं है, कि वो गायब हो गया, आत्मा यही बना रहता है, और आत्मा को ग्यान हुआ, इसका यह मतलब नहीं कि बुद्धी, चित, बुद्धी रुप गया, आत्मा और बुद्धी को का या जड़ के साथ रहे गया या संसार जो है विले हो गया प्रले हो गया ये सारी भाषाओं के ये मतलब नहीं है कि इनका क्रिया शुन्यता हो गए ये शुन्य नहीं होते हैं विले होने का मतलब रूप में परिवर्तन होना यहीं विले उद्भा विभा प्रले का मतलब है कि उद्भव का मतलब रूप बनना, यह ना, कि उद्भव विभय प्रले है, इसी से जुड़ता है, इन में मात्र, विकास और जागरिती, विकास या जागरिती या तो अधिक है या कम है, इतना भेद होता है, यह पूरा सहस्तित्व, विकास, जागरिती कि पूरी श्रिंकला, यह दो एक बिंदुओं में, है ना, पुना एक पावर पैक्ट काप्शूल, और यह देखकर खुशी हो रही है कि हम आकरी पेज पहुंच गए, है ना, तो हम समय से पुरा भी कर लेंगे, इसी खुशी में पानी पिया जाए, 152 पेज में हम आगे, प्रथम बिंदु, पदात परिणाम वादी, पदात परिणाम वादी का मतलब उसके रूप में परिवर्तन हो रहा है, यहां पर श्रम गती परिणाम के रूप में है, तो परिणाम वादी का मतलब है कि रूप में परिवर्तन हुआ, और रूप के परिवर्तन को ही फिर हम परिवर्तन कहा रहे हैं जैसे पथर का चूरा बन जाना या लोहे का जंग पकड़ लेना प्रान तरंग वादी प्रान में दो सास लेनी की प्रक्रिया है जो स्पंधन शीलता है उड़ी को तरंग या वेव कहा रहे हैं मन चैन वादी मन आस्वादन के लिए चैन के लिए हर समय आशानमित है या मन चैन वादी वृत्ती तुरन वादी चित्रन वादी गुद्धी बोध वादी तता आत्मा अस्थित्व वादी तत्व है क्रम सेरी देखेंगे अंततह बस्तू के अस्थित्व का होना या नहीं होन इसका ग्यान निरने आत्मा को ही हो रहा है और काल मतलब अर्तमान का क्रिया मतलब चैतने क्रिया का और व्यापक का बोध इन तीनों का जो अधिकारी है ये बुद्धी है तो ये भी काफी स्पस्ट है मुझे लगता है कि ये आप पहले देखे पड़े होंगे मन जैसे मन ही है ये पहले पड़े होंगे ये उसी से जुटता है आत्मा के बारे में बता रहे हैं अभी अलग से पुना आत्मा तीनों कालों में मध्यस क्रिया के रूप में एक सावे जिमान आत्मा में कोई भी परिवर्दन होता नहीं होता है कि एवल इसमें अनुभव नहीं होना औ इसमें आत्मा को पता चला है इसका ग्यान बुद्धी को हुआ कि नहीं हुआ ये चित्य को हुआ कि नहीं हुआ अंतर इतना ही यह जागरिती चित्य को बुद्धी का पता चलना ही चित्य को बुद्धी के पती जागरित हुआ और उसके वस्तो के पती जागरित हुआ बुद्धी को आत्मा का पता चलना बराबर आत्मा बुद्धी आत्मा के पती जागरित हुआ और फाइनली आत्मा जागरित नहीं हो रहा है आत्मा आणभूत हो रहा है, फ़े पक स्थो में, आत्मा स्कूराअ यlarını को फिर परमानंदनी है, तो बढ़्दि आनन्द है, बढ़्दि के पर्तय वर्थन बराबर आनन्द और आत्मा के पर्तय वर्थन बराबर पर्मानंद, इसलिए आत्मा की जो क्रिया हम को मिलती है मनुविज्ञान में उसका नाम है अस्तित्व और उसके आचरन का नाम है परमानद गती में स्थिती गती ऐसे मिलता है वही अनुभो और प्रमानिक्ता बल अनुभो बल है और प्रमानिक्ता का क्रिया जो है वो प्रमान है प्रमान चक्ति जो है उसका क्रिया जो है क्रामा नृटा है, तो अस्थित्व परिवर्थनी हिर involved इसका आत्मा अनुभव गुद्धी में बोद होता है, तो यादि हमारे पास ग्यान ऐसा है कि अस्थित्व में परिवर्थन होता है तो यह तो वो व्याक्ष्या की कमी है या बोध की कमी है या अनुरुवर की कमी है उल्टा है धी हम जोड़ेंगे तो ऐसा बनेगा आगे तता पर्स्वरुप बोध बुद्धी में यह दो भेड हैं बुद्धी में इसके बारे बोध के यह तंश्व मात किये। आत्म बोद्रहित्य र्कंत्य। ये पर स्वरुप बोद्रहन... वेवन, नहीं हूतु है। तो बुद्धिकोत को स्वायम करने पतों स्विकार होसक्ति है। ची् करनियस्ता बुद्धि हुंप बुत्ध हो दाल। नरिम्लार मीकात्य। का वस्तुगर्ट सत्य का वस्तुष्टिती सत्य का फरंतु स्वस्वरूपबोग नहीं है आत्म बोध होने के साथ ही 100ểulived तो यह जो भैद है बोध की बुद्धी में पूर्ण पूर्ण चित्रन भेट से चित तो बुद्धी चित जो है यथात बुद्धी के नेंटरन में होने से पूर्ण अन्यता अपूर्ण चित्रन मतलब हाँ तो यह नहीं हम बोल सकते कि कुछ भी नहीं दिख रहा है कुछ तो दिख रहा है आधा दुड़ा दिख रहा है चित्रन स अब जो देखने का स्थर हे यह विठी है तो यह दो विधी हे होता है या तो प्रिया प्रिया हिताहित लाबालाप यह एक इस घुंठ का दूसरा है नध्या निया धर्माद्र तुलन का दूसरा है न्याया न्याय धर्मा धर्म सत्या सत्य जब न्याया न्याय धर्मा धर्म और सत्या सत्य में आते हैं उसका नाम है वृत्ति जब प्रिये प्रिये हिता हित लाभा अलाब में रहते हैं उसका नाम है प्रवृत्ति और न्याया न्याय धर्मा धर्म सत्या स कि लुए रूप से सत्य के अनुषसन में पूर्ण सतंतरात मीं हो जाती ए्षा नाम है निवृतिय को ये तीन भाषा आता है प्रीठी प। यह निवृतिय कि कि वब्राई में पूर्ण क्रम या प्रानुक्रम ने मन से तथा उसकी की चैन करिया है इसके बारे में तो हम बात कर चुके हैं आगे बढ़ेंगे वृत्ती चित बुद्धी वा आत्मा के अनुकूल प्रेरना की पुर्वानुकरम तथा प्रान वृत्य शरीर और उसके व्यवहार व्यवसाई के अनुकूल विवश्ता या दबाव की परानुकरम प्रानुकरम तो काफी डिटेल में हम लोग कई बार दो चार बार हो गया है मन का जो संबंध है शरीर से मन के लिए परानुकरम क्या है मन के लिए परानुकरम है उससे भी निभार शरीर है तो मन का संबंध जो मेधस से है यह प्रान के द्वारा है ना मन प्रान के द्वारा मेधस के संबंदित है और मेधस का संबंद हिदय से है दूसरे भाषा में शरीर में देखेंगे तो हिदय मेधस के नियन तरंड में है तो पूरना शरीर ही मेधस या ब्रेन के नियन तरंड में है और हिदय और ब्रेन के संचालन के साथ फिर शरीर द्वारा व्यवहार एवं व वेवसाय का मतलब उत्पादन का रिया है ना वेवसाय एक composite term है हम जो उत्पादन कहता है कई बार ये लगता है कि केबल भोतिक रासानिक वस्तू को हमने उत्पादन कर लिया वेवसाय में वो पूरे transaction involved ना planning करना उत्पादन करना उसका वेवसाय के अनुकूल विवस्ताय दबाव ही परानुक्राव है मतलब क्या हुआ व्योसाय और व्योहार का दबाव शरीर पर उसका प्रभाव मेदस पर उसका प्राव प्राव प्रान का प्रान से प्रभाव मन पर जब कह रहें तो इतना सारा उसके बेस में हो रहा है आगे यह जो स्थिति यहां इसको बताया है दर्शाय है भौतिक रासानिक वस्तू वस्तू वस्तेवा आपने आसकती से संग्रह लोग का मुक्ता क्या मतलब वस्त का जीवन का और मन वृतिक रासानिक वस्तू में जड़ वस्तू में तो जड़ वस्तू दो प्रकार मतलब दोनों हैं जड़ वस्तू वह भारकाल में शरीर है यह भी जड़ है मतलब भौतिक रासानिक है और दूसरा शरीर से भिन जो इसमें आसक्ति होने से संग्रव और लोग की मानसिक्ता बनेगी और शरीर मासक्ति से कामुक्ता की यह बनती है प्रवृत्ति जीवन में क्यों क्योंकि मन इसमें आसक्त है और उस आसक्त मन का दबाव वृत्ति पर है और उस आसक्त मन से दबाव वृत्ति का दबाव चित पर इसलिए चित में विवस्ता है इसको पूरा करने के लिए किस चीज का संग्र लोग वह कामुपता का प्राण तत्यों में आसकती से द्वेश, मोह, मद, क्रोध और दर्ब तो ये हुआ शरीर पर आसकती होने से क्या हुआ उससे भी सुक्ष में दि देखेंगे मन और मेधस के बीच में जो प्राण है उसमें जब प्राण पत्व है उसमें जब आसकती हो जाती है तो उसमें द्वेश, मोह, मद, क्रोध भी है उसमें और दर्ब भी है दर्ब का मतलबी है अपने आपके बारे में ज्यादा मान लेना यहसे मद जैसे नर्सक कुल रखा था कि कई बार यह थे हम खुद भी देखते हैं, लोगों में भी देखते हैं, कि बहुत ज़्यादा शारीरिक ठकान होने से, भूप ज़्यादा लगने से, प्यास ज़्यादा लगने से, ज़्यादा समय लाइन में खड़े रहने से, हम क्रोधित हो जाते हैं, ज़्यादा समय लाइन में खड़े रहने से क्या हुआ, वो अपेक्षा जो है मन की पूरी नह होना पड़ेगा कि उसमें फिरविचार और इच्छा सारही समा जाता है यह पूरी की फीरोद की घठा है मंद में भी ऐसा ही है मोह में गहीं ऐसा ही हன कि दश में आ सक्षा है मैं नीधि进 Dual ौर मन CNC तो क्रम से जो आसक्तिया हैं देखें तीन जगह पर दिया एक है भोतिक रासानिक वस्तु मतलब शरीर और भाय वस्तु दूसरा प्रान तत्व उससे भी सुक्ष मेरी देखेंगे तो मन ही में आसक्त होना जीवन अपने मन में ही आसक्त है यही जीने की आशा में आसक्त है यह जीवों के सद्रिश जीना यहीं से जुड़ता है से अभिमान यह अभिमान का मिलेगा चित में किस से क्यूंकि जीवन की आसक्ती मन में ही है अज्यान, इर्शा और मत्सर दूसरे को हानी पहुंचाने के लिए जो प्लैनिक करते हैं या मत्सर है, कि इसको कैसे चोट पहुंचाना है, इसकी जो पूरी प्लैनिक की प्रक्रिया है, या मत्सर है, यह अज्यागरित मानों की प्रवरितिया है, जिसको शुद्ध रूप में अजागरिती कह रहे हैं है ना तो यहाँ पर ये फिर अल्पविक्सित में होते हुए भी अल्पविक्सित का टाइटल भी मिलने योग्य नहीं हुआ इससे उबरना ही फिर अल्पविक्सित है उसके बाद अर्दविक्सित अर्द जागरित जागरित और पूर्ण जागरित की कता है सत्य के प्रती निश्था से आप सीधे चलेगे हैं सत्य के प्रती निश्था तो सत्य संकल मतलब श्रवन हो गया मनन हो गया अभ्यास पूरवक हम साक्षातकार पूरवक है न था अधाडना होके, आत्मबोर्द भी हो गया तो सत्य के परती निश्था से, उसके पहली निश्था संकल की रूप में होगा, उसके पहले तीव रिच्छा की रूप में होगा, निश्था से करतवि में दिड़्ता, असंग्रह, यहना संग्रह के जग़ए, असंग्रह सरलता, अभिमान के जग़ए सरलता, तो अभिमान में मैं केवल अपने ही श्रेष्टा को देख रहा हूं, सरलता में सभी में श्रेष्टा को देख रहा हूं, सभी में जो श्रेष्टा हैं, यहना उसको में देख रहा हूं, दूसरों में, वही अपने से ज़्यादा श्रेश्ट जब दिखता है, या अपने जैसे श्रेश्ट तो उसमें गौरवान भी हम मैसूस करते हैं, कई बात, निपुन्ता में भी कई लोग हमसे ज़्यादा श्रेश्ट देता है, कई लोगों की कुशलता भी हमारे से ज़्याद पूर्ण बोथ का अवसर इस भूमी पर केवल मानव को ही है जीवों को नहीं है ना कोई करनेवाली पांस कोई अवस्था है अन्य किसी इकाई को नहीं है इसलिए मानव इसके बिना सुकी नहीं क्योंकि उसको पूर्ण बोथ का अवसर है तो करकrant curie रहना ही पड़ेगा इसलिए उसके बिना सुखी नहीं है का मतलब क्या है? सुख की निरंतरता नहीं जब केवल सुख केवल जैसे हमने देखा कि केवल शमता यूज होता है तो उसमें शमता, योगता, पातरता तीनों है वैसे ही जब केवल सामाजिक्ता यूज होता है यूज का मतलब सामाजिक्ता और व्यवारिक्ता दोनों समाया है वैसे ही जब केवल सुक शप्त का उप्योग होता है सुक शांती संतो शानन चारों उसमें समाया मनिश्य सुक धर्मी है का मतलब आनंद धर्मी है मनिश्य याना आनंद ही मनिश्य का धर्म है उसका पता चलता है, प्रारंबिक्रम जो है उसका सुख है, स्वर्शुरूप आत्म बोध को पूर्ण बोध संग्या है, यही पूर्ण बोध है, तो बोध की पूर्णता का मतलब है कि आत्म बोध, पूर्णता हमने देखा गठन पूर्णता, क्रिया पूर्णता और आशिरन पूनता यही इस दर्सेन के अनुसंधान के बिंडू भी है यह जो पूनता का बोध है ना नागराजी नामक जो साधक को हुआ या जिस वेक्ति को हम नागराजी के नाम से जानते रहे उनको जो बोध हुआ यही अनुसंधान का बिंडू है एक सर्चा ऑक्तोबर शायद 2010 की यह पूछा गया था उनसे पूछा था मैंने की आप संप्रुक्तता को अनुसंधान में क्यों नहीं रखे पारगामेता के बिंडू को संप्रुक्त क्यों नहीं रखे उनका उतर भर मैं रिपीट कर सकता हूं उन्होंने कहा हम लोग ज्यान को अनुसंधान नहीं मानते हैं यह हम लोग कौन है, मैं पूछने गया नहीं, मेरी हिमत नहीं हुई, और ग्यान कौन संदान नहीं मानते हैं, इसका तात्पर एक है उसके बार में, सोचता रहे गया, उसके उपर और कोई में प्रशना, कुछ नहीं पाया, आप भी उस पर सोचते रहे हैं, मैं भी सोचा ही तो स्वस्वरूपे आत्म बोध को पूर्ण बोध संग्या है, यह पूर्ण बोध है, पूर्ण बोध में तीनों आ रहा है, अगले बिंदू में लिखा आस्तित दर्शन बोध, जीवन ग्यान बोध, वानवित पून आचरन बोध, इसका मतलब क्या हुआ, इसके पूर्व जो आवधारना हो रहा है यदी हम उसका आवधारना नाम दें क्योंकि आत्मबृद को सत्य बृद का है सत्य बृद को भी आवधारना का है säramos झेले और उसके पूर्व को भी भाशा क्योंकि है वही शेतर तो नाम एक ही देना पड़ेगा जैसे इस कमरे को में भर रहा हूँ, तो पूरा भरा हुआ कमरे का एक नाम है, अर्द भरा हुआ कमरा भी उसी कमरे में भर पाई हो रही है, तो जगव वही है, बुद्धी है, इसलिए वो भी आवधार नहीं कहना बनेगा, ऐसा हम अनुमान कर सकते हैं, यह हमारी कलपना है, तो यह पूर्ण भोध, तो आत्म भोध के पहले जो भोध होता है, इसका नाम है अपूर्ण भोध, तो इसलिए पूर्ण भोध भोध से बुद्धी में भोध होता है, इसी को तीन लाइन पहले ही हम देखे, परस्वरूप तथा स्वस्वरूप को के भोध से बुद्धी म तो यह पर स्वरुप बोद्य पिर अपुर्ण है, पूर्ण होता है जब स्वरुप का भी ज्ञान हुआ, उसके बाद अनुभूत आत्मा का अनुभोबूध गुद्धी में होना, उससे धारणा बनी, उसमें पूरी रूप से आउधारणा धारणा के रूप में बोद्य आगरी के तीन लाइन है, जागरित मानव, परमपराही, सरो मानव, मेंसे, के लिए, सरो शुब का स्रोत है। सरो मानों के लिए होना है तो ये है कुछ क्वेशन नहीं ठीक तो जागरित मानों परमपरा ही सरो मानों के लिए सरोत हो सकता है उसके पहले जैसे पूछा कि सरो मानों के लिए सरोत होने के पहले क्या होगा उसके पहले कुछ लोग उस ज्यान के प्रफ्ति के लिए प्रत्त करेंगे, जैसे हम लोग कर रहे हैं, 52 लोग बचे हैं, इस इसमें ये बता रहे हैं, 52 लोग, मैं खुद ये एक हूँ, तो 51 बचे है, मनस्वस्ता अथ्वा आनन की उपलब्दी ही रहस्य से मुक्ती है, जैसे मुक्ती, कौन, किसको र रहसे है, शित्त को बुद्धी के क्रियाओं का पता नहीं है, यह एक रहसे है, यह रहसे मुक्ती ही भास आभास पतिती अनुभुती है, यह होना ही सुक्षांती शंतोशानग का अनुभव है, तो ज्ञान और अनुभव, यह दोनों का मिलन बिंदू, कॉन्कॉमिटेंस कहते हैं, कोइंसिडेंटल, अब को दिखता है, भास होना ही फिर सुख है, अभास होना ही शांती है, प्रतिती पुरा होना ही संतोश है, और फिर बोध, आत्मा बोध पुरा हो जा रहा है, आनन है, आत्मा का प्रत्यावर्तन ही फिर फर मानन है, तो किसको र प्रतितिया भास एवं भास की श्रेणिया है उसके अनुपात की उसकी स्वस्थता है इसी को फिर भिन बद्धिक स्थिती के रूप में भी यहां पर बताया है कि स्वश्वरूप की अनुबूती परंपरा सहेज योग्पीरि से साथ तक होना पाया जाता है क्या मतलब फुआ उसका सुवस्वरूप की अनुबूत्री योग की प्रक्रिया से संभव हुआ मिलन की योग संगया है तो ये योग क्या है इसको नोंने अभ्यास दर्शन में लिखा है योग अभ्यास के नाम से योग अभ्यास ज्याग्रती के अर्थ में शरितार्थ होता है। यह वहां पर परमपरिक शब्डों का प्रयोग किया गया है। समाधी पूर्वग अर्थवा श्रावन मनन निर्ध्य पूरवक ये चरितार्थ होता है तो जो पूरी प्रक्रिया है उसको दुसरी दब चिंतन अभ्यास के नाम से भी इंगित किया गया है यही योग की विधी से पूरा हुआ है तो यह योग का परिभाशा बध्या जर्शन के अनुसार मतलब दूसरे भाषा में यही हम देखेंगे कि स्वस्वरूप की अनुबूती कैसे हुई परमपरागत जो योग के बारे में जो शब्द था और उससे जो इंगित जो प्रक्रिया थी उस विदी से साधना करके फिर कैसे योग करने से ये सो शुरूप क्योंकि नागराजी के अनुसार पुना हम एक बार यहां सुमरन करेंगे नागराजी के अनुसार योग की अभी जो परमपरा में जिसको योग नाम बिगत विशार धाराओं में जिसको योग नाम से हम सुने हैं हम में से कुछ लोग पड़े होंगे, कुछ लोग उसका साधना किया होंगे, कुछ लोग उसमें सफल भी होंगे, हम नहीं जानते होते ही होंगे, तब ही लोग उसको करते हैं उस योग के विदी से धारणा से ध्यान, ध्यान से समाधी, के स्थिती में पहुंचने के पश्चात भी वागराद जी के वाक्यों में ब्रह्म ज्यान नहीं हुआ, ब्रह्म ज्यान उसमें नहीं हुआ, बतब स्वस्वरूप का ज्यान उसमें नहीं हो रहा है, उनके अनुसार उनको जो हुआ तो उन्होंने कहा कि हमारी आच्छा विचार इच्छाएं चुप हो गई और चुप होने को हमने ग्यान माना नहीं ठीक है तो यह उनके वाक्यों से हम सुने हैं और यहां पर फिर योग को मिलन संग्या भूलके योग अभ्यास को कैसे करने से वो पुरा होगा उसको आथा से ही ती तक उन्होंने पूरे दर्शन में लिखा है योग का अर्थ मिलन से है सार्थ मिलन का अर्थ जागरित परमपरा में देखे तो परमपरा में शरीर का जीवन से मिलना भी योग है जो मिला हुआ ही है कैसे मिले हुए है इसका ग्यान मुना ही फिर आनुब पर बढ़ा पाए और यहां पर कुछ प्रश्न है और हमारे पास 13 मिनिट है अध्या सत्र व्यापक ही अपनी और भी आरहा है आप देख लिए और दो तिन लों कुछ लिए अभी तक है ठीक है आपक ही अभी व्युकित कि अभी व्याथ पर गरेंटे रा एंद को करता पद नहीं है जीवन को չी मानव को होने से व्यापक की ही अभिवेक्त की परस पर गुनात्मकता है नहीं अभिवेक्त हो रहा है क्रिया है ना तो जड़ क्रिया में मूल में उर्जा संपनता होना ये व्यापक वस्तो है उसके बाप जो अभिवेक्त हो रहा है क्रिया जैसे मैं अभी जो बोल रहा हूं ये मैं ब पा करुणा मनिश्य का है उस व्यापक वस्तू में उर्जित रहने के कारण ये उर्जा मनिश्य में ग्यान के रूप में है उसी को फिर छेतना के रहे हैं दूसरा व्यापक उर्जा स्वरुप कैसे है और तो क्रिया शून्य कैसी है ये तो मुझे लगता है स्पष्ट हो गया यह क्रिया नहीं है इसलिए उसका नाम क्रिया शुन्य है इसलिए उसका नाम शुन्य है प्रेरना वो प्रभाव को स्पष्ट करें तो यह प्रेरना वो प्रभाव तो यह प्रेरना प्रभाव दोनों एकी है यही हम जीवन क्रियाओं के रूप में देखेंगे तो गुरु क्र का प्रेरना लगुक्रिया के उपर होता है या गुरु वस्तू का प्रेरना लगु वस्तू के लिए होता है यही उसका प्रभाव और लगु वस्तू का गुरु वस्तू पर जो होता है यह दबाव यहाँ पर यहाँ पर करम दर्शन में दबाव तरंग वो फिर जड़ के है वहाँ पर भी नवीदी साफ परेंगे ठीक वेतिरेक क्या है वेतिरेक का मतलब जल्टी है ना खोट रावी मैं खुद ही हिंदी का कोई विश्चे शक्या नहीं हूँ तो मैंने जो नागराजी से भाशा सुना उसको मैं रिपीट कर रहा हूँ मैं हिंदी जलतर इसी दर्श का उलेख है और उसमें से प्रतेक दर्शन के दो दो तीन तीन शाखाए है ना यह आस्तिक दर्शन जिसको नास्तिक दर्शन के नाम से जाना जाता है वो भी दो दो तीन तीन शाखाए होई उसमें एक एक का कौन कौन सा का क्या समाधी है वो देखने जाएंगे तो परंपर अपने में एक बहुत बड़ा ओशन है, उसके कौन से आइलेंड में बैटके हम बात कर रहे हैं, वो हमको बात करना पड़ेगा और उसमें मचलियां भी बहुत जादा है, तो उसको हम अलग से ही बात करेंगे, नागराजी के अनुसार, उनके परिवार परंपरा में, जिसको स इसका ये मतलब नहीं कि कुछ भी नहीं हुआ, ज्यान नहीं हुआ का मतलब है कि पूर्ण ज्यान नहीं हुआ, कई बार सुनके ऐसा लगता है, प्रारंबिक करम में कि समाधी में कुछ नहीं हुआ का मतलब फिर वो समाधिस पूरुष और समाधिस पूरुष दोनों एकी सा बैटके मने भोग में लिप्त है ऐसा नहीं तो वो जीवन की बहुत एक स्थिती है और जिस स्थिती को हम समझते नहीं उसके प्रती मुल्यांकन समिक्षा करना भी बनता नहीं बिना किसी क्रिया को किये या बिना किसी ग्रंथ को पढ़े उसकी व्याक्या ये टिपनी हम कैसे क अच्छाएं चुप हो गई उन्होंने कहा कि ये वही समाधी है जिसका उल्लेक पतंजल योग-शूतर में लिखा है यह ना योग-शूतर में लिखा है धारना के लिए वह धारना ध्यान समाधी के विदी से गए तो उससे हमको सुचना पड़ेगा उसका हम स्वरण कर सकते क्यों कि अभी भाना को लिखा है देश बंध चितसे धर्णा स्टित किसी देश और काल में बंदितु स्थीर हो गए इसका नाम है धर्णा ध्यान की लिए लिखा है फ्र storage उसकी किसी बिंदू में तिक जाई इसका नाम ध्यान है, तत्रा अर्थ के तांता ध्यानम, उसके किसी बिंदू में ठिक जाए, इसका नाम ध्यान है, तत्रा अर्थ मात्रन निर्भासा, केवल अर्थ रह जाए, स्वरूपशून्य मिवी, वो भी मिवी भी आया है, विदी भी आया है, स्वरूपशून्य मिवी समादी, स् इस थिति तक वो पहुंच गया, इसमें स्वरुप्षुन्य हो गया, उसमें ब्रह्म ज्यान होगा, ऐसा बता गया, इस थिति में ब्रह्म ज्यान नहीं हुआ, अब यह जो परमपरा में जो समाधियां है, जो अलग-अलग लोग देखे हैं, सुने हैं, पड़े हैं, वो समाध पुरा सत्रावा चैप्टर वही था गटनपून परमानों ब्रह्म से लेकर अल्पविक्षित से लेकर कैसे होता है तो ये तो काफी आप मैंने अध्यन बिंदू के किसी एक सत्राव कर लीजे इसमें पूरा हो जाएगा गटनपून परमानु केंदर में एक अंश और परिवेष्वेष्यों में साट अनुम बंगतन शे मुल्ट होता है तिक इसमावेश को सम कैसे करना है अपने अनुभव से समझाए ने ये मेरा अनुभव तो इसमें यहां पर हम नागराजी के अनुभव को सच्छा के लिए उबएटे हैं आपने एक दूसरे का अनुभव के लिए हम पर विशाय के मिलेंगे तब बात करेंगे वो ज़्यादा उचित लगता है पर समावेश को सम कैसे करना है यह शांत कैसे करना पस पस नहीँ हो रा है परन्तु विशा मावेश समध्यस्त इअ धर्म सत्य की जो वस्तु है यह अपने में समध्यस्त वस्तु है तो आस्तित्तव दर्शन ग्यान जीवन ग्यान बान्वेतापुनाचिरं ग्यान या दूसरे भाषा में या थारता वास्तविकता सत्यता तीसरे भाषा में नियम नेंतरन संतुलन न्याय धरम सत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्य होगा यह ना सम्मध्यस कब होगा जब बुद्धी में आवधारना बन जाएगा यह ना तो उसमें एक छोटी सी confusion की जगह रहती है जो काफी बड़ी confusion की जगह है कि यतारतता से भिन्द समझ ही भ्रहम है कई बार हम चितरन को अवधारना मान लेते हैं मतलब तरक को बता पाने को वाक्यों को धोराने को है ना वाक्यों का स्मरण पूरवक उपयोग करने को हम आवधार्णा मान देते हैं जिबकि आवधार्णा एक ग्यान है और आवधार्णा के लक्षन है सारे लक्षन फिर मानविता के लक्षन है क्योंकि आवधार्णा होना है अनुभव का सत्य का, धर्म का, न्याय का या स्वभाव धर्म का, तो विक्सित चेतना का ही आवधार्ना होना है, तो आवधार्ना में अमानवेता का प्रवेश नहीं है, आवधार्ना के ज्यान के साथ जो वेटी जीते हैं, उसमें भी फिर मानवेता के अनुरूप ही हमको बृत्ती दिखेगी, प्रवृत्तियां सब नहीं होना, इरशा नहीं होना, धीमें होना, इरशाह नहीं होना, जुट नहीं बोलना, यह थे हैं आथीफ , फिर निन्ना करन आ o यह सद्धों दूपध के प्सकुणि घुटएग का ज산चाथ पलकाई। तो मुझे लगता है कि चार मिनिट रुका है और हम लोग पुरा कर दिये तो वे आपक को उर्जा स्वरुप कहा है प्लीज समझाईए एक कोईग्सिस्टेंस है उनका नाम आपसे भाईया मैं भाई साथ या भाईया जो भी है आपसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि इसको किसी व्यक्ति के साथ देना किसी शिवर में बैठके यह इस पर्टिकलर चैप्टर के वो चैप्टर वन है माना वभार दर्शन का जिसमें व्यापक वस्तु को उर्जा में समझाया है यहां है ना उसका संदर बुटा नहीं बनेगा बैठक उर्जा है यहां है यही उसका स्वरुप है ठीक है बड़िया तो यह रहस्यमुक्ती होफलिज के बारे में हम दोनों ही कुछ कम से कम तरखीक विदी से हम रहस्यमुक्त हो पाएं और शब्दिक और तरकिक विदी से हो पाए अब हमारे आचरन के रूप में हम रहस्यमुक्त हो पाएं और ग्यान के रूप में हम रहस्यमुक्त हो पाएं इसी अपिक्षा के साथ और इसका आगे वाला जो अध्या है चैप्टर 18 क्यूंकि अभी आप रहस्यमुक्त हो गये त कि यह जो भी मेरी प्रस्तुती है यह शासरद्धन के आधार पर मनन के आधार पर है और इसको आप जो भी मैंने निश्कर्ष के रूप में या किसी के एक्जाम्पल के रूप में आपको संप्रेशित किया इसको आप रुपया दर्शन में जो लिखा है और जो भी समाद उप है आगे परिश्क्रिट यह होगा इसी उमीद से आज भी कुछ शीक्रिट किया है तो नहीं तो हम आज ही पूरे पड़ जाते हैं तो ऐसी तो बात नहीं है तो इसको हम सभी ध्यांगने रखते हुए बहुत धन्यवाद खरी है यह